Everyone, welcome to the channel. It's me Simran Sahni, आपकी दीदी। तो ऑल द class 12 students जिनको लाने हैं board exam में 100 में से 100, तो आज की वीडियो तभी देखनी है जब आप पहले कल फ्लेमिंगो के सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हो, क्योंकि कल मैंने पढ़ाई है फ्लेमिंगो पूरे की पूरी बुक इन One Shot, ठीक है। और अगर बाई चांस चलो नहीं पढ़ी थी तो आज पूरी विस्तार देखने के बाद आपको कल डायरेक्टली फ्लेमिंगो पढ़ लेनी है, लिंक मिल जाएगा तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। और उसके बाद जो है आपको मिलेंगी पोयम की One Shot एक्सप्लेनेशन, उसका भी लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो ईच एंड एवरीथिंग आपकी english के एग्जाम के लिए है, हर वीडियो हर क्लास मिलेगी आपको मेरे चैनल पे, लिंक्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे vistas book को, जिस बुक का पहला चैप्टर है The Third Level. इतना रोमांचक, इतना मिस्टीरियस, भाई ये चैप्टर्स नहीं है, ये भाई कहानी अलग ही चल रही है। इन पे अलग अलग पिक्चरें बन जाए ना तो पता नहीं कितने करोड़ों की कमाई हो जाए इन पिक्चरों की। ऐसे चैप्टर हैं ये, और पढ़ाऊंगी ऐसे वही याद कर लो, जिंदगी भर याद रहेंगे ऐसे पढ़ाऊंगी आज तुम्हारे को। Board exam तो क्या है, board exam में तो पक्के होंगे ही आपके, ठीक है। तो एक एक चैप्टर को हम पढ़ेंगे अपनी vistas book के, कौन कौन से चैप्टर है जरा देख लेते हैं। यहाँ पे ये रहा हमारा vistas book का पूरा का पूरा सिलेबस। Third Level पढ़ेंगे, The Tiger King पढ़ेंगे, Journey to the end of the Earth, पता नहीं क्यों डिफिकल्ट लगता है तुम्हें, बहुत मजेदार चैप्टर है भाई साहब, ये पढ़ाऊंगी देखना, फेवरेट बन जाएगा, मन करेगा यार हमें भी कोई अंटार्कटिका ले जाए, हम भी घूमे अंटार्कटिका, बहुत मन करेगा, बड़े हो गए फिर अंटार्कटिका घूमने जाना, ठीक है। The Enemy पढ़ेंगे, ठीक है, On the Face of It पढ़ेंगे, प्ले है बहुत ही बढ़िया सा इमोशनल सा, लास्ट में Memories of Childhood पढ़ेंगे और सिलेबस कंप्लीट करके 100 में से 100 ले आएंगे, ठीक है। तो भाई vistas book को स्टार्ट करते हैं अपनी। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, नोट्स मैंने अपलोड कर दिया इंस्टाग्राम पे, जल्दी जाके देखो, इंस्टा नहीं चलाते tension not, Simran Sahni YouTube channel पे कम्युनिटी पे जाओ, कम्युनिटी सर्च करो, कम्युनिटी पे तुम्हें सारे नोट्स दिख रहे होंगे, ठीक है। तो पहले फ्लेमिंगो पढ़ लेना, फिर vistas पढ़नी है, फिर पोएम, फिर आएंगे राइटिंग सेक्शन के ऊपर, हैंड टू हैंड कंप्लीट कर देंगे पूरा english का सिलेबस। सो लेट्स स्टार्ट। और हाँ, स्टार्ट करने से पहले पॉज करो वीडियो को और आज फिर कमेंट करके बता दो अपना नाम फायर सिंबल के साथ और लिख दो डेट, तारीख लिख दो कि दीदी आज की तारीख में मैंने कंप्लीट कर दी अपनी vistas. तो डेट लिख दो, फायर सिंबल लगा दो, अपना नाम लगा दो। जिस दिन रिजल्ट डे पे ये नाम मैं चिल्ला चिल्ला के लाइव में आके लूंगी और देख लेना ना आए हो तुम्हारे 100 में से 100। तो, तो चलो बातें हो गई बहुत, स्टार्ट करते हैं पहले चैप्टर से, The Third Level. अब पढ़ते हैं अपनी vistas book का पहला चैप्टर The Third Level. तो भाई ये एक बहुत ही सॉलिड चैप्टर है। तो ये जो चैप्टर है इसको तुम थोड़ा सा भूतिया भी समझ सकते हो, थोड़ा सा रहस्यमय भी समझ सकते हो, टाइम ट्रैवल वाला भी समझ सकते हो, या ये भी सोच सकते हो कि यार ये आदमी ना पागल हो चुका है जिसकी स्टोरी आज हम पढ़ने वाले हैं। तो पढ़ने किसके बारे में वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं चार्ली अंकल के बारे में। अंकल नहीं है, 31 साल का ही है ये अभी। तो चार्ली भैया के बारे में हम पढ़ेंगे। अब चार्ली भैया का क्या सीन है कि देखो इन, इनका नाम चार्ली है, इसकी एक वाइफ है, उसका नाम है लूजिया, ठीक है। अब ये रोज ऑफिस जाता है, ऑफिस से घर आता है, और ऑफिस से घर आते समय ये कई बार जो न्यूयॉर्क का ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है ना, उसको यूज़ करता है। ये न्यूयॉर्क में ही रहता है। अब ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, भाई आजकल यूट्यूब का ज़माना है, एक बार वीडियो ना ज़रूर सर्च करके देखना ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की कि कितना ह्यूज, कितना बड़ा स्टेशन है वो। और न्यूयॉर्क के बहुत सारे लोग उसे आज से नहीं बहुत सालों से यूज़ करते हुए आ रहे हैं। जैसे हमारा मुंबई का रेलवे स्टेशन है ना इतना बड़ा, वैसे ही ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन भी बहुत बिजी स्टेशन है। अब ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है इसके है दो लेवल्स। लेवल्स मतलब फ्लोर्स समझ लो तुम कि एक है दो है, दो ही फ्लोर्स हैं इसके। बट ये चार्ली भाई साहब एक दिन जब अपने ऑफिस से घर जा रहे होते हैं तो पता नहीं कैसे ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पे पहुंच जाते हैं। और उस थर्ड लेवल पे जो है ज़माना कब का चल रहा था, 1890 के समय का, यानी कि ये टाइम ट्रैवल करके पास्ट में पहुंच जाता है और एक नए लेवल पे पहुंच जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के। और वो कौन सा था, थर्ड लेवल, तभी चैप्टर का नाम है थर्ड लेवल। तो आज चलो जानते हैं कि ये वहां पहुंचा कैसे था और क्या ये सब सच है या इसकी मनगढ़ंत कहानियां हैं। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है चार्ली कहता है भाई साहब इंडिया, आप मान लो कि अमेरिका के प्रेसिडेंट, रेलवेज के प्रेसिडेंट, हर कोई बड़े से बड़ा आदमी जो है न्यूयॉर्क सिटी का, अमेरिका का, वो जो है कसम खा के यही कहेगा कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के दो ही लेवल्स है, बट मैं नहीं मानता, मैं तुम्हें बता रहा हूँ तीन लेवल्स है, क्योंकि मैं खुद पहुँचा हूँ थर्ड लेवल पे। और अगर तुम्हें लग रहा हो कि मैं पागल हो गया हूँ तो हाँ भाई मेरा एक दोस्त है वो साइकेट्रिस्ट है, तो उससे जाके मैंने अपना जो है चेकअप कराया, तो उसने मुझे बताया कि ये मेरे साथ क्यों हुआ। ठीक है, तो ये जो है एक बार इसको भी लगा भाई कहीं मैं पागल तो नहीं हो गया हूँ, तो ये साइकेट्रिस्ट पे जाके इलाज कराने की कोशिश करता है, भाई बता जरा मैं थर्ड लेवल पे कैसे पहुंचा। तो साइकेट्रिस्ट इसको कहते हैं कि भाई तूने ना क्या देखा है, खुली आंखों से एक सपना देखा है, और english में इसको कहते हैं वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। तो साइकेट्रिस्ट ने क्या कहा कि तू असलियत में टाइम ट्रेवल करके पीछे नहीं गया था थर्ड लेवल से, ये तुम्हारे मन घरन तुम्हारे दिमाग में चला था। तो उसने कहा कि यार मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, बाकी लोगों के साथ क्यों नहीं होता। तो उसने कहा यार तेरी लाइफ में बहुत टेंशन है, तू ना बहुत दुखी है अपनी लाइफ में, इसलिए तूने ये खुली आंखों से सपना देख लिया। अब जब जो चार्ली है उसकी वाइफ को पता चलता है ये साइकेट्रिस्ट ने ऐसे बोला है कि ये बहुत दुखी है अपनी लाइफ में, तो जो है उसकी वाइफ भाभी जी जो है हमारी लूजिया भाभी, वो गुस्सा हो जाती है कि यार ये कोई मतलब है, अच्छे खासे हमारा हैप्पीली मैरिड कपल है, हम ये क्यों कह रहा है। तो वो साइकेट्रिस्ट कहते हैं भाभी जी आपकी वजह से नहीं हो रहा है ये सब, ये जो आजकल की दुनिया हो गई है ना, रोज़ ऑफिस जाना ऑफिस से घर आना, इतनी टेंशन हो रही है। अभी ये हमारे वाले ज़माने का भी नहीं है, ये बस वर्ल्ड वॉर टू के थोड़े समय बाद का है, 2000 वाला नहीं है, ये हमारे 2020-24 वाला, इसको उस ज़माने में इतनी टेंशनें थी और उससे परेशान होकर जो है ये जो है साइकेट्रिस्ट बताते हैं कि इसने अपना एक ना अलग दुनिया बना लिया है, कभी ये उस दुनिया में जाके कुछ सोचेगा, कभी ये खुद सोचेगा, तो ये परेशान है अपनी लाइफ में, इसलिए ये रियलिटी से भागता है। वो जो है साइकेट्रिस्ट एक और एग्जाम्पल देते हैं, कहता है ये जो ये स्टैम्प कलेक्ट करता है ना, अब जो ये चार्ली है ये बहुत सारे स्टैम्प्स कलेक्ट करता है। स्टैम्प क्या होते हैं, वो पोस्ट भेजते हैं ना एनवेलप में डाल के, तो उस पर यूँ स्टैम्प लगता है, तो वो जो स्टैम्प है ये कलेक्ट करता है। तो चार्ली को जो है वो बताता है साइकेट्रिस्ट कि भाई तू कोई थर्ड लेवल पे नहीं किया, तेरा दिमाग खराब हो गया, तुझे रियलिटी पे पसंद रहना पसंद नहीं है, तो ऐसे तू अपनी नई नई चीज़ें करता रहता है, तो स्टैम्प कलेक्शन भी तो इसलिए करता है। तो चार्ली कहता है चलो जो भी है उसने मुझे जो भी बताया, बट मैं ना नहीं मानता।
मैं नहीं मानता कि मैं सच्ची में वहाँ नहीं गया, मुझे सब सच लगता है। और अगर स्टैम्प कलेक्शन की बात करूँ मैं, तो भाई मेरे दादा भी स्टैम्प कलेक्शन करते थे, वो तो एटीन नाइन्टीज़ के हैं, उनका ज़माना तो बड़ा शांत था, वहाँ तो सब लोग बहुत खुश रहते थे, तो मेरे दादाजी को तो रियलिटी से भागने की ज़रूरत नहीं थी। इवन अमेरिका के एक बहुत फेमस प्रेसिडेंट रूजवेल्ट जो हैं वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे। भाई वो क्या रियलिटी से भाग रहे थे? नहीं, उसको यकीन नहीं होता साइकेट्रिस्ट की बात पर। तो वो कहता है चलो अभी मैं तुम्हें इंसिडेंट बताता हूँ हम रीडर्स को कि मैं वो थर्ड लेवल पहुंचा कैसे था और तुम लोग सोचो कि क्या वो सच्ची में हुआ होगा या नहीं। तो वो बताता है कि मैं चार्ली हूँ, मैं थर्टी वन ईयर्स का हूँ, एक दिन मैं ऑफिस से घर आ रहा था, मैंने कपड़े क्या पहन रखे थे, चार्ली के कपड़े याद कर लो, एग्जाम में आ सकता है कि भैया चार्ली ने उस दिन क्या कपड़े पहन रखे थे, ठीक है। तो चार्ली ने पहन रखा था एक टैन कलर का गार्बडाइन सूट, एक कपड़ा होता है ये, और एक हैट सी लगा रखी थी। और ये कहाँ आ रहा था, ये अपने घर आ रहा था जल्दी से, क्योंकि इसे था जल्दी घर पहुँच जाऊँ। और ये क्या करता है, सबवे की ट्रेन लेने की सोचता है, कहता है बस से जल्दी तो मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के सबवे से ट्रेन पकड़ के पहुँच जाऊँगा, ठीक है। तो ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में एंटर करता है वैंडरबिल्ट एवेन्यू से, ठीक है। अब जैसे ही ये वहाँ से एंटर करता है, कहता है पहले फर्स्ट लेवल आती है, फिर सीढ़ियाँ उतर के मैं सेकंड लेवल पे पहुँचता हूँ, और जैसे ही मैं सेकंड लेवल पे पहुँचा तो मैं थोड़ा गुम जाता हूँ, यानी कि मैं खो जाता हूँ, मैं रास्तों पे भटक जाता हूँ। और कहता है कि मेरे साथ पहले बार नहीं हुआ है, मैं कई बार ना ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे ना इधर उधर खो जाता हूँ, बहुत बार मेरे साथ ऐसा हुआ है। एक बार मैं एक रास्ते पे चला गया, मैं कहीं रोज़ होटल की लॉबी में जाके निकला था, एक बार मैं किसी रास्ते पे गया, मैं अपने घर से बहुत दूर जाके निकला, तो मैं कई बार खो जाता हूँ। और इसलिए इसको ऐसा लगता है, अभी देखो ये अपने दिमाग में कितनी कहानियाँ बनाते हैं चार्ली। चार्ली को ऐसा लगता है कि ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है ये क्या कर रहा है, ये कोई भूतिया टनल्स बना रहा है इधर से उधर पूरे के पूरे न्यूयॉर्क सिटी के अंदर, कि लोगों को नहीं पता है, ये रोज़ अपने नए टनल्स बनाता रहता है नीचे न्यूयॉर्क सिटी में। तो इसकी साइकोलॉजी थोड़ी है ख़राब। तो वो कहता है कि मैं ऐसी दो तीन सीढ़ियाँ उतर के मैं सबवे के लिए जा ही रहा था कि इतने में एक रास्ता लेफ्ट साइड को मुड़ा, ठीक है, चलो भाई देखते हैं आगे क्या होता है। तो कह रहा वो रास्ता जब लेफ्ट साइड को मुड़ा तो मैं उस पर चलना मैंने शुरू कर दिया उस कॉरिडोर में। जब मैं वहाँ चलना शुरू करा तो वहाँ हो गया अंधेरा सा और वो एक टनल बन गया और वहाँ कोई और नहीं था। तो मैं चलता रहा, मैं कहा अब कहाँ मुड़ के जाऊँगा, मैं चलता रहा, कह रहा मुझे कोई आवाज़ नहीं आ रही, बस अपने चलने की आवाज़ आ रही है उस टनल में। और मैं जैसे ही मैं वहाँ चलता रहा तो मुझे रोशनी सी दिखी कि ठीक है ये रास्ता कहीं आगे खुल रहा होगा। तो जैसे ही मैं उससे बाहर निकलता हूँ, दो सीढ़ी उतरता हूँ, तो मैं एक और लेवल पे पहुँच जाता हूँ, यानी कि एक और जगह पे पहुँच जाता हूँ जहाँ सामने ट्रेनें खड़ी हुई थी, मुझे दिख रही थी। सबसे पहले तो इसे लगता है कि ये सेकंड लेवल पे ही पहुँच चुका है, बट जब ये ध्यान से देखता है तब इसे समझ में आता है अरे नहीं यार ये तो कोई और जगह है। और ये कहाँ पहुँच चुका था, ये पहुँच चुका था हमारे थर्ड लेवल पे। अब इसे पता कैसे चलता है कि ये किसी डिफरेंट जगह पे पहुँच गया, देखो इस टाइप का है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, तो इसे कैसे पता चलता है कि ये गलत जगह पे पहुंचा है, सेकंड लेवल ये नहीं है। सबसे पहले ये देखता है टिकट विंडो को, कहता है यार यहाँ पे टिकट विंडो बहुत कम थी, पुराना ज़माना था, पॉपुलेशन कम होती थी, तो वहाँ पे जो है टिकट विंडो बहुत कम थी। फिर ये देखता है जो इन्फॉर्मेशन बूथ था वो लकड़ी का बना हुआ था, इसके ज़माने में ईंट पत्थर का बना होता था। फिर ये देखता है कि वहाँ पे जो आदमी लोग घूम रहे थे उन्होंने बड़े अलग से कपड़े पहन रखे थे, बड़ी बड़ी दौड़ियाँ, बड़ी बड़े विस्कर्स साइड के, टोपी शोपी अलग से लगा रखी थी। कह रहा आज के ज़माने में तो मैंने किसी को इतनी लंबी दाढ़ियों में नहीं देखा।
बड़ा हैरान होता है। इतने में इसकी ना लाइटों पे नज़र पड़ती है, जो वहाँ पे लाइट लगी हुई थी। कह रहा इलेक्ट्रिक लाइट नहीं थी, गैस से जलने वाली लाइट थी। और रास्तों में बड़े बड़े ब्रास के बर्तन रखे गए थे जिसमें लोग जो वो पान वगैरह खाते हैं ना उसको स्पिट कर दे। तो ये बड़ा हैरान होता है भाई क्या हो रहा है। एक आंटी आती है इसके सामने, लड़की ही होती है मतलब, और वो कहता है उसने पुराने ज़माने के कपड़े पहन रखे, उसकी स्लीव्स और उसके कपड़े देख के ऐसा लग रहा था कि एटीन नाइन्टीज़ के कपड़े उसने पहन रखे। जैसे हम लोग भी पहचान जाते हैं ना पुराने ज़माने का फैशन देख के, तो इसको भी थोड़ा सा लगता है यार ये तो कुछ गड़बड़ लग रहा है यहाँ पे।
तो जैसे हम तुम।
फिर एक आदमी अपने जेब में से सोने की घड़ी निकालता है और ये हैरान हो जाता है भाई क्या हो रहा है यहाँ पे इस। और इतने में ही इसकी नज़र पड़ती है ट्रेन पे। अब जैसे ये ट्रेन को देखता है तो इसे लगता है भाई ये कौन सी ट्रेन है। वहाँ पे खड़ा था करियर एंड नाइफ्स का लोकोमोटिव इंजन वाली ट्रेन, मतलब कि वो जैसे वो थॉमस नहीं आता था सुबह सुबह कार्टून, उसमें वो फनल शेप्ड वाला ट्रेन होता था जो कोयले से चलती है। अब वो वाली ट्रेन खड़ी थी सामने। इसके ज़माने में डिफरेंट ट्रेन होती है, तो अब इसे लगता है भाई कुछ तो गड़बड़ हो गई है। तो ये जाता है वहाँ पे पास में एक जगह पे न्यूज़पेपर बिक्री होती है, तो ये जाके न्यूज़पेपर चेक करता है। जैसे हर टाइम ट्रैवल वाली मूवी में दिखाते हैं ना, वो जाके डेट पूछते हैं, तो इसे सोचा कि चलो न्यूज़पेपर में से डेट देखता हूँ। और वहाँ पे न्यूज़पेपर रखा था द वर्ल्ड, ठीक है, ये देखो ये इसकी फोटो। और ये जो न्यूज़पेपर है इसके टाइम में तो है छपना भी बंद हो चुका है। तो ये उस पर डेट पड़ता है, उस पर डेट लिखी हुई थी 11 जून 1894। तो यहाँ पे चार्ली को समझ में आ चुका था कि भाई मैं टाइम ट्रैवल करके मैं तो 1894 में पहुँच चुका हूँ। और ये उस न्यूज़पेपर पे खबर किसकी छपी थी, प्रेसिडेंट क्लीवलैंड के, तुम वन मार्कर्स के लिए याद रख लेना। अब जब चार्ली को पता चलता है कि मैं पहुंच चुका 1894 में, तो ये क्या करता है भाई, नॉर्मल आदमी होगा वो घबरा जाएगा, यार मैं क्या करूं, मैं तो नहीं पुराने ज़माने में पहुंच गया हूँ। ये भाई साहब घबराते नहीं हैं। इसके दिमाग में एक प्लान आता है कि यार चलो अब मैं पुराने ज़माने में पहुँच ही गया हूँ, तो क्यों ना मैं यहाँ से टिकट खरीदता हूँ एक शहर की जिसका नाम है गेलिसबर्ग इलिनॉइस, जहाँ ये बचपन में कई बार गया हुआ है, जहाँ इसके दादाजी का घर था। इसको बहुत पसंद था वो शहर। वहाँ पे लोग ना मौज में रहते हैं एकदम, बड़े बड़े उनके बंगलों जैसे घर हैं, बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं। गर्मियों के मौसम में वहाँ लोग घर के बाहर बैठ के जो है वो आदमी लोग जो है सिगार पीते हैं, औरतें जो है अपना काम करती हैं, कभी पार्टियाँ करती हैं, बहुत मज़े करते हैं वहाँ के लोग, ठीक है। तो ये सोचता है पुराने ज़माने में पहुँच ही गया हूँ तो क्यों ना मैं दो टिकट लेता हूँ और अपनी वाइफ को लेकर आऊँगा और हम भी पुराने ज़माने में चले जाएंगे, वहाँ टेंशन तो थी नहीं इतनी, हम मज़े से वहाँ पे जाके अपनी लाइफ को सेटल कर लेंगे। तो ये अपना प्लान बना के टिकट विंडो पे जाता है दो टिकट खरीदने के लिए गिलिसबर्ग इलिनॉइस की। अब जैसे ही टिकट विंडो पे जाता है तो वहाँ पे जो क्लर्क बैठा हुआ था पहले से यूँ देखता है, क्यों? क्योंकि इसने जो कपड़े पहन रखे थे वो बहुत डिफरेंट फैशन के थे, तो वो उसे घूर के देखता है। फिर ये दो टिकट मांगता है तो वो कहता है पैसे दो। अब जब वो पैसे देता है चार्ली हमारा, तो वो जो है क्लर्क उसे बहुत गुस्से में देखता है और कहता है that ain't money, don't skin me, मेरा पागल मत बनाओ, ये पैसे नहीं है। तब इसे रियलाइज़ होता है इसने गड़बड़ कर दिया है, क्योंकि पुराने ज़माने में तो उसके वाले नोट चलते ही नहीं थे, जैसे नोट बदलते रहते हैं ना। तो ये ध्यान से देखता है इतने बड़े बड़े नोट थे पुराने ज़माने के, तो कहता है भाई मैं तो भागा वहाँ से जेब में रख के पैसे अपने, क्योंकि जेल तो भाई एटीन नाइन्टीज़ की भी अच्छी नहीं थी। तो कह रहा मैं भाग के अपने घर आ गया और मैंने सोचा कि कल फिर थर्ड लेवल पे जाऊँगा पुराने नोट लेके। तो ऑफिस जब अगले दिन इसका ख़त्म होता है तो सबसे पहले ये गया एक कॉइन शॉप में जहाँ पुराने ज़माने के नोट मिलते थे। तो इसके पास तीन सौ डॉलर्स थे अपनी सेविंग्स, सारी सेविंग्स इसने खर्च कर दी। तीन सौ डॉलर के बदले इसे मिले दो सौ डॉलर्स पुराने ज़माने वाले, ठीक है।
89। अब तुम सोचो कि दीदी कम क्यों मिले, तो उन नोटों की वैल्यू ज़्यादा होती है तो इसलिए कम मिले। पर कह रहा कोई बात नहीं, पुराने ज़माने में तो महंगाई थी नहीं, अंडे भी इतने सस्ते मिलते थे, ब्रेड भी इतनी सस्ती मिलती थी, तो हमारा खर्चा हो जाएगा दो सौ डॉलर में भी। मैंने पैसे लिए और मैं फिर पहुंचा ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन। कह रहा यार मुझे अब तो मिला ही नहीं थर्ड लेवल, मैं रोज़ ढूंढता हूँ थर्ड लेवल। मैंने अपनी वाइफ को पूरी बात बताई, उसने भी मुझे कहा कि ढूंढ पहले, फिर मुझे नहीं मिला तो वो भी गुस्सा रहती है। मैंने साइकियाट्रिस्ट को बताया, वो कहता तू पागल हो गया है। तो कह रहा अब मुझे नहीं मिलता थर्ड लेवल, तो अब मैंने छोड़ भी दिया थर्ड लेवल को सर्च करना, अब मैं अपना स्टैम्प वैम्प कलेक्ट करने लगता हूँ, ठीक है। तो चार्ली ने गिव अप कर दिया था अपना थर्ड लेवल को ढूंढना, ठीक है। बट एक दिन क्या होता है, कह रहा एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि अब जो है मैं और मेरी वाइफ लूजिया, जो मुझे खुद मना करती थी थर्ड लेवल ना ढूंढूं, हम रोज़ शाम को दोनों खुद थर्ड लेवल ढूंढने जाते हैं अपना बैग पैक करके। अब ऐसा क्या हुआ था ये जानते हैं। कह रहा एक दिन क्या हुआ कि मैं अपने फर्स्ट डे कवर्स को चेक कर रहा था। अब इसके फर्स्ट डे कवर्स क्या होते हैं, देखो जब भी कोई नया स्टैम्प लॉन्च होता है, आई टोल्ड यू ना ये स्टैम्प कलेक्ट करता था, तो जब भी कोई नया स्टैम्प लॉन्च होता है तो जो स्टैम्प कलेक्टर्स होते हैं अपने ही घर के एड्रेस पे एक एनवेलप पे स्टैम्प लगाकर अंदर खाली लेटर डाल के मेल कर देते हैं कि भाई हमारे को वो नया स्टैम्प मिल जाए। तो ये स्टैम्प कलेक्शन में अपने फर्स्ट डे कवर देख रहा था, तो एक ऐसा फर्स्ट डे कवर आता है जो पहले कभी इसके स्टैम्प कलेक्शन में नहीं था। और इसका स्टैम्प कलेक्शन कौन सा है, जो इसके दादाजी का चलता हुआ आ रहा है। पहले इसके दादा कलेक्ट करते थे, दादा मर गए तो दादा का कलेक्शन इसने कंटिन्यू करा। तो कह रहा मैंने देखा अपने दादाजी वाले कलेक्शन के अंदर तो वहाँ पे एक फर्स्ट डे कवर था जो पहले नहीं था। मैंने उसको देखा भाई ये कहाँ से आ गया, तो कह रहा मैंने उसे खोल के देखा तो भाई उसके अंदर एक लेटर था, उसमें कुछ लिखा हुआ था। वैसे फर्स्ट डे कवर खाली होते हैं, तो कह रहा उस पर लेटर क्या लिखा हुआ था तुम सोच के हैरान हो जाओगे। ये रहा वो लेटर, और वो लेटर पता है किसके लिए था, चार्ली के लिए ही था। किसके एड्रेस पे आया था, इसके दादाजी के एड्रेस पे आया हुआ था, गेलिसबर्ग इलियोनिस वाले घर पे। उस पर लिखा हुआ था कि चार्ली मैं हूँ तुम्हारा दोस्त सैम, और मैं जो हूँ मैं थर्ड लेवल पे पहुँच चुका हूँ, और थर्ड लेवल से मैंने जो है ट्रेन ली गेलिसबर्ग इलियोनिस की, और मैं यहाँ गेलिसबर्ग इलियोनिस में बहुत बढ़िया सेटल हो चुका हूँ। यहाँ पे शामें बहुत मस्त होती है, लोग बहुत मज़े करते हैं और बहुत ही अच्छी ज़िंदगी चल रही है मेरी। यहाँ पे हम पार्टियाँ करते हैं, लेमनेड पीते हैं, I am living very peacefully. और तू और लूजिया भी ना रोज़ थर्ड लेवल को ढूंढते रहो, it's worth it, believe me. The note is signed Sam. तो सैम एक इसका एक दोस्त था, उसको भी इसने बताया था इसके बारे में, थर्ड लेवल के बारे में। तो भाई सैम को थर्ड लेवल मिल गई और सैम जो है थर्ड लेवल में जो है ट्रेन पकड़ के गेलिसबर्ग इलियोनिस में सेटल हो चुका है। और उसने फिर वहाँ पुराने ज़माने में जाके एक लेटर इसके दादाजी के एड्रेस पे मेल करा और आज तक वो कवर इसके दादाजी के एड्रेस पे ही था, इसे अब मिला, ठीक है। तो ये जो है समझ जाता है कि भाई मेरा दोस्त तो वहाँ पहुँच चुका है, इसलिए चार्ली और लूजिया अभी भी ट्राई कर रहे हैं थर्ड लेवल को ढूंढने में। अब जो है फिर ये पता लगाता है कि हाँ भाई मेरा सैम जो दोस्त है ये पक्का वहाँ पहुँचा होगा, कोई मजाक तो नहीं कर रहा है मेरे साथ। तो इसे पता चलता है कि हाँ इसका जो दोस्त सैम है वो काफ़ी दिनों से गायब है और उसने भी कॉइन शॉप से बहुत ज़्यादा पैसों को जो है पुराने स्टाइल के नोट्स में एक्सचेंज कराया था। उसने तो आठ सौ डॉलर को एक्सचेंज कराया था। एंड देन इसे बाद में पता चलता है कि उसने ना अपना एक बिजनेस जो है स्टार्ट कर लिया वहाँ पे गेलिसबर्ग इलियोनिस में, किसका, हे एंड फीड का, यानी कि जो वो अनाज और चारा होता है उसका। क्योंकि जो उसका पुराना बिजनेस था जो वो यहाँ पे करता था प्रेजेंट वर्ल्ड में, वो तो वहाँ गेलिसबर्ग में चलता नहीं।
तो वो कहते हैं पता है उसका पुराना बिजनेस क्या था और वो सैम फ्रेंड उसका कौन था? तो एक गाइस वो जो उसका सैम फ्रेंड था वो साइकियाट्रिस्ट था, वही साइकियाट्रिस्ट जो उसे पागल कह रहा था वही उसका दोस्त था सैम, उसको ही Third Level मिल गया और वही वहाँ जाके सेटल हो गया। तो भाई साहब वो साइकियाट्रिस्ट को ही Third Level मिल गया और वो वहाँ जाके सेटल हो गया। वो कहते हैं गेलिसबर्ग इलिनॉइस में तो उसका साइकियाट्रिस्ट वाला बिजनेस चलता नहीं, क्योंकि वहाँ तो लोग पागल थे नहीं उस ज़माने में मेरी तरह डिप्रेशन वाले, तो इसलिए उसने अपना नया बिजनेस लॉन्च कर लिया। अब तुम्हें क्या लगता है, क्या ये कहानी सच है? क्या सैम सच्ची में कोई दोस्त होगा उसको, या ये भी चार्ली ने खुद से ही एक नाटक रचा है? ये तो भैया हमें चैप्टर में डिस्क्लोज नहीं हुआ, बट चैप्टर की थीम यही है कि अब तुम्हें भी लग रहा होगा कि नहीं इस चार्ली की मनगढ़ंत चीज़ें हैं ये सब, तो येस चैप्टर की थीम ही यही है दैट कई बार आजकल की दुनिया में गाइस हम लोग इतना वरी हो जाती है, हम इतनी टेंशनों में हो जाते हैं दैट हम रियलिटी से एस्केप करने के लिए काफ़ी कुछ करते हैं, और चार्ली थोड़ा एक्सट्रीम लेवल पे चला गया, ठीक है, इसने तो इतनी सारी चीज़ें इन्वॉल्व कर लिया। तो विद दिस ये चैप्टर होता है एंड। अब पढ़ेंगे हम अपना नेक्स्ट चैप्टर Tiger King. तो अब पढ़ते हैं अपना सेकंड चैप्टर जिसका नाम है The Tiger King. तो इसमें हम एक राजा की कहानी पढ़ने वाले हैं जिनका नाम है Tiger King. और ये मत समझना इनका Tiger King नाम इसलिए क्योंकि ये टाइगर से बहुत प्यार करते थे, नहीं भाई ये बहुत क्रूअल राजा थे, ये इतने टाइगर्स को अपनी लाइफ में मारते थे तो तुम सोच के हैरान हो जाओगे। अब ये टाइगर्स को मारा क्यों करते थे, क्यों हंट करते थे, ये जानते हैं, और बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है ये, चलो पढ़ते हैं इसको। तो जो है जैसे ये चैप्टर शुरू होता है आपको बता रखा है कि ये जो राजा है ये बहुत ही ज़्यादा ना बढ़िया राजा है, मतलब समझ लो आप बहुत ताकतवर है, बहुत ज़्यादा चैंपियन टाइप के राजा हैंगे, और इनको बहुत सारे नामों से बुलाया जाता है, महाराजा, अधिराजा, जलानी, जंग जंग बहादुर, और बहुत सारे अलग अलग इनके नाम हैं, A C T C, M A D, C R C के बहुत सारे नाम है, बट इन शॉर्ट इनको Tiger King बोल दिया करते हैं। अब इन्हें Tiger King क्यों बोलते हैं वही मैं आपको पूरे चैप्टर में बताने वाली हूँ। तो जब ये राजा पैदा हुए थे और ये छोटे से बेबी थे सिर्फ और सिर्फ दस दिन के, तब एक बहुत बड़ा चमत्कार होता है। क्या चमत्कार होता है? देखो जैसे जब भी कोई राजकुमार पैदा होते हैं ना तो बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स आते हैं जो बताते हैं कि भाई ये जो है अब बड़े होके क्या बनेंगे, प्रिडिक्शंस करते हैं उनसे रिलेटेड।
एस्ट्रोलॉजर।
तो बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स आए थे इस जब वो दस दिन के थे हमारे राजा, बताने के लिए कि ये बड़े होके क्या बनेंगे। तो एस्ट्रोलॉजर कहता है कि भाई ये तो है ना, ये बच्चा ये तो बहुत महान बनेगा, ये तो बहुत बड़ा राजा बनेगा, ये तो बहुत ताकतवर बनेगा, बट एक चीज़ और होगी इसके साथ में, और चुप हो जाते हैं। तो वो लोग पूछते भाई बताओ बताओ क्या होगा, बट एक दिन ना ये मर जाएगा, ये है इसकी लाइफ की कहानी। तो भाई ये जो ऑब्वियस बात है, तुम सोचो भाई जो कोई पैदा हुआ है उसने तो मरना ही है, ये तो ऑब्वियस है, इसमें प्रेडिक्शन जैसा क्या है। तो वहाँ पे तो लोग चुप रहते हैं। इतने में ही क्या होता है, जब ये राजा दस दिन के होते हैं, खाली बेबी होते हैं, ये बोल पड़ते हैं। क्या बोलते हैं ये, यही चमत्कार है, ये बोल पड़ते हैं ओ वाइस प्रॉफिट, अरे ये जो मेरा तुम बता रहे हो भविष्य है, मुझे एक बात बताओ, मरता तो हर कोई है जो भी पैदा होता है। तो आसपास के लोग बड़े हैरान हो जाते हैं, यार ये बोल कौन रहा है। तो तब ध्यान पड़ता है ये छोटा सा बेबी बोल रहा है, दस दिन का बेबी कौन सा बोलता है, तो ये चमत्कार होता है।
फिर जो है ये बेबी पूछता है कि भाई मुझे ये बताओ कि मैं जो हूँ मरूंगा कैसे, मरना तो सबने है एक दिन जो पैदा हुआ है, मुझे मेरा मैनर ऑफ डेथ बताओ कि मैं मरूंगा कैसे। तो एस्ट्रोलॉजर बहुत हैरान हो जाते हैं कि एक तो दस दिन का बच्चा बोल रहा है, ऊपर से इतना समझदार है कि इतना लॉजिकल क्वेश्चन पूछ रहा है। तो फिर एस्ट्रोलॉजर सोचता है और बताता है कि अच्छा ठीक है, ये जो बेबी है ये बुल के आड़ में पैदा हुआ है और बुल और टाइगर होते हैं दुश्मन, ठीक है, नहीं बनती उनकी, तो दैट मीन्स तुम मरोगे टाइगर की वजह से, एक दिन तुम्हारी मौत होगी एक टाइगर की वजह से। तो जो है ये बेबी डरता नहीं है, दस दिन का बेबी हमारा जो टाइगर किंग बेबी थे, जब कहता है let the tigers beware, अब बताऊंगा टाइगर्स को बड़े होके क्या उनको मेरे से डरने की ज़रूरत है। उसके बाद जो है इनका बचपन जो है बिल्कुल नॉर्मल बीतता है और कोई चमत्कार इनकी लाइफ में नहीं होता है। तो ये जो पूरी कहानी है ये एक अफवाह उड़ी हुई है इनके शहर में, इनके गांव में। इनके गांव का, इनके राज्य का नाम है प्रतिबंधापुरम। ये प्रतिबंधापुरम के राजा है। तो जब ये छोटे थे ना और अब ये बड़े हो चुके हैं, तो ये अफवाह फैलती है इनके यहाँ पे कि राजा तो हमारे दस दिन के बोले थे। अब पता नहीं ये जो है चमत्कार वाली बात सच है या नहीं है, चलो हम तो सच ही मान लेते हैं, ठीक है। अब जब ये बड़े होते हैं तो नॉर्मल ना ये कैसे कल्चर में बड़े होते हैं, english कल्चर में। जैसे कि आपको पता है हमारे पे ब्रिटिशर्स का रूल था, तो तब प्रिंसली स्टेट्स हुआ करती थी। तो ये जो राजा थे ये ना बिल्कुल इन्होंने english स्टाइल में बड़े हुए, इंडियन कल्चर में इनको बड़ा नहीं करा गया। इनको english की मैम पढ़ाती थी, इनको english सिखाई जाती थी, english नैनी थी इनकी जो इनको हर तरीके english तौर तरीके सिखाती थी। तो जब ये बड़े हो जाते हैं फिर इनको इनका राज्य मिल जाता है, ठीक है। अब जब ये बड़े हो जाते हैं और इनको इनको राज्य मिल जाता है, यानी कि ये राजा बन जाते हैं अपने प्रतिबंधापुरम के, तो गांव के लोग, इनके राज्य के लोग जो है आपस में डिस्कशन करना शुरू कर देते हैं, अरे हमारे राजा के लिए तो प्रिडिक्शन करा था उस एस्ट्रोलॉजर ने कि उनको कोई टाइगर मार देगा। और धीरे धीरे जब लोग ये बातें कर रहे होते हैं तो राजा के कानों तक ये बात पहुंच जाती है। इन्हें पहले नहीं पता था, दस दिन की बात तो ये भूल गए थे कि ऐसा कुछ हुआ होगा, इन्हें लोगों के थ्रू पता चल जाता है। तो वे तो बड़े स्ट्रांग थे, तो ये कहते हैं यार सेल्फ डिफेंस में तो किसी को भी मार देता है आदमी, मैं एक टाइगर मार सकता हूँ सेल्फ डिफेंस के अंदर कि कल को टाइगर मुझे ना मार दे, तो मैं सेल्फ डिफेंस में एक टाइगर को मारूंगा। तो ये अपने फॉरेस्ट में जाते हैं, प्रतिबंधापुरम के बहुत बढ़िया फॉरेस्ट थे, वहाँ पर एक टाइगर को ढूंढते हैं और टाइगर को हंट कर देते हैं, टाइगर को मार देते हैं। तो मतलब ताकतवर बहुत थे ये, स्ट्रॉन्ग बहुत थे ये, बट बहुत क्रूअल थे। तो ये टाइगर को मार देते हैं और टाइगर की डेड बॉडी लेकर, जो थी डेड बीस्ट की जो वो पूरा स्किन थी, वो लेकर अपने महल में आते हैं और उस एस्ट्रोलॉजर को बताते हैं जिसने बचपन में प्रिडिक्ट करा था ना टाइगर मारेगा। उसे कहते हैं अब देखो, अब बताओ कौन किसको मारेगा, मैंने तो टाइगर को एक मिनट में मार दिया। तो वो एस्ट्रोलॉजर कहता है हम्म बताता हूँ अभी, तुम इसी तरीके से 99 टाइगर्स को मार दोगे, बट जब तुम सौवें टाइगर को मार रहे होगे तब बहुत ध्यान रखना, क्योंकि वो 100 टाइगर ही तुम्हारी मरने का कारण बनने वाला है। वो कहते हैं अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, इसको मार दिया और मार सकता हूँ मैं, ये क्यों कह रहे हो तुम। वो कह रहे हैं अच्छा ठीक है देखते हैं, मैं भी यहीं हूँ आप भी यहीं हो, अगर हंड्रेड टाइगर आपने मार लिया ना तो मैं अपनी जितनी भी मेरी किताबें हैं एस्ट्रोलॉजी की उन्हें जला दूंगा, बाल कटवा के एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊँगा अगर मेरी ये बात गलत साबित हो गई तो। तो वो कहते हैं अच्छा ठीक है, चैलेंज ले लेते हैं टाइगर किंग। और ये इतना ज़्यादा फितूर चढ़ जाता है इनके ऊपर टाइगर्स को मारने का कि ये मिशन टाइगर किलिंग लॉन्च कर देते हैं।
अपने राज्य को कहते हैं कि भाई मैं कोई काम नहीं करूंगा अभी। बीइंग अ किंग इनकी बहुत सारी ड्यूटीज़ थी, ये अपनी कोई ड्यूटी फुलफिल नहीं करते। कहते हैं पहले मैं सौ टाइगर मारूंगा उसके बाद कोई काम करूंगा। ठीक है जी, कोई अपनी जनता पे ध्यान नहीं देते और मिशन लॉन्च करते हैं टाइगर किलिंग का। अपने स्टेट में एक बड़ा सा ऑर्डर प्रोक्लेमेशन जारी कर देते हैं, अनाउंसमेंट कर देते हैं कि इनके अलावा कोई टाइगर को नहीं मारेगा। मतलब कि Tiger King ही जो है सिर्फ और सिर्फ फॉरेस्ट के अंदर टाइगर को मार सकते हैं। अगर पत्थर भी मार दिया ना टाइगर पे तो तुम्हारी प्रॉपर्टी हड़प लेंगे और तुम्हें जेल में डाल देंगे, ऐसा बोल देते हैं। जैसे अगर किसी के बच्चे को टाइगर खाने आ गया, किसी को टाइगर तंग कर रहा है, तो भी वो टाइगर को कुछ नहीं कह सकता क्योंकि टाइगर तुमको तो मारेंगे सिर्फ और सिर्फ Tiger King. ठीक है, तो ये ऐसा कर देते हैं और ये जो है अपने जो है फॉरेस्ट के अंदर फिर टाइगर्स को मारना शुरू करते हैं। दस सालों के अंदर गाइज ये सत्तर टाइगर्स मार देते हैं। और टाइगर को मारना आसान भी नहीं था, कई बार ऐसा होता था ये गोली चलाते थे, गोली टाइगर को लगती नहीं थी, टाइगर इन पर झपट्टा मारता था और ये अपने बेयर हैंड्स के साथ अपने हाथों से टाइगर से कुश्ती करते हैं और हर बार कौन जीतता था, Tiger King जीतता था। तो मतलब ये ताकतवर तो बहुत थे। अब एक दिन ये Tiger King को Tiger King को टाइगर मारने के चक्कर में ना इनकी जो राजा था, जो इनकी गद्दी थी, उसके ऊपर भी बहुत बड़ा खतरा आ जाता है। क्या होता है, एक ब्रिटिशर होता है, ठीक है, उनको अगर हम इनकी लैंग्वेज में बोले तो वो दुरई कहते थे। तो एक ब्रिटिश ऑफिसर होता है बहुत बड़ा, and as you know that we were living under the British rule. तो एक ब्रिटिशर आता है ऑफिसर इनके पास में और इनको कहता है, क्योंकि इनके ना पूरे महल में बहुत सारे जो टाइगर्स की जो कार्कास होती है, यानी कि जो डेड स्किन होती है, वो इन्होंने सजा रखी थी। तो एक जो है ब्रिटिशर आता है, कहता है जी मेरे को भी ना टाइगर एक किल करना है, हंट करना है, तो मैं तुम्हारे गाँव आऊँगा, तुम्हारे राजा आऊँगा, तुम्हारे किंगडम में आऊँगा और मैं एक टाइगर मारूंगा। तो अब ब्रिटिशर की बात टाल नहीं सकते थे उस ज़माने में जो है ये लोग, बट Tiger King कहता है नहीं यार मैं इसको मारने नहीं दूंगा टाइगर को, क्योंकि टाइगर तो मेरे हैं, टाइगर तो मैं मारूंगा। तो वो मना करवा देते हैं। तो ब्रिटिश का ऑफिसर का जो वो होता है असिस्टेंट, वो कहता है अरे यार हमारे ब्रिटिश ऑफिसर को खुद टाइगर हंट नहीं करना, आप अपने Tiger King को कह देना हंट वो कर लेंगे, हमारे तो ऑफिसर को बस एक फ़ोटो खिंचवानी है उसके साथ में, जैसे वो अपने ड्राइंग रूम में लगा ले टाइगर की डेड बॉडी के ऊपर खड़े होकर वो एक फ़ोटो खिंचवाएंगे। तो कितने क्रूअल थे गाइस, आप देखो ये ब्रिटिश ऑफिसर कि भैया उन्हें क्या है, मारे कोई भी, बस अपने टशन मारने के लिए एक बेचारे एनिमल को मारो और उससे फ़ोटो खींचो, ये ये चाहते थे। तो Tiger King कहते नहीं नहीं हम कोई हंट करना हो तो मैं हम बोर हंट करवा देंगे, मस्कीटो मार लो हमारे यहाँ आके, चिड़िया हमारे यहाँ आके कुछ भी मार लो तुम, ठीक है, चूहा मार लो, कुछ भी मार लो, बट हम टाइगर हंटिंग आपको नहीं करने देंगे। और जब वो फ़ोटो खींचने को कहते हैं तो ये फ़ोटो तक के लिए मना कर देता। अब तुम सोचो फ़ोटो के लिए क्यों मना कर रहे हैं, टाइगर इतने मारते रहते तो एक फ़ोटो खींचने देते ब्रिटिश ऑफिसर को। ये Tiger King सोचते हैं अगर आज मैंने इनको फ़ोटो खींचने दी तो कल को और ब्रिटिश ऑफिसर आने लगेंगे और ऐसी नई नई डिमांडें करेंगे मेरे से, तो नहीं भैया मैं इनको मना कर देता हूँ। तो ये डायरेक्ट ब्रिटिश ऑफिसर के मुंह पे मना करवा देते हैं, ना ही फ़ोटो खींचने को मिलेगी, ना ही तुम्हें टाइगर हंट करने को मिलेगा।
तो अब ये डर जाते हैं अंदरूनी कि भाई कल को जो है अगर मैं हमने ऐसे ब्रिटिशर्स के साथ करेंगे तो ये हमारे को हटा सकते हैं हमारी गद्दी से। तो ये क्या करते हैं, फिर ब्रिटिशर की जो वाइफ थी दुरई सेनी उनसे कहा जाता है, उसको जो है थोड़ा पैम्पर करने की उसको कोशिश करते हैं कि इसको थोड़ा सा मक्खन लगा देते हैं जिससे ये जो है अपने हस्बैंड को कहे वो हमारे साथ कुछ गलत ना करे। तो उसके लिए ये क्या करते हैं, ये कलकत्ता फ़ोन करते हैं। ब्रिटिश कंपनी थी एक बहुत बढ़िया बढ़िया डायमंड की ज्वेलरी बनाती थी, उनसे पचास डायमंड की रिंग्स मंगाते हैं सैम्पल पीसेस, और वो पचास की पचास अंगूठियाँ जो है वो दुरई सोनी के घर पर भिजवा देते हैं, ठीक है। और वो कहते हैं उनको कि आप जो है सारी रिंग भिजवाते हैं ये सोच के कि भाई एक आध दुरई सेनी इसमें से चूज़ कर लेगी, बाकी वापस भेज देगी और खुश हो जाएगी। बट जैसे ही वो पचास रंग का डब्बा भिजवाते हैं, वो तो चूज़ करने के लिए थे, एक आध रख के भेज देगी, बट वो इतनी लालची थी ब्रिटिशर ऑब्वियसली, तो वो जो है इतनी लालची औरत थी, उसने क्या करा, पचास की पचास अंगूठियाँ रख ली अपने पास में डायमंड की और नोट लिख के भेज दिया लेटर में थैंक यू सो मच, और यहाँ पे उनका तीन लाख का नुकसान हो गया। बट फिर भी Tiger King खुश होता है कि चल तीन लाख गए तो गए, मेरे जो है गद्दी तो बच गई। तो मतलब उस ज़माने में गाइस तीन लाख रुपए मतलब huge huge amount of money. But इन्हें अपने राज्य की थोड़ी कोई फ़र्क पड़ता था कि मेरे किंगडम में क्या हो रहा है, इन्हें बस खुद से मतलब था। अब जो है बहुत समय बीत जाता है, ये दस साल में सत्तर टाइगर मार चुके थे। एकदम से क्या हुआ इनके यहाँ पे, इनका जो प्रतिबंधापुरम है वहाँ टाइगर मिलने बंद हो गए, एक भी टाइगर फॉरेस्ट में नहीं मिलता था। ऐसा लग रहा था या तो टाइगर ने बच्चे पैदा बंद कर दिया है, या फिर टाइगर सुसाइड कर रहे हैं, या टाइगर भाग गए हैं कि भैया हमें तो ब्रिटिशर मारेंगे, इनसे तो हमें मरना नहीं है, पता नहीं क्या हो गया था। तो Tiger King बहुत टेंशन में होते हैं, एक दिन अपनी गन पकड़ के खड़े होते हैं, उसको गन को थोड़ा ठीक वीक कर रहे होते हैं और दीवान को बुलाते हैं। दीवान कौन हो गया, उनके यहाँ के जो दीवान साहिब थे, जो उनके कंसल्टेंसी के लिए एडवाइज़र हो गए उनके, ठीक है। तो दीवान साहिब को, बुढ़ा सा था एक दीवान साहिब, उनको बुलाते हैं और कहते हैं क्या आपको नहीं पता कि इतने सारे टाइगर बच्चे हैं मारने के लिए? वो कहते हैं हाँ हाँ सर, पर मैं टाइगर थोड़ी हूँ। वो डर जाते हैं क्योंकि वो गन पकड़ के खड़े थे ना, कह रहे अरे तुम्हें कौन टाइगर कह रहा है, मुझे शादी करनी है। तो दीवान साहिब कह रहे हैं यार राजा जी मेरी तो ऑलरेडी दो शादी हो चुकी है, मेरी तो दो वाइफ है, मैं थोड़ी आपसे शादी, वो कहते तुम पागल हो गए हो, तुमसे क्यों शादी करूँगा मैं, मेरे को टाइगर मारना है तुम्हें पता नहीं है, मुझे जो है टाइगर मारना है। तो उसे लगता है दीवान को कि Tiger King एक टाइग्रेस से शादी करने को कह रहे हैं। तो वो कहते हैं सर आप टाइग्रेस से शादी मत करो, आप गन से शादी कर लो, तलवार से शादी कर लो, जैसे आपके पूर्वज करते थे। Tiger King बहुत है, हमें टाइगर क्वीन नहीं चाहिए। तो वो कहते हैं अरे भाई ना मुझे तुम्हारे से शादी करनी, ना मुझे टाइग्रेस से शादी करनी, मुझे एक लड़की से शादी करनी है, एक राजकुमारी से। तो मेरे लिए एक राजकुमारी ढूंढो जो ऐसे किंगडम में रहती हो जिसके किंगडम में हो बहुत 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 सारे टाइगर्स, कि मैं वहाँ जाऊँगा अपने ससुराल और वहाँ जाके जो है टाइगर मारूंगा। तो दीवान साहिब ऐसा ही करता है, पूरी स्ट्रेटेजी बनाता है, ढूंढता है एक ऐसा ही किंगडम जहाँ पे बहुत सारे टाइगर्स मिलते हैं। वहाँ की राजकुमारी से Tiger King की शादी हो जाती है। अब जब भी Tiger King अपने ससुराल जाते थे तो पाँच छः टाइगर ज़रूर मार के आते थे। ऐसे करते करते जो है नाइन्टी टाइगर की डेड बॉडीज, स्किन जो थी, कैकास जो थी, Tiger King के महल में उनकी जो सभा थी उसमें इन्होंने सजा दी, बहुत टशन मारते हुए कि मैंने 99 टाइगर मार दिया। बट 100 टाइगर मिलने को तैयार ही नहीं हो रहा था। राजा का गुस्सा पारा चढ़ता जा रहा था कि मतलब कि टाइगर तो मिलना मतलब ख़त्म ही हो गया पूरी दुनिया में, इनको एक टाइगर नहीं मिल रहा था लास्ट वाला 100 टाइगर मारने के लिए। और यहाँ पे एस्ट्रोलॉजर की बात की भी जो है तुम समझो कि होने वाली थी सच की सौवा टाइगर ही क्यों नहीं मिल रहा भाई साहब। अब वो लोग ढूंढना शुरू करते हैं जब सौवा टाइगर, तो एक दिन इनको खुशखबरी मिलती है, इनके गांव के पास से भेड़ बकरियां जो है गायब होनी शुरू हो जाती है। ठीक है, तो भेड़ बकरी गायब होने का ज़्यादातर ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि टाइगर खा रहा है। तो Tiger King पहुंच जाते हैं फॉरेस्ट में, कैंप लगा के बैठ जाते हैं कि ठीक है भाई साहब मैं यहाँ पहुंच गया हूँ। ये गांव वालों से भी बड़े खुश हो जाते हैं, उस गांव को कहते हैं टैक्स मत देना, तुम अपना खुश रहो, तुम्हें तो मैं बहुत मौज करवाऊंगा कि तुम्हारे गाँव में जो है टाइगर मिलने वाला है। तो ये फॉरेस्ट में जाके बैठ जाते हैं। अब दो तीन दिन बैठे रहते, कोई टाइगर नहीं आता, कोई अफवाह ही होगी, तो ये गुस्सा भी इनका बढ़ जाता है, इतना गुस्सा बढ़ जाता है कि दीवान साहब को जो है बुलाते हैं और कहते हैं कि जो है पूरे स्टेट के अंदर टैक्स डबल कर दो, इतने इतने पैसे जो है जनता से वसूल करने शुरू कर दो। अपने गुस्सा निकाल रहे थे ये, बहुत सारे लोगों को काम से निकाल देते हैं। तो दीवान साहब डर जाते हैं और इन्हें समझाते हैं आप ऐसा मत करो, इतना टैक्स वैक्स अगर हम लगाएंगे तो इंडियन नेशनल कांग्रेस आ जाएगी, ब्रिटिशर का ज़माना है तो इंडियन नेशनल कांग्रेस यहाँ पे आ जाएगी और हमारा राज्य छिन जाएगा। इन्हें अपना किंगडम छिनने से भी कोई फ़र्क नहीं था। कह रहे नहीं, गुस्से में बैठे तो दीवान साहब सोचता है कि यार मुझे कुछ करना पड़ेगा वरना तो किंगडम भी जाएगा और ये Tiger King भी जाएंगे। तो वो क्या करते हैं, वो जाते हैं मद्रास के नेशनल पार्क में, समझ लो आप जू, जू टाइप हो गया, वहाँ पे एक टाइगर था, ठीक है। तो ये बुड्ढा क्या करता है, ये अपनी गाड़ी लेके वहाँ जाता है और अपनी गाड़ी में टाइगर को बिठा के अपने घर ले आते हैं। तो ये मजाकिया है ये चैप्टर पूरा। तो ये क्या करते हैं, टाइगर को अपने घर ले आते हैं। कौन? दीवान साहिब बूढ़े संगल एक टाइगर को अपने घर में ले आते हैं और अपने पूरे दिन अपने घर में रखते हैं। और जैसे ही रात हो जाती है अपनी वाइफ के साथ मिलकर टाइगर को अपनी गाड़ी की डिक्की में बिठाते हैं, नहीं बैक सीट पे बिठाते हैं और गाड़ी चला के फॉरेस्ट तक जाते हैं कि भाई इसको फॉरेस्ट में हम छोड़ देंगे और Tiger King इसको देख के मार देंगे और खुश हो जाएंगे। बट क्या करता है, जैसे ही वो गाड़ी से बाहर निकलते हैं और टाइगर को निकालने की कोशिश करते हैं, टाइगर सत्याग्रह कर देता है, यानी कि टाइगर कहता है मैं तो नहीं निकलता गाड़ी में से। तो जैसे तैसे करके ये दो बूढ़ा बूढ़ी अंकल आंटी थे, ये धक्का मार मार के टाइगर को बाहर निकालते हैं और टाइगर को फॉरेस्ट में भेज देते हैं। ऐसा ही होता है, Tiger King के सामने फॉरेस्ट में जो है टाइगर आ जाता है और ऐसे उनको देखता है, वैसे भी वो जू वाला टाइगर था हमारा, ठीक है। तो Tiger King बड़े खुश होके उसको गोली मारते हैं और जैसे ही उसको गोली मारते हैं वो गिर जाता है। Tiger King बहुत टशन में, हाँ भाई मैंने तो सौवा टाइगर भी मार लिया। अपने नौकरों को कहते हैं कि भाई तुम हंटर जो थे कि तुम इसकी डेड बॉडी लेकर जल्दी से महल आ जाओ और इसके ऊपर मैं एक टूम बनवाऊंगा, ठीक है, एक, एक स्ट्रक्चर बनवाऊंगा इसके ऊपर, मैंने 100 टाइगर मार लिए हैं। अब ऐसा ही होता है, Tiger King गाड़ी में बैठ के अपना चले जाते हैं टाइगर को मार के, और जब हंटर्स वो टाइगर की डेड बॉडी को उठाने जाते हैं कैरकास को, तो उन्हें पता चलता है कि भाई वो टाइगर ऐसे देखता है, वो जो है मरा नहीं था, वो गोली के बाद से बेहोश हो गया था, बेचारा बुड्ढा था वो। अब जब वो हंटर्स को लगता है अभी ये क्या हुआ, Tiger King से तो मतलब नहीं मरा ना हंड्रेड टाइगर, अब हम क्या करें, अगर हमने किंग को बताया कि आपसे टाइगर मरा नहीं था, वो बेहोश हुआ था खाली, तो वो गुस्सा आके हमारे को ही जो है हमारी जॉब से निकाल देंगे। तो वो हंटर क्या करते हैं, अरे छोड़ हम ही मार देते हैं इस टाइगर को। वो कुछ किलो कुछ मीटर पीछे जाते हैं और बुलेट से उसको फायर करके उस टाइगर को बेचारे को मार देते हैं। अब वो टाइगर मर गया, ठीक है। अब उसकी जो है, जो है उस टाइगर की बॉडी को ले जाते हैं वो महल तक, वहाँ पे उसके ऊपर एक टूम वूम बन जाता है और Tiger King बहुत चैन की ज़िंदगी अब जीनी शुरू कर देता है। अब Tiger King जाके अपने बच्चे पे ध्यान देता है जो उनका राजकुमार था। इससे पहले वो किसी चीज़ पे ध्यान नहीं देते थे। तो अब जो उनका राजकुमार था, जो उनका बेटा था, वो हो चुका था गाइस तीन साल का और उसका आ गया था बर्थडे, ठीक है। अब जब उसका बर्थडे आता है तो Tiger King सोचते हैं मैं इसके लिए बहुत बढ़िया सा गिफ्ट खरीदूंगा। तो वो अपने किंगडम के बाजार में जाते हैं, बाजार में जाते हैं, एक दुकान पे जाते हैं और उस दुकान पे उन्हें एक जो है टाइगर दिखता है खिलौने वाला, वो लकड़ी का बना हुआ था, ठीक है। तो वो वहाँ के शॉपकीपर से पूछते हैं भाई ये कितने का है, ये मुझे ख़रीदना है। तो वो जो है शॉपकीपर सोचता है यार ये तो बहुत सस्ता है, सिर्फ सवा दो आने का था वो। और वो सोचता है यार इतने कम प्राइस अगर इन्हें बता दिए तो मुझे उठा के जेल में डाल देंगे, तो थोड़ा महंगा बताता हूँ क्योंकि राजा आया है खरीदने। तो वो कहता है तीन सौ रुपये का है। अब Tiger King तुम्हें लगता है तीन सौ रुपये देंगे? नहीं भैया ये बहुत कंजूस मक्खी चूस है। इन्होंने क्या करा, इतने कंजूस हैं ये, मतलब कि इतने आप सोचो कि क्या ही किंग है ये। ये कहते हैं अच्छा ठीक है तीन सौ रुपये का है, चलो तुम्हारी तरफ से गिफ्ट हुआ ये राजकुमार के लिए। और फ्री फंड में उठा के वो Tiger King जो है उस टाइगर को लकड़ी वाले को ले जाते हैं और अपने बच्चे के साथ खेल रहे होते हैं। एक दिन जब वो अपने बच्चे के साथ राजकुमार के साथ उसको खेल रहे थे तो एक जो है उसके अंदर से तिनका निकला हुआ था लकड़ी का, क्योंकि वो बहुत जो है इतना स्किल से प्रोफेशन से नहीं बना हुआ था, तो एक लकड़ी का तिनका उस लकड़ी के टाइगर में से निकल रहा था और वो तिनका जो है हमारे Tiger King के जो है राइट हैंड पे जो है चुभ जाता है, ठीक है। राइट हैंड पे चुभा था ना गाइस, मैं इस स्पॉट पे बहुत कंफ्यूज होती हूँ, हाँ राइट हैंड पे ही चुभ गया था वो तिनका जो था, ठीक है। तो वो उसको निकाल के फेंक देते हैं। अब अगले दिन ही क्या होता है, उस तिनके की वजह से उनके पूरे हाथ में इन्फेक्शन फैल जाता है बहुत तगड़ा वाला, और बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स को बुलाया जाता है। तीन डॉक्टर्स आते हैं और उनका होता है ऑपरेशन, और ऑपरेशन करने के बाद वो बाहर आके कहते हैं कि भाई ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया है, Tiger King is dead, Tiger King मर गया है। तो यानी कि वो जो है वो तिनका लगने की वजह से उनकी पूरी बॉडी में इन्फेक्शन फैल जाता है और उससे हमारा Tiger King जो है वो मर जाता है। और एट द एंड एस्ट्रोलॉजर की प्रिडिक्शन सच हो जाती है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि सौवा टाइगर अपना बदला लेगा, सौवें टाइगर को मारते हुए तुम ध्यान रखना। तो सौवा टाइगर कौन सा हुआ? वो टाइगर नहीं हुआ जो, जो है फॉरेस्ट में उनको मिला था, सौवा टाइगर था ये लकड़ी का बना हुआ टाइगर, और उसने अपने सारे नाइन्टी नाइन टाइगर्स का बदला लिया और Tiger King जो है एक इतने से लकड़ी के तिनके से जो है मर जाते हैं। और ये देखो कि वहाँ के लोग भी इनसे इतने परेशान हो गए कि जब डॉक्टर्स ऑपरेशन करके बाहर आते हैं तो वो कहते हैं भाई ऑपरेशन सक्सेसफुल हुआ, महाराजा इज डेड, निकल लिया भैया, ये हमारी जान छोटी इनसे, ठीक है। तो विद दिस ये चैप्टर होता है आपका पूरा कंप्लीट। आप पढ़ते हैं अपना अगला चैप्टर, पढ़ते हैं चैप्टर थ्री जिसका नाम है Journey to the end of the Earth. इसको लिखा है तिशानी दोषी ने। अब ये जो है इस चैप्टर में हमें बताएंगे कि ये ना अंटार्कटिका घूमने गई थी, एक शिप में बैठकर, और वो कैसा रहा जब ये अंटार्कटिका गई, इन्हें क्या फील हुआ अंटार्कटिका जाके। और इन्हें अंटार्कटिका जाके बहुत ज़्यादा चिंता होती है गाइस हमारे इन्वायरमेंट की और ग्लोबल वार्मिंग की, क्योंकि यहाँ बैठ के हम ग्लोबल वार्मिंग करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, पॉल्यूशन करे जा रहे हैं, हमें समझ में नहीं आता उसका क्या इफेक्ट होगा। जब ये अंटार्कटिका पहुंची और वहाँ की सुंदरता देखी ना तो इन्हें डर लगा और जो है ये समझी कि भाई हमें बहुत ज़रूरत है कि हमें अपने इन्वायरमेंट को बचाना है, और उन्होंने लिख दिया आपके लिए ये चैप्टर। तो चलो जानते हैं ये अंटार्कटिका क्यों गई, कैसे गई और वहां जाके इन्हें क्या क्या दिखाई दिया। So let's start our chapter journey to the end of the earth. बहुत सारे बच्चों को ये डिफिकल्ट लगता है, आज के बाद नहीं लगेगा क्योंकि तुम्हारी सिमरन दीदी तुम्हें आज ये पढ़ाने वाली है, ठीक है। तो पहला टॉपिक आता है आपका इसका विजिट टू अंटार्कटिका। अब ये अंटार्कटिका गई कैसे थी? तो गाइस ये अंटार्कटिका गई थी, तिशानी दोषी अंटार्कटिका गई थी। अंटार्कटिका को ये कहती हैं windiest, driest and coldest continent of the world है ये, कि बहुत हवा चलती है, बिल्कुल ड्राई है और इतनी ठंड होती है अंटार्कटिका में कि guys you can't even imagine. यहाँ हम इतनी सी ठंड में सोचते ना इतनी ठंड है, अंटार्कटिका की ठंड मतलब समझ ही नहीं सकते हो आप कितना ज़्यादा ठंडा होता है अंटार्कटिका में। तो कह रही वहाँ मैं गई थी और मैं गई थी एक रशियन वेसल में बैठकर, यानी कि एक रशियन शिप था उसमें मैं गई थी, उसका नाम था अकेडमिक शिलोस्की। अब वो जो शिप था उसमें बहुत सारे बच्चों को ले जाया जाता था कि यार उनको अंटार्कटिका दिखा के लाते हैं, वो उसकी सुंदरता को जानेंगे और वो जानेंगे कि भाई इन्वायरमेंट को कितना खतरा हम लोग पहुंचा रहे हैं, तो वो भी कल को चल के समझेंगे और बड़े बड़े अच्छे अच्छे काम करेंगे इन्वायरमेंट को बचाने के लिए। इसलिए ये इसी शिप पे बैठ के अकेडमिक शिलोस्की में जो है अंटार्कटिका गई थी। कह रही मेरी को बहुत समय लगा वहां जाने में, मैं मद्रास से मेरी जर्नी शुरू हुई थी, 13.09 डिग्री इक्वेटर से जो है समझ लो मेरी जर्नी नॉर्थ ऑफ इक्वेटर से शुरू हुई और मुझे वहां पहुंचने में करीबन जो है 100 घंटे का ट्रैवल करना पड़ा, कभी गाड़ी से, कभी प्लेन से, कभी ट्रेन से, हर तरह अगर मैं कुल मिलाऊं तो 100 घंटे लग गए मुझे ट्रैवल करके वहां पहुंचने में। उन्होंने कितने सारे टाइम जोन्स को, कह रही 9 टाइम जोन को क्रॉस करा मैंने, बहुत सारे चेक पॉइंट्स को जो है क्रॉस करा, 3 वाटर बॉडीज को क्रॉस करके मैं पहुंची अंटार्कटिका। अब टाइम जोन्स मतलब क्या हुआ, जैसे आप देखते हो कि अमेरिका का और हमारा टाइम अलग है, ऑस्ट्रेलिया का हमारा टाइम अलग है, जैसे जैसे आप कंट्री बदलते रहते हो वैसे वैसे टाइम बदलता रहता है। तो कह रही मैंने इतने टाइम जोन्स, इतने घंटे सफ़र करके मैं पहुंचती हूँ अंटार्कटिका। और जब मैं अंटार्कटिका पहुंची तो एक मिनट में मेरी सारी थकान उतर जाती है जब मैंने अंटार्कटिका की सुंदरता देखी। देखो ये फोटो देखो आप, सिंपल सी अंटार्कटिका पता है आपको कैसा लगता है, जैसे धरती आसमान एक हो गया हो, वो सफ़ेद रंग की बर्फ़ की चादर, ऊपर से नीला आसमान, ऐसा होराइजन लगता है कि दोनों चीज़ें मिल चुकी हों। और इतनी ब्यूटीफुल जगह थी वो, कह रही है ऐसा पीस का माहौल था कि मुझे वहाँ खड़े होके वो समय याद आया कि जब इंडिया और अंटार्कटिका एक हुआ करते थे। अब तुम कहोगे भाई इंडिया अंटार्कटिका कब से एक हो गए, तो अभी बताती हूँ तुम्हारे को। वैसे हमने क्लास नाइन्थ में ज्योग्राफी में पढ़ा था, तो यहाँ आपको वो थोड़ी सी ज्योग्राफी बता रही हैं, ठीक है। वो कह रही हैं जब ह्यूमन एवोल्यूशन हुआ ही नहीं था, यानी कि जब डायनासोर्स का ज़माना होता था, तब अगर आपको याद होगा इस ये फोटो देखो तो हमारा जो ये अर्थ आज के समय पर दिखता है ना कि ये नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ये एशिया हो गया, ये ऑस्ट्रेलिया हो गया, ऐसे कॉन्टिनेंट पहले नहीं होते थे। बहुत मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले जो है हमारे अर्थ पे एक बड़ा से कॉन्टिनेंट होता था, उसको हम कहते थे गोंडवाना लैंड, ठीक है। सारे कॉन्टिनेंट्स आपस में जुड़े हुए थे, ऐसे फैल के नहीं थे, पूरे ग्लोब के ऊपर सारे जुड़े हुए थे, समथिंग लाइक दिस। बट फिर क्या होता है, हम उस समय पे ना जो हमारा अर्थ का एटमॉस्फेयर होता था वो काफ़ी गर्म होता था और जो है बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स और फूल निकलते थे। और कौन से वाले जानवर होते थे, डायनासोर्स की एज थी तब। ये जो गोंडवाना लैंड होता था तो बहुत सारे डायनासोर्स घूमते रहते थे। फिर आपको पता है डायनासोर्स खत्म हो गए एंड हम लोग आ गए। और साथ ही के साथ में क्या हुआ था कि ये जो गोंडवाना लैंड था ये सारा ड्रिफ्ट हो गया था, ये सारे कॉन्टिनेंट्स एक दूसरे से जो है अलग हो गए थे और आज के समय वाला हमारा वर्ल्ड बन गया था, जो इस मैप में आप देख सकते हो। तो ये गोंडवाना लैंड में पता है आपको क्या हुआ था, इंडिया अंटार्कटिका हम सब इकट्ठे थे। तो क्या होता है कि इंडिया जो है वो एशिया की तरफ मूव करना स्टार्ट करता है और उससे हमारे माइटी हिमालयाज जो है वो फॉर्म हो जाते हैं। और उधर जो ये साउथ अमेरिका था वो नॉर्थ अमेरिका की तरफ शिफ्ट करता है, as you can see in the picture clearly. और फिर क्या हो जाता है, इससे अलग अलग हमारे कॉन्टिनेंट्स बन जाते हैं। तो वो ये पूरी ज्योग्राफी को ना अंटार्कटिका में खड़े होकर कहनी है वो कि ये ज्योग्राफी मुझे पढ़ी तो मैंने भी है, बट ये ज्योग्राफी मुझे अब ना यहाँ अंटार्कटिका में खड़े होकर समझ में आ रही है कि कैसे इंडिया जो है अलग होके पूरा हमारा ऐसा हमारा कॉन्टिनेंट बन गया, एशिया के साथ में हिमालयाज फॉर्म हो गए और कैसे पूरा नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका बने। आज का वर्ल्ड मैप कैसे बना था जब ये सब कॉन्टिनेंट्स ने अपना जो है मूवमेंट करा था। वो करा क्यों था, टेक्टोनिक प्लेट्स पे मूवमेंट होती है ना कभी कभी, जैसे अर्थक्वेक आ जाता है, इतनी बड़ी टेक्टोनिक प्लेट में मूवमेंट हुई थी कि पूरा अर्थ का मैप ही बदल चुका था हमारे, ठीक है। एक चीज़ और हुई थी, जब ये नॉर्थ अमेरिका जो है और साउथ अमेरिका एक अलग ऐसे कॉन्टिनेंट बन गए थे तो ड्रेक पैसेज खुल गया था, ठीक है। अगर आप अभी देखोगे तो ये देखो, ये अंटार्कटिका यहाँ नीचे है, यहाँ पे ये आपको ये पानी दिख रहा है और इससे ऊपर ये रहा साउथ अमेरिका। तो ये साउथ अमेरिका और यहाँ अंटार्कटिका के बीच में एक ओशन करंट होता है, इसको कहते हैं ड्रेक पैसेज। और ये ड्रेक पैसेज जो है ये बहुत बड़ा ओशन करंट है हमारे वर्ल्ड का। ये अटलांटिक ओशन और जो ये पूरा का पूरा पैसिफिक ओशन है, उनकी जो है पूरी आ, मतलब ये ओशन चली इस ड्रेक पैसेज की वजह से रही है। तो उन्हें लगता है यार ये सब कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इन्वायरमेंट को हम बहुत हल्के में लेते हैं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये आग जला रही हैं, ये स्कूटी का पेट्रोल फूक रहे हैं, तब हमें कोई ध्यान नहीं आता। कह रही जब मैं अंटार्कटिका गई तब मुझे लगा कि नहीं, क्योंकि अंटार्कटिका तो अभी भी वैसा का वैसा ही है ना, जब ये कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट अपार्ट हुए तो सारे अलग अलग कॉन्टिनेंट बन गए, अंटार्कटिका बेचारा हमारा यहाँ नीचे पहुँच गया। अंटार्कटिका में इतनी ठंड बढ़ गई, इतनी ठंड बढ़ गई क्योंकि ये जो है सबसे बिल्कुल अलग सा हो गया था। अब अंटार्कटिका पे तो आज तक ह्यूमन जाके रहे नहीं हैं, हमारी पॉपुलेशन वहाँ जाके रही नहीं है। तो वो कह रही है अंटार्कटिका तो एज इट इज़ वही वाला है ना जो बहुत पुराना वाला था। अगर हम यहाँ पे जो है खुदाइयाँ चलती है, अंटार्कटिका में बहुत सारे कंट्रीज़ के ना बेसिस लगे हुए हैं, वो यहाँ खुदाई करके पुराने ज़माने की बातें पता लगाते हैं। क्यों? क्योंकि भाई इंडिया में और बाकी सब कंट्रीज़ में तो हम लोग रह रहे हैं, पॉपुलेशन है इतनी, हम खुदाई नहीं कर सकते, हम लोगों ने छेड़खानी कर दिया है। बट यहाँ अंटार्कटिका बिल्कुल प्योर है। अंटार्कटिका में इतने कार्बन रिकॉर्ड्स हैं कि अगर हमें अपने अर्थ का जो है पास्ट पता लगाना हो तो वो सब अंटार्कटिका से पता चलता है। बट आजकल अंटार्कटिका भी खतरे में है। क्यों है भाई? हम इतनी ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं तो वो जो ग्लेशियर्स है ना वहाँ पे, जो आइस शीट्स है अंटार्कटिका की, जिससे हमें साफ़ सुथरा पानी मिलता है पीने को, वो सब जो है पिघल रहे हैं धीरे धीरे। तो उनको इस सब बातों की टेंशन कह रही, मुझे वहाँ जाके जो है मुझे इस सब बात की टेंशन होनी स्टार्ट हो जाती है कि भाई ये अंटार्कटिका जो है कल को पिघल ना जाए पूरा का पूरा, यहाँ पे गर्मी ना शुरू हो जाए, ठीक है। फिर वो कहती है अंटार्कटिका ना बड़ा अलग सा है, तुम इमेजिन नहीं कर सकते, यहाँ रह के तुम्हें टाइम का अंदाज़ा नहीं होगा कि तुम हो कहाँ। कोई यहाँ बिल्डिंग नहीं है, कोई यहाँ घर नहीं है लोगों के, कोई पेड़ नहीं है, कोई खंबे नहीं है, कोई बिलबोर्ड नहीं है। वो एडवर्टाइजमेंट होते हैं ना, सेल लगी है कपड़े ले लो, पिक्चर लगी है मूवी देखने चले जाओ, कह रही कुछ नहीं। ऐसा लगता है कि टाइम कब सुबह हुई कब रात हुई कुछ नहीं। बस रात को वो सुंदर सुंदर एस्ट्रल लाइट्स दिखती हैं, वो जो ग्रीन से कलर की निकलती है ना सदर्न लाइट्स, वो दिखती हैं। और जो है कभी कभी आवाज़ आती है किस चीज़ की, सिर्फ और सिर्फ एवलांच की, यानी कि कोई बड़ा सा ग्लेशियर में से कोई आइस का बर्ग अगर टूट जाता है या फिर कोई पहाड़ पे से बर्फ़ पिघल के गिरती है, तो कह रही हूँ उसकी ज़ोर ज़ोर की आवाज़ आती है। वरना एक ऐसा पीसफुल माहौल है जो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। ऐसा लगता है वो पिंग पोंग बॉल पे चल रहे हो तो मैं जो है अंटार्कटिका के अंदर पिंग पोंग बॉल होती है ना वाइट कलर की, जैसे गोल्फ बॉल भी तुम समझ सकते हो, कोई सी भी बॉल समझ लो, कह रही ऐसा लगता है उस पर चल रहे हो, एवरीथिंग इज़ वाइट क्वाइट, और जो है इतना ब्यूटीफुल है अंटार्कटिका, ठीक है। तो कह रही मैं चौबीस घंटे जो है वहाँ घूमती रहती थी और जो है कम से कम दो हफ्ते गाइस वो जो है हमारी जो है अंटार्कटिका में रुकी थी। कह रही अंटार्कटिका में मैं रुकी तो भाई वहाँ धूप ही नहीं निकल रही। हमारे यहाँ भी सर्दियों में देखते हो जब धूप नहीं निकलती सब बड़े परेशान हो जाते भाई धूप नहीं निकल रही। कह रही मेरे लिए, मैं तो भाई साउथ इंडिया से हूँ, हम तो रोज़ सन को जो है सामने जाते हैं और सन के बिना हमारी तो ज़िंदगी चलती ही नहीं है मतलब। और मेरे को जब वो दो हफ्ते रहना मेरी बॉडी के लिए भी बहुत अजीब था, मेटाबॉलिज्म के लिए भी, और वैसे भी मुझे बहुत अलग सा लग रहा था जब मैं वहाँ अंटार्कटिका में पंद्रह दिन जो है वो रुकी थी। और दिन पर दिन उनको वहाँ पे रहकर ह्यूमन इम्पैक्ट जो आपका ये वाला टॉपिक है उनको रहकर जो है अंटार्कटिका में सिर्फ और सिर्फ गाइस क्या कह रही है मुझे हमारे इन्वायरमेंट की चिंता। कह रही जब हम अपने घर पे ड्राइंग रूम में न्यूज़ चैनल पे देखते हैं ना इन्वायरमेंट को बचाओ, तब हमें इतना समझ में नहीं आता है। आज जब मैं यहाँ अंटार्कटिका में खड़ी हूँ और मुझे पता है इस जगह की वैल्यू क्या है, आज मुझे डर लगता है कि भाई अगर हमने ग्लोबल वार्मिंग कम नहीं करी, हम पॉल्यूशन करते गए तो उससे हमारा एंड जो है वो नियर है, ठीक है। तो ये वो उनको चिंता सताने लगती है, ठीक है। अब वो एक चीज़ और बताती है हमारे को, कहती है पता है जो हम लोग हैं, हम ह्यूमन बींग्स हैं, हमें यहाँ अर्थ पे आए हुए कम से कम बस बारह हज़ार साल हुए हैं, ज़्यादा समय नहीं हुआ।
ह्यूमन बींग्स को अर्थ पे आए हुए। बट उन बारह हज़ार सालों के अंदर ही हमने अर्थ को बहुत नुकसान पहुंचा दिया है। ग्लेशियर मेल्ट कर रहे हैं, पॉल्यूशन कर दी, फॉसल फ्यूल सारे यूज़ कर लिए, बचेंगे नहीं आगे की जनरेशन के लिए, पानी इतना ख़राब कर दिया कि आगे की जनरेशन के लिए नहीं बचेगा। तो हम ह्यूमन बींग्स कैसे हो चुके हैं, हमने अर्थ को इतना नुकसान पहुंचा दिया है, तो इसलिए हमें अब एक अंटार्कटिका जो इतना ब्यूटीफुल हमारे पास बचा है उसको बचाना चाहिए एंड जो है पॉल्यूशन नहीं करनी चाहिए। So she got very worried. ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, ये सब उन्होंने हमें बता दिया। अब वो बताती है कि वो यहाँ आई क्यों है। तो वो आई थी जो है अकादमिक फिलोसफी में जो बैठ कर आई थी, वो एक बहुत बड़ा एक मिशन था। उस मिशन का नाम था स्टूडेंट ऑन आइस। इसको जो है मिशन को चलाया था जियोफ ग्रीन नाम के एक कैनेडियन ने, और ये एक बहुत समझदार आदमी थे। ये पहले क्या करते थे, अपने शिप में ना बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ को, जो अमीर लोग रिटायर हो जाते बहुत पैसा होता है उन पर फूकने को, उनको ले जाते थे अंटार्कटिका। बहुत महंगा होता है अंटार्कटिका जाना, ठीक है। तो वो कह रही मैं वो अपने शिप पे उन लोगों को ले जाते थे, बट एक दिन उन्हें लगा यार इन लोगों को अंटार्कटिका घुमाने से क्या ही होगा, एक दिन अंटार्कटिका भी जो है मेल्ट हो सकता है। तो जो है वो सोचते हैं कि क्यों ना बच्चों को मैं अंटार्कटिका लेके जाऊं, जो समझदार बच्चे होंगे वो वहाँ जाएंगे और वो समझेंगे कि भाई हमें अंटार्कटिका को बचाना, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो वो ले जाऊंगा उन बच्चों को, कल को वो बच्चे जाके किसी देश के किसी ऑफिसर बन जाए, कोई प्रेसिडेंट बन जाए, कोई प्राइम मिनिस्टर बन जाए, कोई बच्चा जो है कोई बढ़िया राइटर बन जाए, तो कल को वो बच्चे कुछ पॉलिसी बनाएंगे ऐसी जिससे एनवायरनमेंट का बचाव हो पाए। जैसे हमारी मैम गई थी शानी जोशी, इन्हें बुरा लगा जाके वहाँ पे कि हम गलत करें, तो उन्होंने चैप्टर लिख दिया। अब तुम पढ़ोगे तुम्हें भी समझ में आ रहा है कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम अर्थ को बचाएं। तो इसलिए वो अंकल जो थे जियोफ ग्रीन, वो बच्चों को लेके गए कि तो यानी मेरे जैसे और मेरे दोस्त थे बहुत सारे, हम सब वहाँ अंटार्कटिका में घूम रहे थे, ये सीख रहे थे कि हमें अपने अर्थ को बचाना है। तो वो स्टूडेंट ऑन आइस प्रोग्राम के अंडर में वो वहाँ पे गई थी, ठीक है। कह रही अब अंटार्कटिका में रहकर मुझे एक चीज़ समझ में आ चुकी थी कि अंटार्कटिका जो इकोसिस्टम है वो बहुत सिंपल है। अंटार्कटिका में बहुत लोग नहीं रहते ना, बहुत सारे टाइप के जानवर हैं, बहुत सिंपल इकोसिस्टम है उनका। तो कह रही हूँ सिंपल चीज़ से हमें पता लग गया कि अर्थ की अगर हम छोटी सी चीज़ को भी ध्यान रखेंगे तो उससे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ेगा। उसका एग्जाम्पल वो देती है हमें फाइटोप्लैंक्टन से। ये बच्चों को कुछ पढ़ के समझ नहीं आता बुक में, अभी बताऊँगी तुम्हें इतना आसान लगेगा। देखो जो सी होता है, सी में एक तरीके का जो है एक ऑर्गेनिज्म होते हैं, उन्हें हम कहते हैं फाइटोप्लैंक्टन। फोटो देखो ऐसे ऐसे होते हैं ये, ठीक है, एल्गी होती है ये एक टाइप की। तो ये जो फाइटोप्लैंक्टन है ये फोटोसिंथेसिस करती है, खाना बनाती है, अपने आप को सस्टेन करती है, और इस फाइटोप्लैंक्टन को बहुत सारे जो है मरीन एनिमल्स खाते हैं, ठीक है, फिशेस वगैरह इसे खाएंगी, फिर फिश को बर्ड खाएगी, ठीक है। तो पूरी फूड चेन डिपेंड करती है इस फाइटोप्लैंक्टन पे। अब क्या हो रहा है कि इतनी हम ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं, उस ओजोन लेयर में छेद हो रहा है, तो उससे क्या हो रहा है कि ये फाइटोप्लैंक्टन जो है अच्छे से फोटोसिंथेसिस नहीं कर पा रहे, ये बेचारे अपना खाना नहीं बना पा रहे। और जहाँ ये फाइटोप्लैंक्टन गड़बड़ हो गए ना अगर सी के अंदर, तो हमारी पूरी फूड चेन बिगड़ जाएगी, क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन।
को खाती है मछली, मछली को खाएगी बर्ड, फिर बर्ड को बहुत एनिमल खाते हैं, उस एनिमल को अगला एनिमल, उस एनिमल को एनिमल अगला, तो भाई पूरी फूड चेन बिगड़ सकती है। तो इसलिए उनको वहाँ एंटार्क्टिका में समझ में आया कि अब सबसे पहला काम हमें क्या कर सकते हैं हम, कि हम ग्लोबल वार्मिंग कम करें, जिससे फाइटोप्लैंक्टन अपना काम सही से कर पाए और पूरी फूड चेन सही रहे। So she got to know that अगर हम कई बार छोटे लेवल पे भी सिर्फ फाइटो, अभी तुम बाकी चीज़ों को, तुम बस ग्लोबल वार्मिंग कम करो फाइटोप्लैंक्टन के लिए सोच के, तो उससे भी पूरा इन्वायरमेंट बच सकता है। सो उन्हें वहाँ पे कहती है मुझे ये समझ में आया कि कभी-कभी छोटी चीज़ें भी बहुत बड़ा इफेक्ट लेके आती है। Take care of the small things और बड़ी चीज़ें अपने आप अपने टाइम पे हो जाएंगी। जैसे तुम अपने सिलेबस का ले लो, तुम छोटे छोटे पोर्शंस पे अपने सिलेबस को अगर डेली दो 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 तीन तीन घंटे करके स्टार्टिंग से अगर पढ़ते रहोगे तो आगे चल के तुम्हें टेंशन नहीं होगी, ठीक है। तो यही चीज़ वो समझती है दैट अगर हम छोटी छोटी चीज़ों की परवाह करेंगे तो बड़ी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। तो फाइटोप्लैंक्टन में सिर्फ आपको यही समझना था, ये नोट्स की टेंशन मत लेना, वो मैं तुम्हें सब प्रोवाइड कर दूंगी। सो इसलिए उन्होंने ये बोला था take care of the smallest things and the big things will fall into place. तो अगर हम बस फाइटोप्लैंक्टन का भी ध्यान रखेंगे उससे भी हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस जो है वो सही हो जाएगा। चलो अब आते हैं चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे, जो है हमारा वॉक ऑन द ओशन। वो कहती है अब जब हमारा शिप वो जा रहा था ना, तो एक जगह पे क्या हुआ, हमारा शिप बीच में अटक गया। ये जो शिप होता है ना, ये वो पता है कैसे समुद्र पे चल रहा होता है, ओशन पे, वो ओशन जमा होता है बर्फ़ से, और वो जो शिप होता है वो बर्फ़ को तोड़ते हुए जा रहा होता है। तो कह रही है एक जगह पे क्या हुआ, बर्फ़ टूट नहीं रही थी और हमारे शिप को फिर मुड़ना पड़ रहा था। तो हमारे जो कैप्टन थे उन्होंने हमें कहा कि आप लोग नीचे उतरो। तो हमें एक सीढ़ी लगाई, लकड़ी का फट्टा लगाया, हम सब लोगों ने ठंड वाले कपड़े पहने, चश्मे लगाए, जूते वूते अच्छे से पहने और हम जो है ओशन के ऊपर चले, जो जमा हुआ ओशन था। और कह रही वो मेरे लिए बहुत एक अलग अनोखा एक्सपीरियंस था कि मैं जमे हुए ओशन पे चल रही हूँ, नीचे मुझे जो है दिख रहा है कि मेरे नीचे बहुत सारे एनिमल्स होंगे, बहुत सारे मरीन एक्वेटिक एनिमल्स है, और वो जमे हुए समुंदर के ऊपर चली। तो कह रही वो मेरे लिए एक बिल्कुल ही अलग ही एक्सपीरियंस था जब मैं इतनी मोटी मोटी आइस के ऊपर चल रही थी। और वहाँ आइस पे उन्होंने क्या देखा, आपकी एनसीईआरटी में फ़ोटो बनी है कि वो ना ईल्स, वो जो होती है ना सील होती है, वो जो समुद्र के पास में बैठी रहती है, वो मोटी मोटी सी सील, कह रही वो बैठ के धूप सेक रही मजे में बर्फ़ पे बैठ के। और कह रही वो देख के मुझे याद आया कि हमारे यहाँ पे जो डॉग्स होते हैं वो गर्मियों में पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं जिससे उन्हें धूप ना लगे, और वह वहाँ अंटार्कटिका में ठंड है तो ये धूप में बैठ के मज़े में सारी सील जो है धूप सेक रही थी। सो उन्हें लगा यार ये पूरी दुनिया ना सेम ही है, जहाँ ठंड है तो भाई वहाँ पे बैठ के वो जानवर धूप सेक रहे हैं, जहाँ गर्मी है मेरे यहाँ पे तो जानवर जो है मेरे डॉगीज जो है वो जो है पेड़ के नीचे छाँव में बैठ जाते हैं। तो एवरीथिंग इज़ सो सिमिलर। तो बहुत खुश होती है इससे। अब फाइनली वो कहती है जब मैं घर पहुँच गई, उतना सारे नाइन टाइम जोन, छः चेक पॉइंट, सौ घंटे का सफ़र करके आज जब अब मैं अपने घर में पहुँची हूँ तो मुझे जो है डर लग रहा है अब सोच के कि क्या होगा अगर एक दिन अंटार्कटिका गर्म हो जाए। अगर अंटार्कटिका गर्म हो गया ना तो हम मर चुके होंगे, तब तक हमारा एंड नियर है। और वो ये सोचते हैं क्या मैं होंगी उस समय पे, हम लोग होंगे ये सब देखने के लिए, क्या किसी दिन ऐसा होगा जैसे डायनासोर चले गए, वो बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं हमारे अर्थ पे से एक्सटिंक्ट हो गए, ऐसा तो नहीं हो जाएगा हम ह्यूमन बीइंग भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। तो उन्हें कहीं ना कहीं अब डर लग रहा है कि अगर हमने जो है पॉल्यूशन वॉल्यूशन कंट्रोल नहीं करा तो हम लोगों का फ्यूचर क्या होगा, सिर्फ अपने लिए नहीं आगे ह्यूमन जनरेशन के लिए वो थोड़ा चिंता में है, इसीलिए जो है वो स्टूडेंट ऑफ आइंस प्रोग्राम बनाया गया है कि कुछ समझदार बच्चों को वहाँ ले जाया जाए हमेशा के बेसिस पे, जिससे कल को वो एक अच्छी पोजीशन पे जब जाएंगे ना तो अच्छे फैसले लें, जिससे हमारा जो है अर्थ है हम उसको जो है पॉल्यूशन फ्री कर पाए और बढ़िया सा बना पाए। तो विद दिस बस यही था इस चैप्टर के अंदर। बस सबसे लास्ट टॉपिक आपका आ गया वॉक ऑन द ओशन। एक बार रिवाइज करा देती हूँ। क्वेश्चन कैसे आएंगे दीदी, इसमें से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बेस क्वेश्चन सीरीज से पता चल जाएगा। सबसे पहले उन्होंने बताया अंटार्कटिका गई कैसे, अंटार्कटिका जाके कैसा लगा। फिर उन्होंने हमें बताया अंटार्कटिका की हिस्ट्री, गोंडवाना लैंड का पार्ट था एंड ऑल दैट। फिर उन्होंने बताया कि अंटार्कटिका कैसा है, वहाँ कोई पेड़ पौधे हैं, वहाँ कोई बिल्डिंग विल्डिंग नहीं है, बस ये बताया। और फिर उनको थोड़ी चिंता हो गई थी इन्वायरमेंट की, तो उन्होंने फाइटोप्लैंक्टन वाले एग्जाम्पल हमारे को दिया। लास्ट में जो वो समुंदर पे चली थी जमे हुए बर्फ़ के, वो बताया हमारे को। और घर पहुँच के उन्हें बहुत टेंशन हो रही थी तो उन्होंने ये चैप्टर लिख दिया। बस बात खत्म। चलो अगला चैप्टर पढ़ते हैं अपना, जिसका नाम है The Enemy. ओके गाइस, तो अब पढ़ते हैं अपना चैप्टर The Enemy. ये कोई के ड्रामा की स्टोरी से कम नहीं लगने वाला है आपको, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग ये स्टोरी है, इमोशनल है, इंटेंस है। और जो है इसमें आप जानोगे एक डॉक्टर का डिलेमा, यानी कि एक डॉक्टर जो है सीखते हैं सब कुछ किसी की जान बचाने के लिए, हर एक जो भी उनका पेशेंट होता है वो उसकी जान बचाने की पूरी कोशिश करते हैं। अब सपोज करो अगर एक डॉक्टर को अपने दुश्मन का इलाज करना पड़ जाए तो उन्हें कैसा फील होगा। तो ये टाइम चल रहा है वर्ल्ड वॉर टू का, जब जापान और अमेरिका एक दूसरे के बहुत तगड़े वाले दुश्मन थे, ठीक है। अब क्या होता है, ये हमारे एक जापानीज डॉक्टर है, उनका नाम है डॉक्टर सदाओ और उनकी वाइफ है हैना, ठीक है। ये दोनों अपने घर के बाहर खड़े होते हैं, शाम करीब हो रही होती है, अंधेरा होने वाला होता है कि इनके घर के बाहर ना एक ओशन है, ठीक है। तो वहां पे जो है एकदम से कोई आदमी तैर के जो है आके गिर जाता है, वो बेहोशी की हालत में होता है और ये उसे जाके देखते हैं, भाई कौन आ गया, कोई फिशरमैन है, कोई मुसीबत में है, चलो इसकी मदद करते हैं। जैसे ही वो उस आदमी को देखते हैं तो वो लोग हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वो था एक American prisoner of war. Prisoner of war मतलब कि जापानी सोल्जरों ने उसको पकड़ के अपने पास रखा हुआ होगा और वो जैसे तैसे करके भागा होगा और उस समय पे उसे गोली लग चुकी थी। तो एक अमेरिकन उनके घर के आगे आके गिर गया, एक बिल्कुल बेहोशी की हालत में गोली लगा हुआ। तो वो अब परेशानी में थे, भाई इसके साथ क्या किया जाए, इसे मार दिया जाए या फिर इसे छोड़ दिया जाए। क्यों? क्योंकि भाई वो डॉक्टर है, उन्होंने देखा भाई मैं या मैं क्या करूं, इसको गोली लगे या इसका इलाज करूं या अभी हाथों हाथ इसको पुलिस में डलवा दूं, पुलिस इसे अभी मार देगी। तो वो कंफ्यूजन में हमारे डॉक्टर सदाओ क्या करते हैं, एक तरफ उनकी इंसानियत, उनकी मेडिकल डिग्री में जो उन्होंने सीखा कि अगर किसी को मदद चाहिए हो तो मैं उसकी मदद करूं, और दूसरी तरफ उनका पेट्रियाटिज्म अपने देश के लिए, जापान के लिए उस समय पे कि भाई वो उनके दुश्मन थे अमरीकी, तो उन्हें उसी समय पुलिस को फोन करके उसे अरेस्ट करवाना था। तो क्या करेंगे हमारे डॉक्टर सदाओ, चलो जानते हैं हम इस चैप्टर के थ्रू, ठीक है।
लेट्स बिगिन. तो सबसे पहले डॉक्टर सदाओ के बचपन के बारे में बताया गया है कि उनका घर एक जापानीज कोस्ट पे है, यानी कि समुंदर के किनारे उनका घर है। घर उनका कैसे, जैसे बीच सी होती है ना, बीच के पीछे उनका घर है, एक पत्थरों के जो है पहाड़, पहाड़ी सी है, उसके ऊपर उनका बड़ा ही सुंदर सा उनका घर बना हुआ है। बचपन से वो जो है अपने घर के बाहर बहुत खेला करते थे और उनके घर से कुछ दूर जो है कुछ आइलैंड्स है और उनके पापा उन्हें बचपन से सिखाते थे कि ये जो आइलैंड्स है एक दिन हमारे देश का जो है फ्यूचर बनेंगे ये आइलैंड्स। तब उन्हें अपने पापा की बात इतनी समझ में नहीं आती थी, बट उन्हें ये ज़रूर पता था कि उनके पापा बहुत ज़्यादा चाहते हैं कि वो पढ़ाई लिखाई में बहुत ध्यान दें और एक कामयाब आदमी बने। तो उन्होंने हमेशा अपने पापा की बात मानी। उनके पापा उनसे कोई मजाक नहीं करते थे, बहुत सीरियस होकर रहते थे अपने बच्चे के साथ में और उसे कहते थे बेटा तुझे अच्छे से पढ़ना है। तो डॉक्टर सदाओ ने एक अच्छे बेटा होने के नाते और एक डेडिकेटेड जो है स्टूडेंट की तरह उन्होंने पढ़ाई करी और वो एक बहुत बढ़िया डॉक्टर बने। जब वो जो है गाइस बड़े हुए थे तो वो बाहर पढ़ने के लिए गए थे जब वो 22 साल के थे। जब वो 22 साल के थे तो उन्हें अमेरिका पढ़ने भेजा था, तब तक वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट नहीं हुआ था ऑब्वियसली। तो वो जो है यूएसए यानी कि अमेरिका अपनी पढ़ाई करने के लिए गए थे डॉक्टरी की। वहाँ जाके वो एक अमेरिका के प्रोफेसर के घर पे रहे और वहीं पे उन्होंने अपनी डॉक्टरी की पढ़ाई सीखी और फिर वो वापस जापान आए। जापान आए, उन्होंने अपने पापा का नाम रोशन कर दिया। वो इतने बढ़िया डॉक्टर बन चुके थे और एक डॉक्टर बनने के साथ साथ वो एक बहुत बड़े साइंटिस्ट भी बन चुके थे। अब आप कहोगे साइंटिस्ट कैसे बन गए, तो उन्होंने एक डिस्कवरी कर ली थी कि कैसे जो वूंड होता है, जैसे घाव हो जाता है, उसे इंटायरली कैसे साफ किया जाए, क्लीन किया जाए, इस पे कोई वो डिस्कवरी भी कर रहे थे। तो डॉक्टर सदाओ अपने पापा को बहुत खुश कर देते हैं, प्राउड कर देते हैं। जो उनके पापा चाहते थे कि वो अच्छा डॉक्टर बने, पढ़े लिखे मेरा बेटा, वो पढ़ लिख के बढ़िया डॉक्टर भी बन जाते हैं और एक साइंटिस्ट भी बन जाते हैं। ठीक है, तो जो है अब यहाँ से हम आते हैं डॉक्टर सदाओ की लाइफ पर। तो अभी डॉक्टर सदाओ जो है गाइज अपने घर के बाहर खड़े हुए हैं। इनके पापा की तो डेथ हो चुकी है अब, बट ये अपने घर के बाहर खड़े हैं अब, और एकदम से इनकी वाइफ जो है रूम में से बाहर आ जाती है। उसने बहुत सुंदर से कपड़े पहने, जापानीज ड्रेस होती है जैसे किमोनो होता है, उसके ऊपर एक और कपड़ा पहन लिया जाता है। बहुत ब्यूटीफुल है इनकी वाइफ। वाइफ का नाम है हैना। अब पता है आपको इनकी वाइफ कहाँ इन्हें मिली थी? इनकी वाइफ मैंने अमेरिका में मिली थी। अमेरिका में जिस प्रोफेसर के घर पे ये रहते थे, एक समय आ गया था ये उस प्रोफेसर के घर बिल्कुल नहीं रहना चाहते थे। वैसे तो वो अच्छे लोग थे वो और उनके प्रोफेसर की वाइफ, बट वो बोर हो चुके थे वहाँ रह के। वाइफ बहुत ज़्यादा उनकी बोला करती थी, छोटा सा कमरा था, ये बहुत इरिटेट होते थे। बट क्या हुआ, जैसे ही वो वहाँ पे उस घर में रहना नहीं चाह रहे थे, हैना वहाँ आ जाती है। हैना भी एक स्टूडेंट थी जो अमेरिका में पढ़ाई कर रही थी। फिर हैना और जो है डॉक्टर सदाओ की दोस्ती हो जाती है और तब वो अपने पापा को वापस जो है बताते हैं हैना के बारे में कि हाँ वो प्योर रेस है, यानी कि वो जापानी ही है, उनके ही जो है कंट्री की लड़की है। उनके पापा जब हामी भर देते हैं, हाँ कर देते हैं, तब जाके ये जो है अपनी वाइफ बनाते हैं हैना को। तो ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे अमेरिका के अंदर, पर इन्होंने वहाँ पे शादी नहीं करी, पहले पढ़ाई पूरी करी, कोई जल्दीबाजी नहीं करी, फिर घर आए दोनों, परमिशन ली पेरेंट्स से और फिर इन्होंने शादी करी। अब इनके दो बच्चे हैं, एक तो बहुत छोटा सा है प्यारा सा, ठीक है।
लड़का है एक, तीन महीने का है शायद से वो, और दूसरा नहीं बताया इन्होंने क्या है, बेटा है या बेटी है, दो बच्चे हैं इनके, बट अभी भी इनकी मैरिड लाइफ बहुत ही प्यारी है, बहुत प्यार करते हैं ये एक दूसरे से। तो ये शाम को घर के बाहर खड़े हुए हैं, पीछे से हैना आती है सुंदर से किमोनो पहन के अपना, और अपने हस्बैंड के साथ आके शाम को ऐसे ही उन्हें हक करके खड़ी हो जाती है। और ये बाहर इतना ब्यूटीफुल सीन है भैया, इनके घर के सारा सी का कोस्ट दिख रहा है, किनारा जो हम हॉलीडेज़ पे देखने जाते हैं वो इनको सीधा अपने घर के बरामदे में से दिख जाता है, ठीक है। तो ये बाहर खड़े होकर दोनों देख रहे होते हैं कि इतने में ही पता नहीं क्या होता है, एक स्ट्रेंजर इनको आता हुआ दिखाई देता है। वहाँ फॉग भी होता है रात को ना, सी पे क्या दिखाई दे रहा होगा, फॉग सा भी दिख रहा है, मिस्ट दिख रही है, इन्हें कुछ दिखता है यार कोई तो आ रहा है। और ये एकदम से घबरा जाते हैं देख के, उन्हें लगता है कि कोई लड़खड़ाता हुआ आ रहा है और इन्हें लगता है यार कोई फिशरमैन ना हो, उसे हमारी मदद चाहिए हो, वो तो चोट खाया हुआ लग रहा है। तो डॉक्टर सदा और हैना दोनों भागते हुए जाते हैं बिल्कुल फिल्मी स्टाइल में कि हम उस आदमी की मदद करेंगे, ठीक है। जैसे ही ये वहाँ जाके देखते हैं तो वो आदमी आके जो है किनारे पे गिर चुका था और उसको बहुत चोट लगी हुई थी और वो ऐसे ही उल्टा गिरा पड़ा था। तो वहाँ जो है हमारे डॉक्टर सदाओ है उसको सीधा पलटते हैं और उसके ऊपर फेस पे एक टोपी रखी हुई थी जो बिल्कुल गीली हो चुकी थी, उसके कपड़े गीले थे, बिल्कुल गीला हो रखा था वो आदमी। वो उस टोपी को हटाते हैं, जैसे ही वो उस टोपी को हटाते हैं तो वो देखते हैं अरे यार ये कौन है, ये क्योंकि उसके जो बाल थे उस लड़के के वो ब्लॉन्ड थे, मैं तो तुम्हें बता ही चुकी हूँ वो एक अंग्रेज था, ठीक है। तो वो देखते हैं एकदम से क्या हुआ है इसको, ये किस हालत में है। वो तो मदद करने ये सोच के आए थे कि कोई फिशरमैन होगा, अपना कोई जापानीज बंदा होगा, बट वो कौन था, वो एक अमेरिकन था, वो एक अमरीकी था, उस समय पे वो उनका दुश्मन था। तो वो सोचते हैं अब क्या करें। इतने में ही डॉक्टर सदाओ देखते हैं कि वो पेन से कर रहा, रहा था लड़का, था तो वो बेहोश, बट तब भी पेन में था वो बहुत ज़्यादा। तो उन्हें दिख जाता है कि उसके कमर पे गोली लगी हुई थी और वो गोली काफ़ी समय हो गया था लगे हुए, मान लो आप उसको, और पत्थर से वो घाव उसका छिल गया था और भारी भरकम खून निकल रहा था। तो उन्होंने वहाँ से जो सी मॉस होती है, जो सी की ग्रास होती है, वो ली और उसको चिपका दिया उसके कमर के ऊपर, जिससे और खून बहना बंद हो। तो मतलब इतने ट्रेंड डॉक्टर है, दो मिनट के अंदर थोड़ा सा इलाज उन्होंने कर दिया। और अब दोनों सोचते हैं हस्बैंड वाइफ कि भाई हम क्या करें। वो देखती हैं, कहती हैं कौन है ये, तो वो उसकी टोपी उठाते हैं और उसका पानी थोड़ा सा निचोड़ के साइड करके फिर पढ़ते हैं, उस पर लिखा था यूएस नेवी, ठीक है। तो वो समझ जाते हैं भाई ये तो पक्का प्रिजनर ऑफ वॉर है, अब क्या करें इसका। बिल्कुल मरने की हालत में था वो, बच्चा ही था, अब ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, पच्चीस साल का या सत्रह साल के बीच की उम्र होगी उसकी। तो वो दो, दोनों हस्बैंड वाइफ सोचते हैं भाई हम क्या करें, भाई क्या करें। डिलेमा तभी लिखा है क्योंकि एज अ अगर हम जापानीज देखें तो उन, उस समय वो उनका दुश्मन था, ठीक है, बट एज अ इंसान देखे तो इंसानियत क्या है कि कोई मरने वाला है तो तुम उसे बचाओ और तुम डॉक्टर हो तो ज़रूर बचाओ। तो वो दोनों बहुत परेशान होते हैं कि क्या करे क्या ना करे। डॉक्टर सदाओ कहते हैं अगर हम इसे घर लेके गए तो हम बहुत प्रॉब्लम में फंस सकते हैं, लोग हमें जो है अरेस्ट करके लेके जा सकते हैं कि हमने अपने घर में एक दुश्मन को जो है बिठाया है अपने घर में। बट हैना कहती है अब इसका करेंगे क्या हम इस बच्चे का, लगता है इसको किसी ने टॉर्चर करा है। और वो सोचती हैं कि हाँ ये कहीं से भाग के आया है, इसको ज़रूर किसी ने टॉर्चर करा होगा, इसको बहुत मारा पीटा गया होगा, उन्हें बहुत तरस आ रहा होता है उसके ऊपर। फिर जो है वो दोनों कंफ्यूज होते हैं, एक दूसरे को देखते रहते हैं। और डॉक्टर सदाओ कहते हैं सबसे बढ़िया चीज़ तो यही होगी कि हम इसे वापस पानी में फेंक दें और ये यहाँ से चला जाए। तो हैना कहती है हाँ हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो। फिर डॉक्टर सदाओ उसको उठाने की कोशिश करते इतने में हैना खड़ी, वो कहते तुम मेरी मदद करोगी? वो कहती है मैं नहीं कर पाऊंगी, आप अकेले कर सकते हो तो आप कर लो। तो वो जो है उस उनकी वाइफ में हिम्मत नहीं है ना उनमें खुद में हिम्मत है कि बच्चे को फेंक दे वापस पानी में मरने के लिए। तो वो डॉक्टर सदाओ कहते हैं मैं इसे फेंक देता या मैं इसे अरेस्ट करा देता, अगर ये बिल्कुल ठीक होता है, इसे गोली ना लगी होती तो मैं अभी पुलिस को फ़ोन कर देती, इसे ले जाते, बट इसकी जो हालत है, मैं एक डॉक्टर हूँ और मैंने यही सीखा है अगर किसी को मेरी मदद चाहिए मरते हुए को तो मुझे बचाना होगा, तो मैं इसे नहीं फेंक सकता। तो हैना कहती है एक काम करते हैं, अभी हम इसे घर ले जाते हैं, इसको ट्रीट कर देते हैं और जब ये ठीक हो जाएगा तो हम इसे पुलिस में डलवा देंगे। डॉक्टर सदाओ कहते हैं अगर सर्वेंट्स और बाकी लोग क्या सोचेंगे वो, तो वो कहती है हम उन्हें बता देंगे कि जैसे ही इसका इलाज हो जाएगा हम इसे पुलिस के हवाले कर देंगे। तो वो दोनों जो है दिल के बुरे नहीं थे, इंसानियत थी उनके अंदर भरी हुई कूट कूट के। तो वो उस बच्चे को जो है, बच्चा मतलब सत्रह से बीस साल की, पच्चीस साल की उम्र का तुम मान लो, उनके लिए तो बच्चा ही था वो। वो कहते हैं कि ठीक है हम इसको अपने घर ले जाके इसको ठीक करते हैं। तो वो stranger, right now we are calling him stranger, दो जान पहचान थोड़ी है, कोई अपने रिश्तेदार की मदद थोड़ी कर रहे हैं, कोई अपने दोस्त की मदद थोड़ी कर रहे हैं, अपने दुश्मन की मदद कर रहे हैं वो। तो वो उसको उठाते हैं, वो इतना हल्का था क्योंकि उसने पता नहीं कितने दिनों से कुछ खाया नहीं होगा, ऐसा था जैसे पंख हो कोई फेदर की तरह। वो दोनों हस्बैंड वाइफ ने उठा लिया उसको और उसको लेके जाते हैं रूम में। अब कौन से रूम में ले जाएँ, तो सदाओ के पापा का कमरा खाली था क्योंकि वो मर चुके थे, अब उनके कमरे में ले जाते हैं। क्या बढ़िया कमरा था, जापानीज स्टाइल वाला, जैसे वो, वो दिखाते हैं डोरेमोन और शिनचैन में, बढ़िया सुंदर सजा हुआ, बहुत महंगा सा वहाँ पे जो है मैट्रेस बिछ रखी थी। तो वो जो है उसको वहाँ ले जाके बैठाते हैं और वो कहते हैं कि तू कुछ रखने को दो इसके नीचे के लिए। तो वो है ना खोलती है अलमारी, उसमें क्विल्ट रखी होती है, रजाई, वो बहुत सुंदर, काफ़ी महंगी होगी। तो वो सोचती है एक मिनट को, बट फिर भी निकाल के दे देती है क्योंकि उसके लिए उस समय उस बच्चे को बचाना ज़्यादा ज़रूरी था। ठीक है, अब वो लोग सोचते हैं कि क्या करें, इसको जो है ठीक करना पड़ेगा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि सबसे पहले तो इस ये बहुत डर्टी है, हमारे को जो है इसको नहलाना पड़ेगा, तभी जाके मैं इसको ट्रीट कर सकता हूँ और समथिंग लाइक दैट. तो वो कहते हैं आप मत छुओ इसे, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मैं सर्वेंट्स को बुलाती हूँ, वो इसको नहला देंगे। ठीक है, तो वो जो है जाती है सर्वेंट को बुलाने और इतने में डॉक्टर सदाओ उसको देख रहे होते हैं, चेक कर रहे होते हैं, उन्हें पता चल जाता है कि गोली उसकी कमर में लगी हुई है और वो सोचते हैं कि यार मुझे इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। पच्चीस साल के करीब का अब उन्हें वो बच्चा लगता है जब वो उसे ध्यान से देखता है। तो वो जो है फिर सर्वेंट्स के पास जाती है हैना। हैना जाती है सर्वेंट्स के पास, वो किसके पास जा रही होती है, बच्चों की नैनी के पास, जिसका नाम है यूमी। नैनी थी नर्सरी के अंदर, नर्सरी मतलब बच्चों के कमरे में थी। उनका छोटा बेबी अभी सोया भी नहीं था, तो वो अपनी मम्मी के पास आता है, वो उसको बैठाती हैं और फिर यूमी को कहती है मेरे साथ चलो मुझे काम है। ठीक है, यूमी उनके साथ एक बाल्टी लेके चलती है, उसमें गर्म पानी होता है और यूमी जो है जैसे ही उस आदमी को देखती है वो कहती है वाइट मैन, और वो भी इतना गंदा, मैं इसे नहीं टच करूँगी। तो वो कहती है हैना चिल्ला के तुम जो है मैं, मैं मालकिन हूँ, मेरी सारी बातों में माननी होगी। तो यूमी गुस्से में देखती है। फिर हैना डर जाती है कि मैं गलत हूँ इस समय पे, तो मैं गलत हूँ, क्या पता अगर मैं इसके साथ ज़बरदस्ती करूँ कि इसे नहलाओ तो कहीं ये मेरी कंप्लेंट ना कर दे पुलिस में। तो कहती है ठीक है तुम जाओ मैं कर लूँगी। अब वो सोचती है हैना कि भाई मैं क्या करूँ, तो वो एट द एंड खुद ही उसको नहलाती है। जस्ट इमेजिन वो लड़की को कैसा लग रहा होगा उस समय पे उसको नहलाते समय। ठीक है, तो वो उसको जो है जो भी उसका वूंड था उस पर जो है पानी डाल के उसको जो है कवर करती है, जिससे जो है उसका सारा जो मिट्टी उसके ऊपर बच्चे के ऊपर इतनी थी वो सब हट जाए, ठीक है। इतने में ही डॉक्टर सदाओ अपना ऑपरेशन वाला बैग लेकर आ जाते हैं। और जो है एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई, जब वो, वो यूमी को वापसी पे लेके हुए आ रही थी कि जो है चलो मेरे साथ मुझे कुछ काम है, तो बीच में जो है हमारी हैना को, जो सदाओ की वाइफ है, उसको गार्डनर रोकते हैं उनके यहाँ के और कहते हैं कि ये जो आप कर रहे हो ये बहुत गलत है, डॉक्टर सदाओ को कह दो, मास्टर को कह दो ये ना करे, इस बच्चे की जान ना बचाए, क्योंकि जो है इसको पहले गोली लगी, फिर इसको जो है सी के अंदर रॉक्स जो थे उससे चोट लगी, ये दो बार मरते मरते बचा है, अगर आप लोग इसकी जान बचाओगे तो कल को सी और पिस्टल जो गन होगी वो आपसे अपना बदला लेने आएगी, यानी कि वो फाइनल डेस्टिनेशन वाले जो मूवी में दिखाते हैं ना कि मौत को कोई नहीं रोक सकता, तो वो गार्डनर थोड़ा डराता है इनको सुपरस्टिशियस होके, बट हैना वो सब बात नहीं मानी थी उसकी। वो कहती है ठीक है हम सोचेंगे इस बारे में, मैं डॉक्टर सदाओ को बता दूंगी। अब जब यूमी मना कर देती है, वो नहला देती है, इतने में ही जो है डॉक्टर सदाओ अपना बैग लेकर आ जाते हैं उसको ट्रीट करने के लिए। तो वो पूछते हैं कि तुमने नहलाया इसको, तो वो कहती है हाँ, वो यूमी ने मना कर दिया। तो फिर जो है अब वो कहती है आप इसको ऑपरेट करोगे, क्योंकि वो कहीं तो चाह रही है कि वो ऑपरेट ना करे, पता है ऑपरेट करेंगे ठीक हो जाएगा, फिर क्या करेंगे, फिर इसको जिसको बचाया उसको जेल में देना पड़ेगा। तो वो दोनों बहुत कंफ्यूज थे, बट डॉक्टर सदा उसका ऑपरेशन करना स्टार्ट करते हैं। वो कहते हैं तुम्हें इसको एनेस्थीसिया देना होगा, यानी कि इसको बेहोश तुम्हें करना होगा। और आज से पहले कभी उन्होंने हैना ने जो है डॉक्टर सदाओ की किसी भी ऑपरेशन में हेल्प नहीं की थी, ठीक है। तो वो जो है हेल्प करने को तैयार हो जाती है, ठीक है। अब जो है वो उनके साथ में बैठी होती है हैना, और वो जो है उसके जो है वूंड को एग्जामिन कर रहे होते हैं उसको ऑपरेट करने के लिए। इतने में ही वो जो है वो बच्चा चिल्लाता है और हैना को ये सब होता हुआ देखकर वॉमिटिंग आ जाती है, क्योंकि उसने पहले ऑपरेशन होते हुए नहीं देखा था। वो वॉमिटिंग करने कमरे से बाहर भागती है तो डॉक्टर सदाओ को गुस्सा आता है कि भाई मैं ये क्यों कर रहा हूँ, मेरी वाइफ परेशान हो रही है, मैंने अपनी जान मुसीबत में डाल दी, कल को मुझे जेल हो सकती है इसको सही करने पर, मैं ये क्यों कर रहा हूँ। बट वो जो है उनके जो हाथ बने थे समझ लो, वो एक डॉक्टर थे तो उनको इलाज करना ही था, वो खुद को रोक नहीं पा रहे थे। तो फिर जो है वॉमिटिंग करके हैना बहुत कंसिडरेट होके आती है कि ठीक है भाई अब तो मैं एनेस्थीसिया दूंगी। वो आती है, कहती है बताओ मुझे कहाँ सामान रखा है, तो वो जो है बॉटल निकालती है, कॉटन निकालती है, उसको सैचुरेट करती है, उसके अंदर जो भी वो लिक्विड था जिससे वो बेहोश होगा, और वो उसके नॉस्ट्रल के आगे रखती है और वो प्रिजनर ऑफ वॉर के वो बेहोश हो जाता है उसको सूंघ के। और फिर जो है वो डॉक्टर सदाओ जो है उसका ऑपरेशन करना शुरू करते हैं। जब डॉक्टर सदाओ ऑपरेशन कर रहे होते हैं तो उनको उसकी बॉडी पे बहुत स्कार्स दिखते हैं। तो ये जो थी हैना, ये सोचती है कि देखो हमारे यहाँ का जो जनरल है वो इतना टॉर्चर औरतों को कर देते हैं, तो भाई ये तो इनका दुश्मन था, पता नहीं इस बच्चे पे क्या क्या टॉर्चर हुए होंगे। तो उसे उससे थोड़ी बहुत सिंपैथी हो रही थी कि क्या क्या झेल के ये यहाँ पे आके हमारे घर के बाहर गिरा होगा। बड़े बड़े स्कार्स उसके नेक पे थे कि कितनी पिटाई होगी, कितना उसे मारा हुआ होगा, वो दोनों बहुत परेशान थे। तो सदाओ कहते हैं हाँ नियर द किडनी, उन्हें मिल जाती है, माय फ्रेंड माय फ्रेंड करके बातें करते हुए वो जो है उसको ऑपरेट कर देते हैं और फाइनली वो गोली बाहर निकाल लेते हैं।
और बढ़िया तरीके से डॉक्टर सदाओ एक इतने बढ़िया प्रोफेसर है जिसकी बॉडी पे वो काम कर रहे होते थे, उन्हें सब कुछ मतलब बहुत परफेक्शन के साथ वो काम करते थे और वो इतने ज़्यादा अलर्ट होकर काम करते थे क्योंकि उनके जो डॉक्टर थे जो जिन्होंने उनको सिखाया था, उन्होंने कहा था कि ह्यूमन बॉडी को अगर आप गलत तरीके से डील करोगे तो वो एक कार्डिनल सिन है, यानी कि एक डॉक्टर को हमेशा अलर्ट होकर ऑपरेशन करना चाहिए। तो उन्होंने अच्छे से उसका ऑपरेशन करा और जो है जैसी उसकी पल्स ठीक होने लग गई, पहले तो पल्स फेड हो रही थी, ठीक हुई और उसकी गोली बाहर निकाल दी थी उन्होंने, स्टिचेस लगा दिए थे, तो उन्होंने हाइपोडर्मिक सिरिंज ली और फिर उसको इंजेक्ट कर दी और अब वो खतरे से बाहर था। मैन विल लिव, वो उसको कहते हैं अब ये ज़िंदा रहेगा। तो अपनी मुसीबत खुद ही ले आए थे वो उसको वैसे ऑपरेट करके कि अब करे क्या, अपने घर में जापानी को जापानी होते हुए अपने घर में उस समय अमेरिका अमेरिकन को रखना कोई सही बात उस समय पे नहीं थी, ठीक है। अब जब वो ठीक हो जाता है तो अगले दिन जाके हैना उसकी तबीयत का ध्यान रखती है। कोई सर्वेंट तो तैयार नहीं था ना कहाँ, तो वो कोई कुछ काम ऐसा नहीं करती थी। वो जाती है उसको दलिया खिलाती है, अपने हाथों से वो उसको खाना खिलाती है, जो भी खिलाती है, हाँ, तो वो अपने हाथों से उसको खाना खिलाती है और जो है उसको कहती है तुम चिंता मत करो, तुम ठीक हो जाओगे, ठीक है। अब जब वो पहली बार जो है जब उससे मिलती है और बात करती है तो वो पूछता भी है भाई तुम्हें english कैसे आती है, जो वो लड़का था, तो वो उसे बताते हैं कि मैं काफ़ी समय तक जो है अमेरिका में रही थी इसलिए मुझे english आती है, वरना तो वो बच्चा हैरान हो गया ना कि इन आंटी को english कैसे आती है। तो वो उसको खाना खिला देती है। तीन दिन बाद, मतलब तीन दिन तक उनके घर में रहता है, डॉक्टर सदाओ उसको जाके जो है जब चेक करने जाते हैं तो वो जो था वो लड़का वो बेड पे बैठा हुआ था। तो डॉक्टर सदाओ उसे डांटते हैं ऐसे मत बैठो, तुम्हारा खून एक तरफ हो जाएगा बॉडी का और तुम मर सकते हो। उसको लेटा देते हैं और उसको जो है चेक करते हैं, ठीक है। और फिर वो लड़का उनसे पूछता है डॉक्टर सदाओ से, अब आप मेरे साथ क्या करोगे, मेरे को आप क्या करोगे, थैंक यू मेरी जान बचाने के लिए, बट आगे आप क्या करोगे, और मैं प्रिजनर ऑफ वॉर हूँ, मैं ऐसे कुछ वो बोलने वाला होता है। डॉक्टर सदाओ उसे कहते हैं चुप हो जाओ, मुझे अभी खुद नहीं पता मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगा, और मुझे अपने बारे में कुछ मत बताओ, ना मुझे अपना नाम बताओ, ना कुछ बताओ, मुझे तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानना, जब पूछूंगा तब बताना। तो वो कहता है अच्छा ठीक है, और वो लेट जाता है। तो डॉक्टर सदाओ उसको नहीं बताते कि वो क्या करेंगे क्योंकि उन्हें खुद ही नहीं पता है कि वो क्या करेंगे, ठीक है। फिर हैना बाहर खड़ी होती है, दोनों कंफ्यूज होते हैं क्या किया जाए क्या ना किया जाए। अब कुछ देर बीत जाते हैं उनके घर में जब वो रह रहा था, तो उनके सर्वेंट धीरे धीरे मतलब आप समझो कि थोड़ा उनको गलत नज़रों से देखने लगते हैं अपने मालिक को कि भाई ये क्यों रख रहे हैं इनको। ऑब्वियस सर्वेंट अपनी जगह सही है, उनके दुश्मन थे उस समय अमेरिकन्स। तो वो जो है हैना बताती है कि यूमी कह रही है कि इस तरीके से अगर ये लोग रहता रहेगा, यहाँ पे वाइट मैन रहता रहेगा, तो वो ज़्यादा दिन के घर में काम नहीं करेंगे, वो यहाँ से चले जाएंगे। और जो है इनफैक्ट उनके जो दो सर्वेंट्स थे अपना आपस में बात कर रहे थे, गार्डनर और जो उनकी कुक थी, वो कह रहे थे कि ये जो हमारे डॉक्टर है ना, ये अपने आप को बहुत बनने लग गए हैं, इन्हें लगता है कि ये इतने अच्छे डॉक्टर हैं तो ये किसी का भी इलाज कर सकते हैं, इसलिए इन्होंने इस बच्चे की जान बचाई है, क्योंकि इन्हें अपने ऊपर बहुत भरोसा है, बहुत कॉन्फिडेंट है, तो इसलिए इन्होंने उसकी जान बचा ली, चाहते तो ये उसे छोड़ भी सकते थे। यूमी कहती है पता नहीं क्या हो गया हमारे मालिक को, बच्चों की परवाह नहीं कर रहे हैं, इन्हें जेल हो गई तो बच्चों का क्या होगा, क्योंकि वो बच्चों से बहुत प्यार करती थी और वो सब ये बातें जान के करते थे जिससे हैना सुने और डर के अपने हस्बैंड को बोले और ये वाइट मैन को घर से भगा दे। तो हर तो इनके सर्वेंट्स बहुत अच्छे थे, इनको दगाबाजी करने वाले तो नहीं लग रहे थे अभी तक, ठीक है। अब जो गार्डनर और वो भी आपस में यही बात करते रहते थे कि ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है।
अब एक दिन ऐसा होता है, जो हैना है वो जाती है उसके कमरे में, बातचीत करती है उससे, तो वो उसको अपना नाम भी बता देता है कि मेरा नाम टॉम है, ठीक है। और फिर सदाओ जो है उसको रोज़ चेक करता है, स्टिचेस वगैरह लगाता है और पंद्रह दिन बीत जाते हैं। अब वो बच्चा बिल्कुल ठीक हो चुका था, मतलब रोज़ वो उसकी केयर कर रहे थे, उसको ठीक कर रहे थे, ठीक है। अब जो है पंद्रह दिन जब में जब वो बिल्कुल ठीक हो जाता है तो डॉक्टर सदाओ क्या करते हैं, एक लेटर लिखते हैं, ठीक है। उस लेटर में वो लिखते हैं, चीफ ऑफ पुलिस को लेटर लिखते हैं कि इक्कीस फरवरी को एक आदमी आया और मैंने उसको ट्रीट कर दिया, एंड ये वो पूरा लिख देते हैं। और फिर वो उस लेटर को सोचते हैं कि पोस्ट करूँगा या जो भी करूँगा, बट वो कुछ कर देते नहीं हैं, वो सिंपल उसको अपने ड्रॉर में रख देते हैं। तो यानी कि एक बार उन्होंने सोचा कि हाँ भाई अब मैं इस बच्चे को फिर से जो है पुलिस में जो है डलवा दूंगा, बट कुछ कर नहीं पाए, वो लेटर लिख के आधा अधूरा ही उन्होंने अपने ड्रॉर में रख दिया। तो इक्कीस फरवरी को वो आया था उनके यहाँ पे और पंद्रह दिन हो भी गए थे उसको आए हुए। अब जो है सर्वेंट्स कुछ दिनों बाद जो है अब जो है बिल्कुल अपना बिल्कुल प्रोटेस्ट लॉन्च कर देते हैं और वो कहते हैं कि भाई हम तो घर छोड़ के जा रहे हैं, जब ये वाइट मैन यहाँ पे है तो हम यहाँ पे काम नहीं करने वाले, ठीक है। हैना उनको जो है ऐसा नहीं कहती मत जाओ, वो उनको उनकी सैलरी देती है और सब चले जाते हैं, ठीक है। यूमी कहती है अगर बच्चे रोएंगे तो मुझे बुला लेना, और जो है सब वहाँ से चले जाते हैं। फिर हैना ने सुबह खाना बनाया, सदाओ बच्चों का ध्यान रख रहे थे और जो है हैना अपने हस्बैंड से पूछती है हम क्यों अलग हैं, ये सर्वेंट तो कह रहे हैं एक मिनट में पुलिस को दे दो, हम क्यों ऐसा नहीं कर पा रहे कि हम जैपनीज़ होते हुए भी इस अमेरिकन को अपने घर में क्यों रख रहे हैं। एक बार वो क्वेश्चन करती है अपने हस्बैंड से, वो खुद कंफ्यूज थी, ठीक है। तो फिर सदाओ जो है टॉम के रूम में जाते हैं, उसको चेक करते हैं, उसे कहते हैं तुम तो थोड़ी देर खड़े होके देखो, तो वो पाँच मिनट तक उसे खड़ा कराते हैं। फिर कहते हैं कल हम ये एक्सरसाइज दोबारा करेंगे, तो वो उसको अभी भी ट्रीट ही कर रहे थे, ठीक है। अब इतने में ही क्या होता है, वो जो है उनके घर में एक कौन आ जाता है, पुलिस वाला आ जाता है, ठीक है। अब जैसे ही वो पुलिस वाला उनके घर में आता है, हैना से कहता है कि डॉक्टर सदाओ को बुलाओ, तो हैना डर जाती है, भागी भागी सदाओ के पास जाती है, बहुत डरी हुई, क्योंकि उसे लगता है कि शायद किसी एक जो है उनके सर्वेंट ने रिपोर्ट कर दिया है और अब उस पुलिस उन्हें पकड़ने आ गई है। जैसे ही डॉक्टर सदाओ जाके उस पुलिस वाले से पूछते हैं, ऑफिसर से पूछते हैं कि क्या हुआ, तो वो बताता है कि जनरल की तबीयत ख़राब है और जनरल को आपकी ज़रूरत है। अब जनरल कौन है, तो जापान के जो जनरल है उनकी कुछ तबीयत ख़राब चल रही है और यही रीज़न था जिसकी वजह से डॉक्टर सदाओ को जो है जापानी आर्मी के साथ वॉर पे नहीं भेजा गया था, बिकॉज वो इतने अच्छे डॉक्टर हैं। तो सर जो है जनरल ने कहा कि भाई ये तो मेरी जो है ऑपरेशन करने के लिए यहाँ रहेंगे, तो इसलिए जो है आप समझो कि डॉक्टर सदाओ यहाँ पे थे, वरना तो वो भी वॉर के लिए कहीं और गए हुए होते। तो भाई जनरल के लिए जो है जब वो बुलाने आया था ऑफिसर, ये बात जो है हैना सुनती है तो वो कहती है अच्छा बस यही बात थी। तो जो है ऑफिसर गुस्सा हो जाता है हैना पे, मतलब ये क्या इतनी सी बात है कि हमारे जनरल की तबीयत ख़राब है। वो कहती है नहीं नहीं, और डॉक्टर सदाओ चले जाते हैं जनरल के पास उनको ठीक करने के लिए, ठीक है। डॉक्टर सदाओ जनरल को जो है ऑपरेट करते हैं, उसे हार्ट अटैक वगैरह आया होगा। अब जनरल से वो बात करते हैं, जनरल पूछता है भी कब तक जिंदा रहूँगा मैं, तो वो कहते हैं एक अटैक तो अभी आप और झेल सकते हो। जनरल का ऑपरेशन करने के बाद डॉक्टर सदाओ पूरी की पूरी बात कि ऐसे मेरे यहाँ ये जो है अमेरिकन आया, मैंने उसको ट्रीट करा, जनरल को बता देते हैं। अब जनरल कहते हैं ओह अच्छा तुमने ऐसा करा है। कहते हैं अच्छा चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे को तो कुछ होने दे नहीं सकता, क्योंकि अगर तुम नहीं होगे तो मेरा ऑपरेशन कौन करेगा। तो जनरल बहुत सेल्फिश है, वो कहते हैं अरे नहीं कोई और डॉक्टर तुम्हारा ऑपरेशन कर देंगे जनरल। तो वो कहते हैं नहीं नहीं भैया मुझे किसी और डॉक्टर पे भरोसा नहीं है, कोई जर्मन अमेरिकन पे मुझे भरोसा नहीं है, मेरे तो जो है इलाज तुम ही करोगे, तो तुम चिंता मत करो, मैं इस वाले केस को हैंडल कर लूँगा। तो अब डॉक्टर सदाव थोड़े टेंशन फ्री होते हैं कि चलो जनरल को मैंने बता दिया है। तो जनरल एक आइडिया देता है, कहता है कि मैं एक काम करूँगा, तुम्हारे यहाँ जो वो लड़का है मैं प्राइवेट असैसन्स तुम्हारे यहाँ भेज दूंगा रात को, वो जो है उसको मार के बॉडी को ठिकाने लगा देंगे और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। तुम जो है अपना वो वाला कमरा खुला छोड़ देना जहाँ पे वो होगा और तुम रात को आराम से सो जाना। तो डॉक्टर सदाओ ना चाहते हुए भी जनरल को हाँ कर देते हैं और अपने घर चले जाते हैं, ठीक है। अब वो रात को पूरी रात वेट करते हैं कि वो जो है असैसन्स आएंगे। रात को लेटे लेटे उन्हें बार बार ऐसा लग भी रहा होता है कि कुछ आवाज़ आई, कोई आया उनके घर के अंदर। और अगले दिन जब वो सुबह जाता है तो वो टॉम जो है बच्चा उसका नाम था, वो वैसा का वैसे बैठा हुआ था, कोई असैसन्स नहीं आए थे। वो कहते हैं अगले दिन भी मैंने पूरी रात वेट करा, और मैं तुम्हें बहुत डिटेल में नहीं बता रही हूँ, पूरी रात वो डिटेल जो है बैठे रहते हैं। एक बार उन्हें कुछ आवाज़ भी आती है तो हैना डर जाती है कौन है, वो कहते हैं नहीं नहीं बाहर मत जाना, और जो है उन्हें लगता है असैसन्स आए होंगे। अगले दिन जब वो जाते हैं तो भी वो वहीं पे था, तो भाई असैसन्स तो आए नहीं। अब वो क्यों नहीं आ रहे थे, क्योंकि जनरल बहुत सेल्फिश है, उसे ध्यान भी नहीं है प्रॉमिस करके कि उसने कुछ करना भी है। तो अब डॉक्टर सदाओ को लगता है नहीं भैया मुझे खुद ही कुछ करना पड़ेगा, I have to get rid of this boy. तो वो अपने माइंड में एक प्लान बनाते हैं कि अब ये बिल्कुल ठीक हो चुका है बच्चा, तो मैं क्या करूँगा, एक बोट लूँगा, उसमें खाने पीने का सामान रखूँगा और सामने जिस सी से ये आया था वहीं से इसे भगा दूंगा, ठीक है। तो वो टॉम के कमरे में जाते हैं और उसको चेक करते हैं, एग्जामिन करते हैं उसको कि वो अब ठीक है, कैसा है वो, कैसा नहीं है, और उसको जो है बता देते हैं कि मैं तुम्हें जो है भगा दूंगा। वो कहता है आप ऐसा क्यों कर रहे हो, आप मुझे क्यों बचा रहे हो, आप दोबारा मेरी जान बचाओगे? तो वो कहते हैं मैं तुम्हारे लिए नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने लिए कर रहा हूँ, ठीक है। तो फिर शाम को क्या होता है, डॉक्टर सदाओ अपनी एक बोट निकालते हैं और वो रजाई लेकर आए हुए थे, दो कहीं से पॉन शॉप से लेकर आए हुए थे, कोई दुकान से, दो क्विल्ट लेकर आए हुए थे, पानी लाए हुए थे, खाना लाए हुए थे, फूड कैन जो होता है, जो वाटर बॉटल होती है, वो सब लेकर आए थे वो, और उस सबको वो जो है उस बोट में रख देते हैं, ठीक है। उसको जापानीज़ क्लोथ पहनाते हैं, उसके सर पे काले रंग का कपड़ा बांध देते हैं जिससे कि उसके ब्राउन बाल, गोल्डन बाल जो है वो दिखाई ना दे किसी को, और पहचान में ना जाए कि ये कोई अमेरिकन है, ठीक है। उसको अपनी फ्लैश लाइट देते हैं, यानी कि टॉर्च देते हैं जो वो खुद यूज़ कर देते, और उसे बिठा देते हैं उस बोट में, और उसे फिर इंस्ट्रक्शन देते हैं कि यहाँ से आगे जब तुम दूर जाओगे तुम्हें आइलैंड दिखेगा एक, ठीक है। वो आइलैंड जो है वहाँ पे कोई आर्मी नहीं है, उससे कोई गार्ड नहीं कर रहा है। रीज़न क्योंकि वो आइलैंड ज़्यादातर पानी में सबमर्ज रहता है, बट इस समय पे वो आइलैंड पानी में जो है सबमर्ज नहीं रहेगा, तो तुम वहाँ चले जाओ, ठीक है। और तुम वहाँ जाके वेट करो, खाने पीने जब जब तक ये चल रहा है ये खाना, बाकी फ़िश भी खा सकते हो जो है तुम हंट करके, और साथ ही के साथ में वहाँ बैठे रहो। वहाँ पे जो है तुम्हें थोड़े दिनों के अंदर कोई कोरियन फिशिंग बोट्स दिख सकती हैं, कोरियंस वहाँ पे मछली पकड़ने आते रहते हैं, वहाँ पानी बहुत गहरा है, तो तुम कोरियन फिशिंग बोट से मदद मांगना, वो तुम्हारी मदद कर देंगे और फिर तुम अमेरिका चले जाना। वो उसको पूरा प्लान बता देते हैं और उसको बोट में बैठा के जो है भेज देते हैं। वो उन्हें थैंक यू करता है और वो उसको कहता है कि थैंक यू, आप दूसरी बार मेरी जान बचा रहे हो, और बोट लेके वो चला जाता है। वो उसको जाने से पहले ये भी कहते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो मुझे सिग्नल कर देना जो है।
ओके, अब उसको वो दो इंस्ट्रक्शन और देते हैं। वो कहते हैं अगर तुम वहाँ आइलैंड पे पहुंच गए और वहाँ बहुत दिन तक कोई कोरियन बोट्स नहीं है और तुम्हारा खाना खत्म हो गया तो मुझे जैसे ही सूरज ढलेगा वैसे ही वहाँ से दो फ्लैश लाइट जो है मेरे घर की तरफ जो है ब्लिंक करना, उससे मुझे पता चल जाएगा तुम्हें मदद चाहिए। बाकी किसी समय फ्लैश लाइट मत जलाना रात को, जिससे तुम पकड़े जा सकते हो। बिल्कुल जैसे ही सूरज ढलता है वैसे ही। अगर तुम वहाँ पे हो, ठीक हो, बिल्कुल खाने वाने की ज़रूरत नहीं है, तो एक बार जो है मुझे बता देना। और खाना का तुम ये भी कर सकते हो कि तुम फ़िश हंट करके खा सकते हो, फ्रेश फिश वहाँ पे जो है पानी में से निकाल के, ठीक है। वो कहता है ओके जी ठीक है। उसको बिठाते हैं बोट में और उसे भेज देते हैं और वो जो है वेट करते हैं, तब उन्हें कोई सिग्नल नहीं दिखता है। बस जाते हुए जो है उस बच्चे ने एक आध बारी लाइट जलाई थी, फिर वो वहाँ पहुँच गया होगा आइलैंड पे आराम से। अब हमें जो है सीधा बताया जाता है कि जनरल से बातें कर रहे हैं डॉक्टर सदाओ। तो डॉक्टर सदाओ पता नहीं कैसे फिर से जनरल के घर पहुंच गए, यानी कि वो, वो तो आइलैंड सेफली पहुंच गया टॉम, ठीक है। अब वो जनरल को पूरी बात बता देते कि ऐसे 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 मैंने उसे भगा दिया। तो जो है जनरल कहते हैं अरे हाँ मैं तो भूल ही गया था असैसिन्स को भेजने के लिए, बट जो है फिर डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि सब ठीक रहेगा ना, मेरे को तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो जनरल कहते हैं नहीं नहीं तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, मैं हूँ तुम्हारे लिए और मुझे पता है कि तुम बहुत पेट्रियाटिक इंसान हो, ऐसा नहीं है कि तुमने अपने देश के साथ कुछ द्रोह करा है या तुमने किसी को धोखा दिया, नहीं, वो तुमने जो है जो भी करा है वो मजबूरी में करा है, आई अंडरस्टैंड इट, चिंता मत करो, मैं तो इनफैक्ट तुम्हें रिवॉर्ड करूँगा। अब जनरल क्यों इतना ज़्यादा जो है डॉक्टर सदाओ को कुछ नहीं कह रहा था, क्योंकि भाई जनरल खुद इतने सेल्फिश थे, उन्हें पता था कि उनकी तबीयत खराब होगी तो सिर्फ जो है डॉक्टर सदाओ ही उन्हें ट्रीट कर सकते हैं। तो finally doctor Sadao was out from any kind of danger. उन्होंने जनरल को भी सब बता दिया, जनरल तो उनके हाथ में था, तुम समझ लो, जनरल जो जो भी वो कहेंगे जनरल कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि जनरल को किसी पे भरोसा ही नहीं है डॉक्टर सदाओ के अलावा, ठीक है। अब जो है सारे उनके घर के सर्वेंट्स भी वापस आ जाते हैं and everything was fine. But वो जो है रोज़ रात को बाहर जाके खड़े होते हैं, जिससे वो वेट करते हैं कि कहीं उसको आइलैंड पे से ज़रूरत ना हो, बट कभी कोई फ्लैश लाइट आई नहीं, मतलब वो सेफली पहुंच गया होगा अमेरिका। और at the end of the chapter वो ये सोचते हैं कि भाई मैं इतना डिफरेंट क्यों हूँ। वो सब अमेरिका में वो जितने लोगों से मिले थे उन सब के बारे में सोचते हैं कि भाई मैं अमेरिका में इससे मिला था, मैं अमेरिका में इससे मिला था, इतने सारे लोगों से जो है उनको उनकी शक्लें याद आती है, अपने प्रोफेसर की, उनकी वाइफ की, अपने जिस घर लेडी के घर में वो रहते थे उसकी याद आती है कि वैसे तो वो बदतमीज़ थी बट हाँ मेरी तबीयत ख़राब थी तो उसने मेरी केयर करी थी। और हैना के बारे में सोचते हैं जो उन्हें वहाँ पे मिली थी, तो वो सोचते हैं यार मेरे में ऐसा क्या डिफरेंट है, वो जो है हमारे डॉक्टर सदाओ, कि मैं क्यों उस बच्चे को ऐसे मार नहीं पाया और मैंने उसको जो है भगाने में भी हेल्प कर दी। कहीं ना कहीं at the end of the lesson वो भी ये सोचते हैं कि वो क्यों थोड़े डिफरेंट है। Strange he thought, I wonder why I could not kill him. तो कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि कहीं ये रीज़न तो नहीं है कि मैं भी अमेरिका रह के आया हूँ इस वजह से, बट नहीं ये रीज़न नहीं है, because he was good at heart, एक इंसानियत के नाते उन्होंने उस, वो सिर्फ सत्रह साल का था, पता है उन्हें पता चल गया था, तो इसलिए वो उसको जाने देते हैं। तो विद दिस ये चैप्टर आपका फुल ऑन कंप्लीट होता है। बहुत लेंदी चैप्टर है, बट अभी देखा कितनी जल्दी हमने कंप्लीट कर दिया और कितनी इमोशनल और इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो जो भी बातें आपको जानने की जरूरत है, एवरीथिंग इज कंप्लीटेड। अब हम पढ़ेंगे अपना अगला चैप्टर जिसका नाम है On the Face of It. इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे बेस क्वेश्चन सीरीज में, तो टेंशन मत लो। बेस क्वेश्चन सीरीज इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है जिससे हम क्वेश्चंस करेंगे और इस चैप्टर में से तो भर भर के क्वेश्चन आते हैं। तो चलो पढ़ते हैं अगला chapter On the Face of It.
तो अब पढ़ते हैं अपनी class 12 english का एक इकलौता प्ले जिसका नाम है On the Face of It. तो ये एक ही चैप्टर है आपके एंटायर सिलेबस का जो एक प्ले के फॉर्मेट में है और बच्चे जो है कई बार इसको थोड़ा डिफिकल्ट या लेंदी मानते हैं। आज के बाद ये चैप्टर तुम्हारे दिल के बहुत करीब पहुंच जाएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ना इमोशनल है ये। तो चलो पढ़ते हैं इसको, एक एक डायलॉग ना ऐसे लर्न हो जाएगा तुम्हारे को कि तुम जो है हमेशा याद रखोगे इस प्ले को, आज जैसे मैं आपको ये पढ़ाने वाली हूँ। तो ये जो प्ले है एक बच्चे की कहानी है जिसका नाम है डेरी। रियल नेम इसका डेरेक है, ये इसको सब प्यार से डेरी बोला। एक अनहोनी होती है इस बच्चे के साथ में।
है एक
इसका जो फेस का आधा साइड है वो ना एसिड से बर्न हो जाता है डेरी का, जैसे तुम इस फोटो में देख सकते हो, आपको दिख रहा होगा। तो ये बच्चे का ना एसिड से थोड़ा आधा फेस जो है बर्न हो जाता है और उसके बाद से गाइस इसके आसपास के जो लोग हैं कभी इसको इसकी नॉर्मल लाइफ कंटिन्यू नहीं करने देते, चाहे इसकी फैमिली वाले हों, चाहे कभी ये दुनिया में बाहर निकले, हर कोई इसको ऐसा फील कराता है जैसे इसकी तो दुनिया ही ख़त्म हो गई है, मतलब कि कुछ और बचा ही नहीं है, अब ये कुछ कर ही नहीं सकता अपनी लाइफ के अंदर। इसे बहुत डिमोटिवेट करते हैं सब लोग। और आज ये बच्चा इस स्टेट में पहुंच चुका है कि इसे लोगों से नफरत हो चुकी है। ये वहाँ नहीं जाएगा जहाँ लोग हैं कि लोग इसके चेहरे को देखेंगे और कुछ सोचेंगे, इसको घूरेंगे। तो ये हमेशा अकेला रहना इसने शुरू कर दिया है। और ऐसे ही एक दिन अकेला ये घूम रहा होता है तो इसे एक गार्डन सा दिखता है, बड़ा सुंदर सा गार्डन होता है और खाली सा घर होता है पीछे। तो ये उस गार्डन में दीवार फांद के जो है, जो है दीवार कूद के पहुंच जाता है और देख रहा होता है गार्डन को, है तो बच्चा ही ना, सुंदर लग रहा था गार्डन। तो ये वहाँ जब गार्डन में पहुंचता है तो इसे लगता है कोई नहीं होगा इसलिए चला गया, वरना लोगों से भागता है ये कि कोई मुझे देखेगा फिर तो इसे बुरा फील होता है, लोग इसे घूरते हैं यूं, तो ये चला गया उस गार्डन में। अब जैसे ही उस गार्डन में जाता है तो इसको एक आवाज़ आती है, एक अंकल कहते हैं बेटा ध्यान से नीचे एप्पल्स पड़े हैं, कहीं तुम गिर मत जाना। तो ये डर जाता है भैया कौन है। तो वो अंकल कौन थे, वो अंकल उस गार्डन के और उस घर के ओनर थे, उनका नाम है मिस्टर लैम। ये रहे वो अंकल। अब ये अंकल की भी एक टिन की लेग है, इनका भी ये लंगड़े है, इनका पैर जो है एक नकली है, टिन का बना हुआ है। बट ये जो है इन्होंने अपनी ये जो इनके साथ जो है जो इनका पैर जो है जब ये लंगड़े हुए, इन्होंने इस चीज़ का अपनी लाइफ पे जो है एक पॉज-, कोई ऐसा इफेक्ट नहीं पड़ने दिया। ये बहुत अपनी लाइफ को अभी भी नॉर्मली जी रहे हैं, इन्होंने ये नहीं सोचा कि मेरी लाइफ एंड हो गई, ठीक है। बट ये जो डेरी है इसको आसपास के लोग ऐसा फील कराते हैं दैट इसकी तो लाइफ में कुछ अब बचा ही नहीं है। तो आज जब डेरी इनसे मिलेगा मिस्टर लैम्ब से तो इसका पॉइंट ऑफ व्यू जो है ना अपनी लाइफ का बिल्कुल बदल जाएगा। मिस्टर लैम्ब इसे इतना मोटिवेट करेंगे कि ये बच्चा बिल्कुल बदलने वाला है। तो चलो पढ़ते हैं मिस्टर लैम्ब ने ऐसा क्या जादू करा था कि हमारा डेरी जो है कॉन्फिडेंट बच्चा बन जाता है। तो चलो पढ़ते हैं, ठीक है। अब मैं एक एक जो है मैंने यहाँ पे प्ले में आपके डायलॉग्स लिख दिए हैं, कुछ एनसीईआरटी के लिखे हैं, कुछ थोड़े ईजी लैंग्वेज में करके ये सारे नोट्स बाद में अपलोड कर दूंगी मैं कम्युनिटी पे और इंस्टा पे,
एक बार इससे रीड कर लेना, वैसे ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ऐसे पढ़ा दूंगी, ठीक है, बस क्वेश्चन आंसर देखना। तो चलो शुरू करते हैं। तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है, डेरी वहाँ घूम रहा है गार्डन में, तो गार्डन में आवाज़ आती है माइंड द एप्पल्स। डेरी डर जाता है, अरे अरे कौन है कौन है कौन है। तो मिस्टर लैम कहते हैं अरे बेटा डरो मत, ध्यान से, नीचे एप्पल पड़े हैं तुम गिर सकते हो। तो वो उसको ऐसे कहते हैं। तो डेरी कहता है अरे मुझे तो लगा ये घर खाली है, मुझे लगा ये घर खाली है, मैं तो इसलिए आ गया था। तो मिस्टर लैम कहते हैं अरे बेटा डरो मत, क्या डरने की क्या बात है, गार्डन है, मैं हूँ और क्या है, तुम डर क्यों रहे हो इतना। तो डेरी कहता है अरे मुझे लगा कि ये ना घर खाली है इसलिए मैं यहाँ पर आ गया था। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ हाँ घर तो खाली है, मैं बाहर गार्डन में बैठा हूँ तो घर तो मेरा खाली ही है। वो कहते हैं नहीं नहीं मैं ऐसे ही आ गया था, मैं अब जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। तो ये डर गया कि भाई इसका ओनर यहाँ बैठा है मुझे डांटेगा, तो वो जा रहा होता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं अरे बेटा मत जाओ, मेरी वजह से मत जाओ कि मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं तो हमेशा अपने गार्डन के गेट खुले रखता हूँ, सब लोग गेट से अंदर आते घूमते फिरते हैं, तुम ही दीवार कूद कर आए हो पीछे से। तो वो कहता है, डैडी को गुस्सा आता है, अच्छा आप मेरे पर नज़र रख रहे थे, आप मुझे देख रहे थे। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ मैंने तुम्हारे को देखा। तो डैडी कहता है मैं कोई चोरी वोरी करने नहीं आया हूँ यहाँ पे। वो कहते हैं अरे तुम क्यों चोरी करोगे, छोटे बच्चे चोरी करते हैं। तो डैडी कहता है बस मेरा ना इस गार्डन को देखने का मन कर रहा था इसलिए मैं यहाँ आ गया। तो मिस्टर लैम कहता है हाँ तो अच्छी बात है ना, आ गए तो देखो आप घूमो गार्डन में मज़े से। तो डैडी कहता है आप तो मुझे जानते भी नहीं हो, तो मुझे जानते थोड़ी हो, मतलब उसे लग रहा है यार ये अंकल अच्छे से बात क्यों कर रहे हैं, ये तो मुझे जानते तक नहीं है। तो वो कहते हैं जानना मतलब क्या हो गया, तुम जो बच्चे हो एक तेरह साल के और क्या। तो डैडी कहते हैं नहीं मैं फोर्टीन का हूँ। अच्छा चलो अंकल अब मैं जा रहा हूँ। तो डैडी जा रहा होता है। डैडी क्यों जा रहा है, क्योंकि डैडी लोगों का सामना नहीं करना चाहता था, उसे लगता था उसको देखेंगे, उसके फेस को देखेंगे तो कुछ से जो है क्या सोचेंगे उसके बारे में ये वो, तो वो लोगों को भागता था लोगों से। बट मिस्टर लैम एक बड़े ही अलग से इंसान है, तो वो कहते हैं बेटा क्यों डर रहे हो, मैं ही तो हूँ और गार्डन ही तो है, आए हो तो घूम लो, अपनी मर्जी से ही तो आए थे। तो डैडी कहता है मैं नहीं डरता किसी से, लोग डरते हैं मेरे से। जब उन्होंने कहा ना डरो मत बेटा, तो वो कहता है मैं नहीं डरता किसी से, लोग मेरे से डरते हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों डरते हैं लोग तुम्हारे से? वो कहता है सब डरते हैं मेरे से, सब देखता हूँ मैं। अब जैसे ही मिस्टर लैम का पता नहीं क्या ऐसा इफेक्ट है कि डैडी अपने मन की सारी बातें नहीं बताएगा। कहता है मैं नहीं डरता किसी से, लोग डरते हैं मेरे से, जब मैं किसी के सामने जाता हूँ मुझे दिखता है, मुझे दिखता है वो क्या देखते हैं। तो वो मिस्टर लैम पूछते हैं क्या देखते हैं, वो कहता है मेरे को देखते हैं वो, मुझे सब पता है वो मेरे बारे में क्या सोचते हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्या सोचते हैं, क्या बोल रहे हो बेटा, क्या देखते हैं लोग तुम्हारे को, क्या सोचते हैं। कह रहा हाँ लोग जब मुझे देखते हैं ना तो वो ये सोचते हैं हाय बेचारा बच्चा, इसका तो फेस जल गया, अब क्या ही करेगा ये। और पता है वो मेरे को देख के डर जाते हैं और कभी मेरे को घूरते हैं तो कभी मेरे से नज़रें मोड़ लेते हैं, इसलिए तो उसको वो अपने फेस को लेकर बहुत कॉन्शियस रहता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं नहीं ऐसा थोड़ी कुछ है। तो फिर वो कहता है हाँ ऐसा ही है, सब मुझे ऐसे ही देखते हैं। तो अब मिस्टर लैम टॉपिक चेंज कर देते हैं। मिस्टर लैम कहते हैं वो देखो वहाँ पे ना वो पेड़ है ना, उस पर क्रैब एप्पल्स लगे। अब क्रैब एप्पल्स क्या होते हैं, ये एप्पल्स ना कुछ ऐसे गोल्डनिश से कलर के होते हैं और इनसे जेली वेली बनती है और जैम वैम बनती है। तो वो कहते हैं अभी इनको तोड़ूंगा, थोड़ी देर बाद सीढ़ी लाऊंगा, वहाँ चढ़ के एप्पल तोड़ के जैम बनाऊंगा। अब डैरी भाई साहब को आता है तगड़ा वाला गुस्सा, ये कहता है अच्छा अंकल अब टॉपिक क्यों चेंज कर रहे हो, तुम्हें भी मेरे से डर लग रहा है ना इसलिए टॉपिक चेंज कर रहे हो तुम। तो वो लैम कहते हैं ठीक है भाई तुम बता ही दो अपने मन की बात, जब इतना तुम्हें लग रहा है कि मैं तुम्हारे फेस पे बात करूं, तो ठीक है बेटा बताओ क्या हुआ था। तो डेरी कहता है मुझे लोगों से नफरत है, नफरत। तो अब अपने आप पता नहीं इसे क्या हुआ है, ये मिस्टर लैम को अपने मन की सारी बातें बताया जा रहा है। तो वो लैम पूछते हैं उसे क्या तुम्हारा फेस जल गया था, आग में जल गया था? कहता है नहीं, मेरा फेस एसिड से जला था, एसिड गिर गया था मेरे फेस पे, उसने मेरे फेस को तो खा ही लिया, मुझे पूरा खा चुका है वो, वो एसिड ने मेरी पूरी ज़िंदगी ख़त्म कर दी। तो वो मतलब इतना परेशान है बच्चा कि उसे लग रहा है दैट उसकी तो लाइफ ही ख़त्म हो चुकी है। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं ऐसा थोड़ी है, कुछ नहीं हुआ। तो वो कहता है आपको क्या इंटरेस्ट नहीं है आपको, मैं जो आपको बता रहा हूँ। तो उसे लग रहा है वो अंदर से डेरी चाह रहा है कि मिस्टर लैम उससे पूछे कि बेटा क्या हुआ, एक्सीडेंट कैसे हुआ। बट मिस्टर लैम को वो एक नॉर्मल बच्चा लग रहा है, वो उसमें वो नहीं देख रहे हैं कि भाई उसका फेस जला हुआ है, वो उसको एक नॉर्मल बच्चे की तरह ट्रीट कर रहे हैं। बट डेरी उसको तो आदत है कि लोग उससे ये सब पूछते हैं, तो वो पूछ रहा है उनसे कि आपको मेरे में इंटरेस्ट नहीं है क्या? तो मिस्टर लैम कहते हैं मुझे तो दुनिया में बेटा हर चीज़ में इंटरेस्ट है, चाहे वो इंसान हो पेड़ पौधे हो, मुझे तो हर चीज़ में इंटरेस्ट है। वो देखो वहाँ पे तुम्हें क्या दिख रहा है। तो डेरी कहता है रबिश, ऐसी नहीं कुछ नहीं, कूड़ा है और क्या है। तो वो कहते हैं रबिश क्यों, रबिश क्यों है, ध्यान से देखो बताओ क्या है। तो वो कहता है ग्रास है, वीड है, वीड, वीड मतलब यहाँ पे है वो जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं ना जो इधर उधर उग जाते हैं, जैसे ग्रास होती है, फ्लावर होते हैं, उसका तो लोग रखते हैं, बट कुछ जंगली पौधे जो उग जाते हैं उन्हें वीड लिखा है। तो वो डेरी कहता है वीड है, ग्रास है, ऐसा है और क्या है यहाँ पे। तो वो कहते हैं देखो लोग इन अनवांटेड प्लांट्स को, इन जंगली पौधों को लोग तो वीड कहते हैं इनको, बट मैं उसको वीड गार्डन कहता हूँ। हमें, हम, हम ऐसे क्यों करते हैं कि कोई को तो हम सुंदर फूल कह रहे हैं, ये सनफ्लावर है, ये रोज़ है, और एक ग्रीन ग्रीन प्लांट्स को हम कह रहे हैं कि भैया ये तो जंगली है, ये तो जो है किसी भी यूज़ के नहीं है। मेरे लिए हर चीज़ इक्वल है लाइफ में, मेरे लिए वो वीड गार्डन है, ये मेरा फ्लावर गार्डन है, मैं तो हर चीज़ को ब्यूटीफुल मानता हूँ। सब हमारे देखने का नज़रिया होता है, इट्स ऑल लाइफ। तो डेरी कहते हैं और जो है हम सब एक जैसे होते हैं, तुम और मैं भी बिल्कुल सेम सेम है, कुछ डिफरेंट नहीं होता है इस दुनिया में। तो जब डेरी को जो है मिस्टर लैम कहते हैं कि दुनिया में सब सेम है, और तो डेरी कहते हैं नहीं अंकल हम दोनों सेम सेम थोड़ी है, हम तो बिल्कुल अलग है। वो कहते हैं नहीं बेटा हम सेम है, बस डिफरेंस यही तो है, तुम यहाँ खड़े हो अभी मैं बैठा हुआ हूँ बेंच पे, तुम्हारा फेस जला हुआ है तो मेरी टिन की लगे, क्या डिफरेंट है हमारे में, तुम मैं बूढ़ा हो गया, तुम जवान हो, और क्या है, तुम बच्चे हो अभी, कोई डिफरेंस थोड़ी है, इट्स ऑल लाइफ। तो वो कहता है नहीं अच्छा आपके भी टिन की लेग है, मतलब आप लंगड़े हो। तो वो उससे ऐसे पूछता है, कहते हैं हाँ हाँ मेरे, वो पूछता है कैसे आपकी लेग कैसे चली गई, तो वो बताते हैं वॉर था एक, उसमें मेरी लेग टूट गई थी, उड़ गई थी, अब मेरी ये टिन की लेग है, और इसीलिए तो मुझे ये कॉलोनी के बच्चे सारे लेमी लैम बुलाते, तुम्हें नहीं पता लेमी लैम मतलब लंगड़ा लैम, उनको भी बच्चे चिढ़ाते हैं, बट वो मैच्योर हैं, उन्होंने दुनिया देखी है, तो वो उनको बुरा नहीं मानते हैं। वहीं वो डेरी बच्चा अकेला है बिल्कुल, फैमिली वाले भी सपोर्ट नहीं करते, तो वो लोगों की बातों को दिल पे ले रहा है। और by the end of the chapter तुम देखोगे ये जो है अब लोगों की बातों को दिल पे नहीं लेगा, कॉन्फिडेंट होकर सबको जवाब देने वाला है, ठीक है। बट डेरी कहता है यार आप कम से कम इस लेग को ढक तो सकते हो ना पैंट्स पहन के, किसी को दिखेगा नहीं कि आप लंगड़े हो, और फिर कोई आपको चिढ़ाएगा नहीं, फिर कोई आपको घूरेगा नहीं, ठीक है। तो वो लैम कहते हैं और भी बहुत चीज़ें हैं इस दुनिया में घूरने के लिए, लोगों को किसी और चीज़ को घूर लेंगे, कह रहा हाँ जैसे मेरा फेस मेरे को देखते हैं लोग, वो कह रहे नहीं नहीं बहुत चीज़ें हैं, जैसे ये तो गार्डन है, इतनी ब्यूटीफुल वर्ल्ड है, इसको देखेंगे लोग, तुम्हें क्यों देखेंगे।
ये कहते हैं दीज आर जस्ट थिंग्स, ये तो सिर्फ चीज़ें हैं, लोग तो मुझे देखने में इंटरेस्टेड रहते हैं। तो लैम कहते हैं उसको it's all relative, beauty and beast, यानी कि यहाँ वो उसको समझाना चाह रहे हैं बेटा कि सबके ना इंसान के आंखों पे डिपेंड करता है जो कोई क्या देखना चाहता है। जैसे वो उसको वो कहानी का रिलेशन बता रहे हैं जो वो डिज्नी की एक आपने मूवी में भी देखा होगा ब्यूटी एंड द बीस्ट, जहाँ पे एक जो लड़की होती है वो एक बीस्ट भी होता है उससे भी प्यार करने लगती है एंड जो है जब वो उसे किस करती है तो वो एक प्रिंस बन जाता है, ठीक है। तो वो उसको कहना चाह रहे हैं कि वो उस लड़की को उसका जो है अंदर का मन दिखता है जब बीस्ट का, तो वो उससे भी प्यार करने लगती है। तो फेस जो फिजिकल फीचर्स है उससे कुछ मैटर नहीं करता, आपका दिल कैसा है वो मैटर करता है। वो डेरी को ये समझाना चाह रहे हैं, बट डेरी कहता है हाँ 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 मुझे सब पता है, आप मुझे अब ये मत बताना वो ब्यूटी एंड द बीस्ट और वो जो लेक्चर्स लोग मुझे देते हैं handsome is as handsome does, यानी कि फेस से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, सब कुछ आपके दिल और आपकी पर्सनैलिटी पे करता है, सब लोग मुझे ये लेक्चर देते हैं, बट मैं कोई उस बीस्ट की तरह बदल थोड़ी जाऊँगा, मुझे कौन किस करेगा, और अगर कर भी दी किसी ने तो मैं कोई नॉर्मल थोड़ी बन जाऊँगा, मैं तो बूढ़ा होने तक मेरा फेस ऐसे ही जला हुआ रहेगा। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुम जो है प्रिंस की तरह जो है तुम्हारा फेस ठीक हो जाएगा, बट मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम अपनी लाइफ को अच्छे से जियो, वो उसे ऐसे कहते हैं। और जो है वो कहता है कि मुझे कौन किस करेगा, मेरे को तो कोई लड़की कभी किस भी नहीं करेगी, मेरी मम्मी भी जब मुझे किस करती है तो मेरे दूसरे साइड पे चेहरे पे करती है और वो भी उन्हें करना पड़ता है बिकॉज वो मेरी मम्मी है, वो वो भी अंदर से जो है मुझे करना नहीं चाहती, बस इसलिए करती है मेरे को प्यार दिखाने के लिए कि मैं हाँ मैं उनका प्यारा बेटा हूँ, ठीक है, बट मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, हाँ मैं रह लूँगा पूरी ज़िंदगी अकेली, वो ऐसे बोलता है मिस्टर लैम को। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों, तुम नहीं चाहते तुम्हारी कभी कोई गर्लफ्रेंड हो, तुम नहीं चाहते सुंदर सुंदर लड़कियाँ हो तुम्हारी फ्रेंड्स, कोई तुम्हें जो है कभी किस करे, तुम्हारी भी शादी, तुम ये सब नहीं चाहते क्या? वो कहते हैं कौन चाहेगा, कौन चाहेगा मेरे से शादी करना, मेरा तो हाफ फेस बंट है। तो वो कहते हैं तो क्या हो गया, दुनिया में तो बहुत लोगों का फेस पूरा है, क्या पता कभी कुछ ऐसा हो जाए। तो वो उसको ऐसा फील नहीं करा ले कि कभी उसकी लाइफ में जो है कुछ नॉर्मल। वो कहते हैं देखो हु वुड लेट मी, कौन मुझे अपने फ्रेंड बनने देगा, कौन मुझे जो है अलाउ करेगा, ठीक है। वो कहते हैं क्या पता बेटा, दुनिया में कभी भी कुछ भी हो सकता है, तुम्हें कभी भी प्यार हो सकता है। मतलब उसे समझा रहे हैं कि तुम्हारा फेस जला हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि कभी तुम्हें प्यार नहीं होगा या कभी तुम्हारी लाइफ में फ्रेंड्स नहीं बनेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। बट उस बच्चे का माइंडसेट यही बन चुका है, कह रहा नहीं मैं हमेशा ऐसे ही दिखूंगा, हमेशा मेरा आधा फेस जला हुआ रहेगा, कभी मेरा कोई दोस्त नहीं बनेगा। वो इतना परेशान होता है। तो वो कह रहे ठीक है तुम ऐसे ही सोचते रहो, बट दुनिया ऐसी नहीं है, दुनिया बहुत अच्छी है, दुनिया बहुत अलग है। जब वो उसको ऐसे समझाते हैं तो डेरी को आता है गुस्सा, कह रहे हाँ आप यहाँ गार्डन में बैठे रहो, अपने ये देखते रहो पेड़ पौधे, आपको लग रहा है ये दुनिया, ये दुनिया नहीं है, बाहर दुनिया बहुत गंदी है, मैं सब देख के आया हूँ बाहर। तो उसे लग रहा है कि मिस्टर लैम यहाँ गार्डन में रहते तो उन्हें लगता है कि बाहर के लोग बहुत अच्छे हैं, बट डेरी ने रियलिटी में लोगों को बाहर देखा है कि वो कैसी कैसी बातें करते हैं। अब वो एकदम से उसका पॉइंट बदल जाता है, कहता है आपके ये पैरों में दर्द होता है, जो ये है तो बच्चा ही ना, आपके पैरों में दर्द होता है, ये जो आपको जो है ये यहाँ पे चोट लगी हुई है। वो कह रहे हैं नहीं नहीं टिन में थोड़ी दर्द होता है, बट जब बारिश आती है ना, जब ऐसा वेदर होता है, सर्दी हो बारिश हो, तब थोड़ा बहुत दर्द होता है, तो फिर ऐसा ही होता है, वरना नहीं होता है मेरे को। तो वो कहते हैं हाँ अब ऐसे ही लोग कहते हैं कि देखो वो लोगों को जो इतना कह रहा है हाँ मुझे लोग ऐसे समझाते हैं, उन लोगों को देखो जो इतने दर्द में होते कभी कंप्लेंट नहीं करते, तुम तो शुक्र मनाओ कि कम से कम तुम्हारे पे दोनों हाथ हैं, आँखें हैं, दोनों पैर हैं, तुम चल फिर सकते हो, उन लोगों को देखो जिन पे ये सब भी नहीं होता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ तो वो सही तो कह रहे हैं, और मैंने वैसे ऐसा नहीं कहा, बट वो सही तो कह रहे हैं कि तुम पॉजिटिव चीज़ों पे देखो what you all are having. तो डेरी कहता है हाँ मुझे सब ऐसी ही जो है एग्जाम्पल देते रहते हैं कि कम से कम तुम व्हील चेयर पे तो नहीं रह रहे हो ना, कम से कम तुम पागल तो नहीं हो ना। तो मिस्टर लैम कह रहे हैं हाँ तो सही तो कह रहे हैं, अपनी लाइफ को अच्छे से जियो तुम। तो वो जो है डेरी जो है अब उनको कहता है बट जो भी है मैं फिर भी मेरा फेस तो कभी नहीं बदलेगा ना। तो डेरी बहुत परेशान हो जाता है। अब डेरी उनको एक बात बताता है, आपको हैरानी हो जाएगी। कहता है आप पता है एक दिन मेरे साथ क्या हुआ था, एक बार मैं जो है बस स्टैंड से जा रहा था तो वहाँ पे दो औरतें थी और मेरे को देख के बातें करने लग गई और कहने लग गई कि देखो ये तो कैसा सा फेस है इस बच्चे का, ऐसे बात कर रही थी आपस में और कहती है ये तो ऐसा फेस है सिर्फ इसकी मदर ही कभी उससे प्यार कर सकती है, बाकी कौन ही इससे कभी प्यार करेगा। तो वो दो आंटी ऐसे बात कर रही थी और डेरी ने बाई चांस वो बातें सुन ली और तब से उसको और डिमोटिवेशन हो गया और वो और बुरा फील करता है कि कैसे उसके बारे में वो दो आंटियाँ बात कर रही थी, ठीक है। तो उन्होंने मिस्टर लैम ने जब ये बात सुनी तो वो कहा तुम, उन्होंने कह दिया तो मतलब तुमने मान लिया कि कोई तुम्हें प्यार नहीं करेगा कभी भी, उन्होंने कह दिया तो तुम मान जाओगे। कह रहा मुझे बहुत बुरा लगा अंकल जब उन्होंने ऐसा बोला और मैंने सुना था। तो वो कह रहे तुम यार वो उन्होंने अपने आपस में बोला था, तुम क्यों सुन रहे हो, तुम क्यों ध्यान दे रहे हो। कह रहा सिर्फ यही नहीं, मैंने और भी बहुत सारी बातें सुनी है जो लोग मेरे बारे में करते हैं, बताऊँ आपको। तो वो कह रहे ठीक है सुनते रहो और अपनी लाइफ ख़राब कर लो ये सब सोच के। वो कहते हैं नहीं और सुनी है मैंने, और भी बहुत बातें हैं इससे भी कड़वी कड़वी जो मैंने सुनी। तो मिस्टर लैम कहते हैं कान बंद कर लो अपने, मत सुनो, मत ध्यान दो उनके ऊपर, तुम डिफरेंट हो ठीक है, बट फिर भी तुम इनके ऊपर ध्यान मत दो। तो मिस डेरी को अब अच्छा लगता है, डेरी कहता है आप कितने अलग से हो, आप तो बहुत डिफरेंट हो, कैसे करते हो आप ऐसी बातें। तो डेरी मतलब कहीं ना कहीं उसे अच्छा लगा ये सुन के जो है मिस्टर लैम जब उसे सिखा रहे हैं ना कि so now keep your ear shut, मत सुनो उन लोगों की बातें जो तुम्हें डिमोटिवेट कर रहे हैं। तो वो कहता है I like to talk if you want, ठीक है मुझे तो अच्छा लग रहा है आपसे बात करके मिस्टर लैम, आप बड़ी अलग अलग सी बातें करते हो, ठीक है। अब जो है मिस्टर लैम कहते हैं कि देखो मैं तो अपनी लाइफ ऐसे ही जीता हूँ, मैं कभी चला जाता हूँ, वहाँ मधुमक्खियों को सुनता हूँ, ठीक है। लोग कहते हैं कि भाई मधुमक्खी जो है ना वो भिन बनाती हैं, मैं जब ध्यान से जाके सुनता हूँ तो मुझे तो लगता है गाना गा रही हैं। तो ये सब हमारे माइंडसेट पे डिपेंड करता है, तुम अपनी लाइफ को अच्छे से जियो, ठीक है, वो ऐसे कहता है। और फिर मिस्टर लैम उससे पूछता है अच्छा एक बात बताओ, अगर तुमने मुझे यहाँ बैठा हुआ ना देख लिया होता तो क्या तुम इस गार्डन में आते? तो वो कहता नहीं मैं नहीं आता, वो तो ट्रेसपासिंग होती ना कि मैं किसी की प्रॉपर्टी में आ रहा हूँ एकदम से ऐसे बिना परमिशन के। वो कह रहे नहीं बेटा ये रीज़न नहीं है, कुछ और रीज़न है जिसकी वजह से तुम अंदर ना आते, ठीक है। तो वो कहता है कि हाँ मैं इसलिए नहीं आता क्योंकि मुझे लोग पसंद नहीं है, इसलिए मैं आपको बैठा हुआ देख के तो मैं कभी अंदर नहीं आता, मुझे अच्छा नहीं लगता जब लोग मेरे को देख के डर जाते हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं तो मतलब क्या खुद को कमरे में बंद कर लोगे, लोग तुम्हें देख के डर जाते हैं तो मतलब तुम कहीं जाओगे ही नहीं, आओगे ही नहीं, तो क्या तुम ऐसा करोगे? तो ये तो बहुत गलत चीज़ है। पता है एक बार एक ऐसा वो इसे कहानी बताते हैं अब इसको डेरी को, वो कहते हैं एक आदमी ऐसा था उसे लगता था कि भाई मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा। उसे कभी लगता था कि कोई जर्म्स मेरे को अटैक कर देंगे, मैं मर जाऊंगा, कोई लड़की मेरे को छोड़ के चली जाएगी, मेरा दिल टूट जाएगा, मैं मर जाऊंगा, बाहर जाऊंगा तो एक्सीडेंट हो जाएगा, मैं मर जाऊंगा। इतना डरता था वो मरने से। तो उसने अपने आप को कमरे में लॉक कर लिया। जैसे तुम लोगों से भाग रहे हो, उस लड़के ने अपने आप को कमरे में लॉक कर लिया। कमरे में जाके अपने बेड पे बैठा, सर पे पेंटिंग गिरी और मर गया। तो जेरी ज़ोर ज़ोर से हंसने लग गया। तो जो है ये बातें सुन के, ठीक है, उनकी, तो वो जो है फिर कहते हैं देखो देखो तुम हंस रहे हो ना, तो वो खुश हो जाते हैं डेरी को हंसता हुआ देख के कि चलो तुम्हें इतना हंसना तो आता है, लाइफ है तुम्हारी, क्यों परेशान होते हो। वो खुश होते हैं उसको देख के। तो वो कहता है आप तो बड़ी अजीब गरीब बातें करते हो। कह रहा हाँ किसी किसी को अजीब लगती होंगी। फिर डेरी पूछता आप करते क्या हो सारा दिन, क्या करते रहते हो? तो वो कहते हैं मैं अपने गार्डन में बैठता हूँ, बुक पढ़ता हूँ, अभी तो तुम्हें मेरा घर खाली लग रहा है, वो बहुत किताबें हैं मेरे घर के अंदर, बिल्कुल फुल है। फिर वो पूछता है कि आपने अपने घर में पर्दे क्यों नहीं लगा रखे? तो वो कहते हैं कि मेरे को तो ऐसी सनलाइट आती हुई पसंद है, मुझे सब कुछ जो है खुला हुआ अच्छा लगता है, जैसे ये गार्डन है वैसे ही मुझे अपने घर को खुला हुआ अच्छा लगता है। कह रहा हाँ मेरे को भी अच्छा लग रहा है आपका घर, मैं भी ना कभी कभी बारिश की आवाज़ सुनता हूँ ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं look you are not lost, देखो लाइफ कोई ख़त्म थोड़ी हो गई है, तुम लाइफ को चाहो तो एंजॉय कर सकते हो। जैसे तुम्हें बारिश अच्छी लगती है वैसे ही अपने फेस पे ध्यान देना बंद करो और इस लाइफ को अपने एंजॉय करो, ठीक है। लोग तुम अच्छी अच्छी बातों को सुना करो। अब जय फिर से डेरी अपने उसी मोड में आ जाता है, कहता है पता है आपको नीचे ना मेरे घर वाले मेरे बारे में बात करते हैं कि क्या करेगा ये, हाय जब हम मर जाएंगे तो इसका क्या होगा, कौन इसका ध्यान कर रखेगा, इसके इस फेस के साथ ये क्या ही कर पाएगा। तो मिस्टर लैम को अब आता है गुस्सा, कह रहे अरे भाई कैसी बातें कर रहे हैं ये लोग, तुम्हारे दो हाथ हैं, दो पैर हैं, आंखें हैं, कान हैं, जीभ है, दिमाग है, तुम जो चाहे अपनी ज़िंदगी में कर सकते हो, जो चाहे वो चुन सकते हो, जैसा चाहो कर सकते हो, और लोगों से भी बहुत ज़्यादा बढ़िया तुम अपनी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हो, ऐसा क्यों सोचते हैं लोग। तो डेरी हैरान हो जाता है, कह रहा हाँ मैं कैसे कर सकता हूँ, मतलब डेरी को लग रहा है कि उसका हाफ फेस बर्नट है तो वो कुछ भी नहीं कर सकता क्योंकि उसके घर वाले, सोसाइटी वाले उसे ऐसा फील करा रहे हैं। यहाँ मिस्टर लैम कह रहे हैं ऐसा नहीं है, तुम लोगों से जो नॉर्मल लोग होते हैं ना उनसे भी कहीं बेहतर कर सकते हो अगर तुम खुद चाहो तो। तो वो कहता है कैसे कर सकते हो, तो उन्होंने कहा जैसे मैं कर रहा हूँ, जैसे मैं जी रहा हूँ वैसे तुम भी बढ़िया से जी सकते हो। तो अब डेरी पूछता है अच्छा एक बात बताओ आपके दोस्त हैं? तो वो कहते हैं हाँ मेरे तो कम से कम सौ दोस्त होंगे, ज़्यादा भी हो तो मुझे पता नहीं है। वो कहते हैं नहीं नहीं पर आप तो इतने बड़े घर में अकेले क्यों रहते हो फिर जब आपके दोस्त हैं? तो वो कह रहे हैं अरे फ्रेंड्स तो हर जगह होते हैं, हर कोई जो मुझे मिलता है वो मेरा दोस्त बन जाता है। तो डेरी कहता है पर मैं थोड़ी हूँ आपका फ्रेंड। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों क्यों नहीं हो तुम मेरे दोस्त? अच्छा तुम मेरे दोस्त हो तो क्यों नहीं हो? तो वो कहता है आपको तो मेरा नाम भी नहीं पता, तो इसलिए मैं आपका दोस्त कैसे बन गया, कुछ भी नहीं पता आपको मेरे बारे में। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्या दोस्त बनने के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है कि सब कुछ पता हो तभी इंसान दोस्त बन पाता है? कह रहा नहीं नहीं ऐसा तो नहीं है। तो मिस्टर लैम कहते हैं अच्छा ठीक है बता दो मेरे को अपना नाम, बन जाएंगे फिर हम दोस्त। तो कहते हैं मेरा नाम डेरी है। तो अब जाके मिस्टर लैम को नाम पता चला है इसका, उससे पहले इस बच्चे का नाम भी नहीं पता था, ऐसी बातें कर रहे थे। तो डेरी कहता है कि अच्छा मेरा नाम वैसे डेरेक है बट मुझे ना बहुत गंदा लगता है नाम डेरेक, तो मैं जो है डेरी बुलाते हैं सब मेरे को, और मैं आपका दोस्त हूँ, आपको नहीं बनाना मुझे दोस्त तो मत बनाना, मैं तो आपको बना चुका हूँ। तो अब इसे लग रहा है कि शायद मिस्टर लैम इसे दोस्त भी नहीं बनाएंगे, पर कहता है ठीक है आप मेरे दोस्त हो, अब आपको बनाना होगा मुझे तो बना लेना। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ क्यों नहीं बनाऊंगा, तुम मेरे दोस्त बन जाओगे। तो अब डेरी उन्हें कहता है, जब मिस्टर लैम कहते हैं हाँ तुम मेरे दोस्त हो, कहते हैं क्या पता मैं दोबारा कभी इस गार्डन में आऊँ भी ना, तो हम तब थोड़ी दोस्त रहेंगे अगर मैं कभी दोबारा इस गार्डन में नहीं आया। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों क्यों नहीं होंगे, तब भी हम दोस्त रहेंगे। कह रहा कैसे, हम रो, रोज़ लोगों से मिलते हैं, सड़क पे मैं इतने लोगों से मिलता हूँ, आप मिलते होगे, हर कोई जिससे मिलते हैं वो दोस्त थोड़ी बन जाता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं ना कि वो दुश्मन है। तो वो कहता है वो कुछ भी नहीं है। तो वो कहते हैं नहीं, पीपल कभी भी कुछ भी नहीं होते, अगर कोई मुझसे मिला है एक बारी तो मेरे लिए तो वो दोस्त ही होते हैं। तो अब डेरी उनको, अब जैसे वो इतने फ्रेंडली हो जाते हैं ना, डेरी मन की बातें बताता है, कहता है मेरे को ना लोगों से नफरत है, नफरत, मुझे लोग बिल्कुल पसंद नहीं है। तो यहाँ पे मिस्टर लैम कहते हैं अगर ऐसी बातें करोगे ना तो जितना तुम्हारे को हार्म, जितना तुम्हारे को दुख जो है ये एसिड ने पहुँचाया ना, कष्ट पहुँचाया, उससे ज़्यादा दुख तुम्हारे को होगा अगर तुम लोगों से नफरत करोगे। तो डेरी कुछ बोलने वाला होता है, वो इस में मिस्टर लैम कहते हैं देखो मेरी जो है लेग वो थी वो जो है वॉर में ख़राब हो गई, ठीक है, चली गई, ठीक है। तुम जो है अब अपने आप को अगर ये सब बातें सोचोगे तो अपने आप को अंदर से और खोखला करते जाओगे, खाली करते रहोगे और जला लोगे, तो ऐसी बातें मत सोचो। तो डेरी कहता है रुको मैं आपको बताता हूँ, जब मैं घर आया ना तो डेरी कहता है वो अंकल कहते हैं कि इसको वहीं छोड़ देते हॉस्पिटल में, जैसे लंगड़े लंगड़ों के साथ रहे, अंधे अंधों के साथ रहे, इस बच्चे को वहीं छोड़ देते जहाँ पर इसके जैसे दिखने वाले हो। तो मिस्टर लैम कहते हैं मतलब ये क्या बात हो गई, ये क्या मतलब कि ऐसे कोई तरीका ही ये तरीका है कोई? तो वो कहता है हाँ बट फिर भी ये जो है अच्छा ही होगा अगर मैं ऐसे बच्चों के साथ रह रहूँगा जिनका फेस बर्न्ट है, कम से कम कोई मुझे वहाँ पे घूरेगा तो नहीं। तो मिस्टर लैम कहते हैं अच्छा तो तुम भी अपनी थिंकिंग उन लोगों जैसी बना लो कि तुम्हारा फेस बर्न्ट है तो तुम बर्न्ट फेस वाले लोगों के साथ ही रहोगे, नॉर्मल लोगों के साथ नहीं रहोगे। नहीं बेटा ऐसा मत सोचो, पूरी दुनिया बहुत अलग होती है, ये सब मत सोचो, ऐसा सोच के तुम अपना नुकसान करो। वो उसको समझाते हैं। तो डेरी कहता है आप इतनी अच्छी बातें कैसे कर लेते हो, how do you make all that out, मतलब कि आप इतनी अच्छी बातें कैसे करते हो, क्योंकि आज तक उसे किसी ने ये नहीं कहा, आज तक लोग क्या कह रहे हैं कि इसको तो उन्हीं लोगों के साथ रख दो जिनका जो है फेस बर्न्ट होगा। तो और आज मिस्टर लैम उसे क्या कह रहे हैं कि इससे फेस बर्न्ट से तुम परेशान मत हो, तुम लोगों को हेट मत करो, तुम भी एक दिन नॉर्मल लाइफ जियोगे, तुम्हारे भी फ्रेंड्स बनेंगे, तो तुम चाहो तो बहुत बड़े आदमी भी बन सकते हो। तो वो उसको मोटिवेट करें तो बड़ा हैरान हो जाता है, कहते हैं आप इतनी अच्छी बातें कैसे करते हो। तो वो कहते हैं मैं बुक्स पढ़ता हूँ, वॉच करता हूँ, कुछ सोचता हूँ इसलिए। तो डेरी कहता है काश मेरा भी ना एक ऐसा ही गार्डन होता और मेरा घर होता जिसमें कोई कर्टेन होते। तो वो कह रहे थे ये गेट ओपन है, जब चाहो आ जाओ। बट डेरी कहता है ये मेरा थोड़ी है। तो वो कहते हैं अरे मेरा जो भी है ना वो सबका है, तो तुम जब चाहो इस गार्डन में आ सकते हो। तो डेरी कहता है मैं अभी आ जाऊँ कभी भी यहाँ पे, आप यहाँ होगे भी नहीं तब भी आ जाऊँ इस गार्डन में? वो कह रहे हैं हाँ कभी भी आ जाओ, कोई भी तुम्हें यहाँ रोकेगा नहीं, क्या पता यहाँ उस दिन तुम्हें कोई और लोग मिल जाए जो यहाँ गार्डन घूमने आए हुए हों। तो डेरी कहता है अरे अगर कोई और आएगा ना यहाँ पे और वो अगर मैं यहाँ आ गया फिर आपके गार्डन में तो वो मुझे देख के यहाँ से भाग जाएंगे, और फिर तो ये गलत होगा कि आपके दोस्त जो है ना बाकी वो मेरी वजह से मेरे को डर के जो है देख के भाग जाएंगे, उससे आपका ही नुकसान होगा कि आपके बाकी फ्रेंड्स मेरी वजह से यहाँ इस गार्डन से भाग जाएंगे। तो मिस्टर लैम कहते हैं ठीक है, भागते होंगे तो भागने देना, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है। तो वो कहते हैं नहीं आपको पड़ेगा, आपके फ्रेंड्स दूर हो जाएंगे। मिस्टर लैम कहते हैं ऐसा नहीं, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर मिस्टर लैम कहते हैं कि देखो बेटा, जब मैं बाहर निकलता हूँ ना तो कई बार कुछ बच्चे मेरे को चिढ़ाते हैं, लेमी लैम लेमी लैम, यानी कि लंगड़ा लैम, बट फिर भी वो शाम को मेरे पास आ जाते हैं गार्डन में, क्योंकि मैं टॉफ़ीज़ बनाता हूँ तो वो टॉफ़ीज़ खाने आ जाते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं अगर वो मुझे कभी चिढ़ा रहे हैं तो मेरे से नफ़रत करते हैं। तो तुम भी अगर कोई तुमसे देख के अगर डर गया या किसी ने तुम्हें घूरा तो ये मत सोचो कि वो तुमसे नफ़रत कर रहे हैं या उसको तुम खुद को हार्म करने दे रहे हो, उनके उस एटीट्यूड को। लिव योर लाइफ, वो उसको ये समझाते हैं, ठीक है। तो डेरी कहता है अच्छा ये वॉर में चली गई थी आपकी लेग, तो वो एकदम से कभी किसी पॉइंट पे पहुंच जाता कभी किसी पॉइंट पे। अच्छा वॉर में गई थी आपकी लेग, क्या कर रहे थे आप तब? वो कह रहे हैं हाँ हाँ। अब डेरी कहता है कि आप जो है अब आप तो लंगड़े हो, तो आप अभी मुझे कह रहे थे कि सीढ़ी लेके वहाँ जाओगे एप्पल तोड़ने के लिए, जैम बनाने के लिए, आप कैसे जाओगे? अगर बाई चांस ऐसा हो गया कि तुम जो है सीढ़ी लेके गए हो, गिर गए और मर गए तो क्या होगा, यहाँ तो कोई है भी नहीं तुम्हें बचाने वाला। तो वो कहते हैं अरे नहीं नहीं, अब इतने साल अके-, अकेले रह के मैंने बहुत सारी चीज़ें जो है इतने सालों से मैं सीख चुका हूँ, मैं अपने आप लैडर पे चढ़ जाऊँगा और बहुत सारे जो है एप्पल्स तोड़ लूँगा। अब ये डेरी जो ये बात करता है, इसे करनी नहीं चाहिए थी। ये कहता है if you fell and broke your neck you could lie on the grass and die if you were on your own. कि अरे आप अकेले अगर ये काम करोगे ना कि भाई सीढ़ी चढ़ रहे हो और ऐसे तोड़ रहे हो, गिर गए बाई चांस तो फिर गिर जाओगे, कौन आएगा बचाने आपको। तो मिस्टर लैम कहते हैं, अ, मैं कर लूँगा अपने आप। तो डेरी कहता है आप कह रहे थे मैं आपकी मदद कर दूं, मतलब ये चाह रहा है इनकी मदद करना एक तरीके से। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ चाहते हो तो मेरी मदद कर दो, हेल्प कर दो। तो डेरी कहता है हाँ मैं करना तो चाहता हूँ बट अब मुझे देर हो रही है, मुझे घर जाना है वरना मम्मी बहुत डांटेंगी मेरे को। वैसे तो मैं जो है इतना बड़ा हो गया हूँ बट फिर भी फोर्टीन ईयर्स का हूँ, बट फिर भी इन्हें चिंता रहती है कि मैं कहाँ हूँ कहाँ नहीं हूँ। तो ड-, मिस्टर लैम कहते हैं चिंता करने वाले तो चिंता करते ही रहते हैं, तो मैं रुकना है तो रुको, नहीं रुकना चाहते तो चले जाओ भैया। तो डेरी कहता है कि नहीं नहीं मैं तो रुकना तो चाहता हूँ बट वो मुझे डांटेंगी, पीपल फर्स्ट, मतलब वो कह रहा है मेरी मम्मी मुझे डांटेंगी। तो वो कहते हैं तो जाओ जाके उन्हें बताया आओ कि मैं इनकी हेल्प कर रहा हूँ यहाँ पे मिस्टर लैम की। वो कहते हैं बहुत दूर है मेरा घर, तीन माइल्स। तो वो कह रहे क्या हो गया, इतनी अच्छी शाम है, पैर तो है तुम्हारे पास, भाग के जाओ बता कर आ जाओ। कहना नहीं एक प्रॉब्लम और है, मम्मी मुझे यहाँ दोबारा नहीं आने देंगी, जैसे वो मुझे दोबारा यहाँ पे आने को अलाउ ही नहीं करेंगे, घर से बाहर नहीं निकलने देंगी। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं ऐसा नहीं है, एक बार तुम घर चले गए ना तो तुम खुद ही यहाँ दोबारा नहीं आओगे, क्योंकि तुम खुद उस वाले मोड में पहुंच जाओगे कि तुम्हें लोगों से डर लगता है एंड ऑल दैट, तुम खुद ही नहीं आओगे, मम्मी का बहाना मत बनाओ मेरे को।
तो डेरी कहता है
मैं तो आना चाहता हूँ, मेरी चॉइस होती ना, मेरे पे होता तो मैं तो आ जाता। तो मिस्टर लैम कहते हैं बेटा तुम जो चाहते हो तुम करो, मेरे को थोड़ी सब पता है, मैं तुम्हें थोड़ी कह सकता हूँ तुम क्या करो। तो यानी कि वो उसको उसका डिसीजन रखने दे रहे हैं, तो मैं घर जाके बता के आना, मेरी हेल्प करनी है तो करो, नहीं करनी तो मेरी हेल्प मत करो, ठीक है। अब वो उसको मतलब कि एक लेसन देना चाह रहे हैं, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का, कि अपने लाइफ के डिसीजन लेने वो खुद शुरू करे। वो ये नहीं कह रहे कि मेरे कहने पे अपने घर जाके बता के आओ, जो तुम्हारा खुद का मन है बेटा तुम वो करो, मैं तुम्हें क्या बता सकता हूँ।
तो डेरी कहता है वो लोग तो मुझे कहते हैं ना, मतलब घर वाले तो मुझे कहते हैं ये करो वो करो। तो वो कह रहे हैं अच्छा मतलब सबकी बातें माननी है तुमने, do you have to agree, क्या ज़रूरत है घर मान-, मानने की। तो कहता है मुझे नहीं पता, मैं तो चाहता हूँ कि मैं अपनी मर्जी करूँ, मेरा ये ऐसा गार्डन हो और मैं मज़े से रहूँ। तो वो कह रहे बेटा अपना रास्ता खुद बनाओ, खुद अपने लाइफ के डिसीजन लेने शुरू करो, यू कुड फाइंड आउट। वो कहता है कैसे कैसे ये सब मैं कैसे कर पाऊँगा। वो कह रहे रुको, वेट करो, वॉच करो, लिसन करो, मतलब कि इस दुनिया को समझो, अपने लाइफ को थोड़ा टाइम दो, सब सही हो जाएगा, ठीक है। चलो भाई मैं तो जा रहा हूँ अपनी बीस के पास, यानी कि मैं तो जा रहा हूँ वहाँ पे, अ, छत्ते के पास में जाके उनका गाना सुनूंगा और अपना काम करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो डेरी कहता है those other people who come here do they talk to you, क्या वो जो अब इसको क्या है, फिर पॉइंट बदल लिया डेरी ने, कहते हैं वो जो आप कहते हो कि इतने लोग आपके गार्डन में आते हैं वो आपसे बात करते हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ कुछ करते कुछ नहीं करते। तो डेरी कहते हैं मुझे कोई भरोसा नहीं हो रहा आप पे, आप झूठे हो, कोई दोस्त वोस्त नहीं है आपका, कोई आता नहीं है आपके पास में, आप अकेले यहाँ पे रहते हो इस गार्डन के अंदर बिल्कुल अकेले, कोई आपकी चिंता नहीं करता, आप तो अकेले यहीं पड़े रहते हो, ठीक है। तो मिस्टर लैम कहते हैं जो सोचना है सोचो तुम्हें, अब तुम्हें दोबारा यहाँ हेल्प कराने नहीं आ रहा ना तो तुम बहाने बना रहे हो, वो उसको ये कहते हैं। अब डेरी को क्या है, वो अब मिस्टर लैम को अपना गुस्से में, अब मिस्टर लैम पे गुस्सा निकाल रहे हो अपना कि कोई आपसे बात नहीं करता, आप तो सब बातें झूठी कर रहे हो, आपका तो कोई दोस्त भी नहीं है। कहता है अच्छा ठीक है आपके दोस्त है ना तो मुझे नाम बता दो अपने कुछ दोस्तों के, जो मुझे कहते हैं सौ दोस्त है आपके। तो वो कहते हैं नाम में क्या रखा है, टॉम हैरी, ऐसे ही तो होते हैं लोगों के नाम, भाई मैं तो जा रहा हूँ। मिस्टर लैम वहाँ से निकल पड़ते हैं। तो अब मिस्टर लैम को वो चिल्ला के कहता है कि आप पागल हो, आपके दोस्त नहीं है। तो मिस्टर लैम कहते हैं बेटा बहुत बढ़िया बहाना है नहीं वापस आने का, नहीं आना तो वैसे ही मत आओ, ये सब क्यों कह रहे हो। तो वो समझ जाते हैं कि अब वो डरा हुआ है, ठीक है। तो डेरी कहता है कि आप जो है, अ, अ, आप पागल हो, आप पागल हो। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ बहुत अच्छा बहाना है वापस नहीं आने का, और ये भी तुम्हारा बहुत अच्छा बहाना है पूरी लाइफ अपनी ख़राब करने का कि तुम्हारा फेस जला हुआ है और लोग तुम्हारे को जो है ऐसे देखते हैं, ये भी तुम्हारा एक्सक्यूज़ है, तुम दिन पर दिन एक्सक्यूज़ देते जा रहे हो और अपनी लाइफ को ख़राब करते जा रहे हो। तो वो कहता है आप भी, हाँ अब आप भी और और लोगों जैसे बन गए, अब मेरे फेस के बारे में बात कर रहे हो, मैं नहीं डरता आपसे, हाँ मैं हूँ बुरा, मैं हूँ बुरा दिखता हूँ, मैं बुरा दिखता हूँ, बट देखना आप अभी। तो मिस्टर लैम अब चुप रहते हैं, वहाँ से चले जाते हैं। और वो जो है अब डेरी जब मिस्टर लैम चले जाते हैं उसे समझ में आता है, कहता है वो खुद को बोलता है ऐसे कि अब मैं आऊँगा वापस यहाँ गार्डन में, मिस्टर लैम आप देखो अभी घर जाऊँगा, अभी मम्मी को बता के वापस आऊँगा, अभी भागता हुआ मैं वापस आऊँगा, आप देखना मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तो यहाँ पे अब वो फुल ऑन मोटिवेट हो गया है। अभी जो वो उसने भड़ास निकाली है ना अपने मिस्टर लैम में, वो भी गुस्से में निकाली है उसने, क्योंकि वो रुकना चाहता था और वो रुकने से थोड़ा डर रहा था अभी, और वो मम्मी को जाके अपने बताने में भी डर रहा था कि वो वापस यहाँ आना चाहता है। बट जब मिस्टर लैम ने उसे उसके हाल पे छोड़ दिया कि बेटा जो करना चाहते हो वो करो, तो पहले तो उसने उन पर गुस्सा दिखाया कि आप ऐसे हो, आप ऐसे हो, आप पागल हो, आपके दोस्त नहीं हो। मिस्टर लैम ने कहा हाँ बहुत अच्छे बहाने बना रहे हो, अपनी लाइफ भी ऐसी ख़राब कर रहे हो बहाने बना के। तो चिल्लाता है, कहता है हाँ तो अब सब लोग मुझसे डरते हैं, मैं बहुत गंदा हूँ, मैं बहुत गंदा हूँ, ठीक है मैं बहुत गंदा हूँ, ठीक है मैं अब, अब जो मिस्टर लैम चले जाते हैं इग्नोर करके, तो कहता है ठीक है अब तो मैं ज़रूर यहाँ पे वापस आऊँगा, यहीं रुकना मिस्टर लैम, अभी आ रहा हूँ मैं, आपकी तो टिन लेग होगी, आप थोड़ी भाग सकते हो, मैं तो भाग के चला जाऊँगा। तो बच्चा है बिल्कुल, आप ही तो लंगड़े हो, आपकी तो टिन की लेग है।
मेरे तो दोनों पैर हैं, मैं भाग के जाऊंगा और भाग के वापस आ जाऊंगा, अभी देख लेना। तो मिस्टर लैम चले जाते हैं और मिस्टर लैम खुद को देखो क्या बोलते हैं, हाँ सब लोग ऐसे ही कहते हैं मेरे को, सब कहते हैं we will come back, but आज तक कभी भी कोई वापस नहीं आया। तो ये जो, जो ये वाला जो पैज, ये जो लाइन है मिस्टर लैम की, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है इस प्ले की, कि देखो मिस्टर लैम भी बहुत अकेले थे एक तरीके से, वो लाइफ को बहुत अच्छे वे में लेते तो थे, but he was also very alone. बहुत बार लोग आके उनसे बातें करते थे, उनसे जो है, अ, स-, सीख के चले जाते होंगे, प्रॉमिस भी करते होंगे दोबारा आएंगे, बट कभी किसी ने मिस्टर लैम का ध्यान नहीं रखा। बच्चे भी इतने ज़्यादा चालू थे, टॉफ़ी लेके चले जाते थे और रास्ते में उन्हें चिढ़ाते रहते थे छोटे वाले। तो अब यहाँ पे जो है वो अंदर से परेशान तो देखो मिस्टर लैम भी है, वो कहते हैं हाँ सब कहते हैं वापस आएंगे, आज तक तो कोई वापस आया नहीं, और वो वहाँ से चले जाते हैं। अब आता है इस प्ले का सीन टू, जो डेरी के घर पे होता है। अब डेरी भागता हुआ घर पहुँचता है और जो है मम्मी डांट लगाती है, कहती है उसको नहीं नहीं मुझे सब पता है उस आदमी के बारे में, ये मत सोचो मैं नहीं जानती, वो बहुत बुरा आदमी है, वो लोग उसके बारे में बातें करते हैं, तो मैं नहीं जाओगे गार्डन में, यहीं बैठ जाओ। तो वो कहते हैं नहीं नहीं मम्मी वो बहुत अच्छे हैं, उनका बड़ा सा गार्डन है, घर में पर्दे नहीं है, मुझे वहाँ जाना है। तो वो कहती है क्यों जाना है तुम्हें वहाँ पे? वो कह रहा उन्होंने मुझसे ऐसी बातें करी हैं जितनी मुझसे आज तक किसी ने ऐसी बातें नहीं करी, मुझे वहाँ जाना है, आपको क्यों डर लग रहा है उनसे, वो तो बूढ़े से अंकल है, उनकी टिन की लेग है, इतना अच्छे अंकल है वो, वो जो है मुझे पता है आपको इतनी अच्छी बातें उन्होंने मुझे सुनाई, मुझे सुननी है और मुझे और सुनना है। तो उसकी मम्मी कहती है क्या सुनना है? वो कहती है मुझे वहाँ जाना है मम्मी, उनके गार्डन में मुझे बीस को सुनना है, उन, मुझे उनसे बातें करनी है। मतलब डेरी को इतना अच्छा लगा इस लैम्प से बातें करके, वो अपनी माँ को कहता है कि नहीं मुझे वहाँ जाना है और मुझे उनसे बहुत सारी बातें करनी है। तो वो कहती है क्या बोल रहा है वो तुम्हारे को ऐसा जो तुम्हें उससे बातें करनी है? तो वो कहता है मुझे उन्होंने ऐसी बातें बोली जो मैटर करती हैं, उन्होंने मुझे ये सिखाया दैट मैं कुछ भी कर सकता हूँ अपनी लाइफ में, सब कुछ ठीक हो जाएगा, जो चीज़ें मैं सुनना चाहता हूँ वो उन्होंने मुझे सुनाई। तो वो कह रही तुम चुप बैठ जाओ, घर पे बैठो, जो सोचना है जो सुनना है घर पे बैठ के सुनो, तुम कहीं नहीं जाओगे, इस घर में ही रहो। तो वो चिल्ला के अपनी मम्मी को कहता है I hate it here, मुझे नफरत है इस जगह से। तो तब उसकी मम्मी कहती है बेटा परेशान मत हो, मुझे पता है तुम परेशान हो अपने फेस की वजह से, मैं तुम्हें ब्लेम नहीं करूँगी, शांत हो जाओ मेरा बच्चा। तो वो कहता है कि नहीं मेरे फेस की बात नहीं है, बार बार मेरे फेस पे मत आया करो, मेरे फेस से कोई मतलब नहीं है इसका, मुझे बस अपनी लाइफ जीनी है। तो आज उसने अपनी मम्मा के मुंह पे बोल दिया है कि बार बार वो उसको उसके फेस को याद ना दिलाए, लाइफ में और भी बहुत कुछ है उसके फेस को छोड़ के, he can do anything if he wants. तो वो मिस्टर लैम का लेसन अब समझ चुका है। It's nothing to do with my face and what I look like, I don't care about that and it isn't important. कह रहा है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता मेरे फेस पे क्या है, it is what I think, मैं अंदर से क्या फील करता हूँ, मैं क्या सोचता हूँ, मैं क्या देखना चाहता हूँ और मैं क्या करना चाहता हूँ। एंड मैं अब वापस जाऊँगा उन अंकल की मदद करने, क्रैब एप्पल्स को लेकर वहाँ जाके देखूँगा गार्डन को, बीस को सुनूंगा, मैं तो जाऊँगा। मम्मी कहती है नहीं जाओगे, कह रहा मैं तो जाऊँगा, और भाग जाता है और घर का दरवाज़ा भीड़ के पक्का सा दरवाजे को ऐसे बैंग करके भाग जाता है। तो यहाँ उसने अपनी मम्मा को जवाब दे दिया और वो डेरी बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो गए, ट्रांसफॉर्म हो गए। वो कह रहे हैं मुझे नहीं फ़र्क पड़ता, जो सोचना है लोगों को सोचे। तो मिस्टर लैम ने तो अपना काम कर दिया है, डेरी को एक कॉन्फिडेंट बच्चा बना दिया है, ठीक है। अब सो, अब क्या होता है, सीन थ्री स्टार्ट होता है और डेरी पहुंचने वाला होता है बिल्कुल मिस्टर लैम के गार्डन में। और मिस्टर लैम अपने गार्डन में क्या करें, मिस्टर लैम तो वही सीढ़ी के ऊपर हैं और जो है वो पेड़ से एप्पल को तोड़ रहे हैं। तो वो जो है अपने आप से ही बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं हाँ ये वाला एप्पल गिर गया, ये वाला एप्पल गिर गया। उनके हाथ में एक स्टिक है और वो एप्पल्स को गिरा रही है और आवाज़ आ रही है एप्पल्स की ज़मीन पर गिरने की। एंड सडनली क्या होता है, वो सीढ़ी जो है हल्की सी लड़खड़ाती है और एकदम से सीढ़ी के गिरने की धड़ाम करके आवाज़ आती है और उसी के साथ में ब्रांचेस की आवाज़ आती है पेड़ों के और जो है मिस्टर लैम नीचे गिर जाते हैं, ठीक है। और जैसे ही जो है मिस्टर लैम नीचे गिरते हैं, डेरी जो है गार्डन का गेट खोल के आ जाता है और बोलता है you see you see I came back, you said I wouldn't and they said but I came back, I wanted. और एकदम से चुप हो जाता है क्योंकि वो तो कह रहा था अंकल अंकल मैं आ गया, मैं आ गया। और एकदम से वो देखता है कि क्या हुआ है, उसके सामने मिस्टर लैम जो है ज़मीन पे गिर चुके हैं, ठीक है, एंड ही इज़ डेड, ठीक है, वो मर चुके हैं। वो जाता है, कहता है mister Lamb, mister Lamb you have, you have, भागता भागता मिस्टर लैम के पास जाता है, उनको पकड़ता है, देखता है उनको, कहता है it's all right, it's all right, you fell but कुछ नहीं होगा, आप गिर गए हो, आपको कुछ नहीं होगा, मैं, मैं, मैं ठीक, मैं हूँ यहाँ पे, आपको कुछ नहीं होगा, आपको कुछ नहीं होगा, देखो मैं आ गया मिस्टर लैम, मैं आ गया, आई डिड केम बैक। और ज़ोर ज़ोर की फिर डेरी रोने लगता है। और रोने क्यों लगता है, बिकॉज उसको समझ में आ चुका था दैट मिस्टर लैम सीढ़ी से गिर के गाइज वो मर चुके थे। तो विद दिस ये प्ले आपका एंड होता है और ये प्लेन प्ले जो है ना बहुत ट्रैजिक मोड पे एंड हुआ है कि मिस्टर लैम की डेथ हो चुकी है। बट अगर आपको इसका मैं रियल मीनिंग बताऊं तो मिस्टर लैम का जो है आप एक तरीके से कह सकते हो कि उन्होंने अपनी लाइफ का एक बहुत बड़ा गोल जो शायद उन्हें भगवान ने करने को भेजा वो अकम्प्लिश कर दिया था कि उन्होंने वो बच्चा डेरी, वो तो बहुत छोटा सा, उसके फोर्टीन ईयर्स का है, उसकी तो बहुत लाइफ आगे पड़ी है, उन्होंने उसको एक ऐसे स्टेज में से बाहर निकाला कि वो जो इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स उसको हो रहा था, उसको फेस की वजह से जो अपने जो है लोग फील करा रहे थे, वो सब चीज़ों को खुद को इफेक्ट करने दे रहा था। आज मिस्टर लैम ने, दो ही इज़ डेड नाउ, तो उन्होंने उसको एक ऐसा इंसान बना दिया है जो बिल्कुल कॉन्फिडेंट है, जो अपनी मम्मी को भी बोला आया कि नहीं अब मैं अपने फेस से कोई मैटर नहीं करता, आई कैन डू एनीथिंग, जो मैं चाहूँगा मैं अकम्प्लिश कर सकता हूँ अपनी लाइफ में। तो आज उन्होंने उसे कॉन्फिडेंट और बिल्कुल एक चेंज्ड बच्चा बना दिया है जो दुनिया को सामने जाने से नहीं डरेगा। वो बच्चा जो लोगों से कह रहा था नफरत करता हूँ मैं, उनके मुँह के सामने नहीं जाऊँगा, आज जो है वो बच्चे की ज़िंदगी बदल चुकी है। And only reason is mister Lamb, जिन्होंने कुछ जानते भी नहीं थे, न जान थी ना पहचान थी, बट उस बच्चे के दुख को समझा और उससे बिल्कुल वाइप कर दिया उसकी लाइफ में से बहुत ही जल्दी से, ठीक है। तो ये जो है चैप्टर बहुत इमोशनल वे में एंड होता है। मे बी इसकी जो है एंडिंग ऐसी दिखाई होती कि मिस्टर लैम के पास डेरी जाता है और दोनों फिर जो है क्रैब एप्पल से जेली बनाते हैं और बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं और जो है इस तरीके से एंड होता तो और अच्छा होता। बट चलो विद दिस एंड करते हैं अपने इस प्ले को जिसका नाम था On the Face of It. आप पढ़ेंगे अपना नेक्स्ट चैप्टर हमारी बुक का एंड I think so ये हमारा लास्ट चैप्टर होने वाला है। तो let's start the last chapter of Vistas.
तो अब पढ़ते हैं अपनी vistas book का आखिरी चैप्टर और इसी के साथ हो जाएगा हमारी ट्वेल्थ english का पूरा सिलेबस कंप्लीट। चैप्टर का नाम है Memories of Childhood और इसमें हम दो बच्चियों की कहानी पढ़ेंगे। एक है पार्ट वन जिसमें हम जितकाला सा की कहानी पढ़ेंगे और एक है पार्ट टू जिसमें हम बामा के बारे में पढ़ेंगे। अब तो ये दोनों बड़ी हो चुकी हैं और जो है इन्होंने अपनी लाइफ में बहुत कुछ अकम्प्लिश कर भी लिया है, बट अपने बचपन में इन्होंने बहुत कुछ सहा है, बहुत कुछ देखा है, उसको ओवरकम करके दे हैव अकम्प्लिश्ड लॉट। तो क्या वो मेमोरीज है उनके चाइल्डहुड की, आज बताती हूँ आपको। तो पहले पढ़ते हैं पार्ट वन जितकाला सागा, जिस पार्ट वन का नाम है आपका The Cutting of My Long Hairs. तो ऐसा नाम इसका क्यों है तो ये समझो। तो जितकाला सा जो थी गाइस, वो जो है जितकाला सा एक नेटिव अमेरिकन थी ना। Who are the Native Americans, ये फोटोज देखो आप। नेटिव अमेरिकन लोग जो होते हैं कि ये ट्राइबल पॉपुलेशन आपको लग रही होगी, ट्राइबल पीपल लग रहे हैं, बट ये लोग कौन है गाइज, ये वो है जो अमेरिका में पता नहीं ना जाने कितने समय से रह रहे हैं।
कह सकते हो या
यू नो अमेरिका, जब अमेरिका डिस्कवर हुआ समझ लो, तब उसके बाद से जो है वहां पे ये लोग रह रहे हैं। ये अमेरिका के इंडिजिनस पीपल है कि ये तो जब से अमेरिका होगा ये तब से अमेरिका में रह रहे हैं। बाद में बाकी लोग वहां गए, सेटल हो गए, उन्होंने अपना नया कल्चर बना लिया। जैसे आज के समय का अमेरिका का कल्चर है भाई, सूट बूट पहनना, english बोलनी है, ऐसा लाइफस्टाइल है, ऐसा ड्रेसअप है। और वो जो उन लोगों ने अपना नया कल्चर बनाया वो नेटिव अमेरिकन के कल्चर से बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट था। तो धीरे धीरे अमेरिकन ने क्या करना शुरू करा, जब उन्होंने अपना प्रॉपर english वाले स्टाइल का कल्चर बना लिया, उन्होंने नेटिव अमेरिकन बच्चों को, जो ये बच्चे अपने ट्राइब के रूल्स फॉलो करते थे, अपने ट्राइब में रहते थे, जो हार्ट और सोल से बिल्कुल नेटिव अमेरिकन रहना चाहते थे, उन्हें ज़बरदस्ती जो है स्कूल में जो है बड़े बड़े स्कूल बना दिए, उनमें भर्ती करते थे और उनको क्या तौर तरीके सिखाते थे कि तुम अमेरिकन बन के कैसे रहोगे। उन्हें छोटे छोटे कपड़े पहनाते थे, टाइट फिटेड कपड़े पहनाएंगे, पैंट पहनाएंगे, शर्ट पहनाएंगे, लंबे लंबे बाल जिन लड़कियों के होते थे उनके बाल जो है उनको कट कर दिया जाता था, english बोलनी ज़बरदस्ती उनको सिखाते थे। तो ये वो क्यों कर रहे थे, वो वो कह रहे थे कि हम इन नेटिव अमेरिकन्स को, because there were many Native Americans, हम इनको मेन स्ट्रीम में लाएंगे, यानी कि हम इनको अपने जैसा बनाएंगे, so that we can form our country. ठीक है, तो ये जो है आप पढ़ोगे जितकाला सा की कहानी, उनकी लाइफ का सच्चा अकाउंट है ये, कि जब वो छोटी थी तो उनको ऐसे ही एक स्कूल में जो है एडमिशन करा दिया गया था और उस स्कूल का नाम था कार्लिसाइल इंडियन स्कूल। तो वो जब उस स्कूल में जाती हैं तो फर्स्ट डे जो भी एक्सपीरियंस उन्होंने करा, that she is telling us in this chapter. तो चलो देखते हैं कि उनका फर्स्ट डे कार्लिसाइल इंडियन स्कूल में, यानी कि वो स्कूल जहाँ पे उनको सिखाया जाएगा कि वो अमेरिकन कैसे बने, उसमें उनके साथ क्या-क्या होता है। तो वो बताते हैं कि जो मेरा फर्स्ट डे था कार्लिसाइल इंडियन स्कूल में,
वो बहुत ही ना ऐसा दिन था जिस दिन मतलब कि आप मानो कि मैं उसको कभी भूल ही नहीं सकती हूँ, इतना ज़्यादा दर्द भरा दिन था वो उनकी लाइफ का। तो कार्लाइल इंडियन स्कूल कहाँ पे था? एक ऐसी जगह पे था जिसको आप लैंड ऑफ एप्पल्स कह सकते हो। लैंड ऑफ एप्पल्स मतलब ये नहीं वहाँ सेब के पेड़ लग रखे थे, यानी कि बहुत ही ठंडी जगह पे था। जैसे कभी आप कोई मूवीज़ वगैरह देखते हो उस पर दिखाते हैं ना, बहुत ठंडी जगह में कोई बोर्डिंग स्कूल बन रखा है, बिल्कुल वैसा ही एक बोर्डिंग स्कूल था और बहुत ही ठंडी जगह में था। और वहाँ पर जो है जितकाला सा का अब एडमिशन हो गया था। वो कहती है सुबह सुबह की बात है, मैंने देखा कि एकदम से बेल फ्राई में से जो है बेल बजने की आवाज़ आती है। मतलब क्या हुआ, ये देखो आप, ये इस तरीके का आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, वहाँ जो है बने होते हैं ऐसे बड़े बड़े स्ट्रक्चर, इसमें बेल लगी होती है और इसको बजा दिया जाता है, सो that जो है बच्चों को प्रेयर के लिए बुलाया जा रहा है, बच्चों को खाना खाने के लिए बुलाया जा रहा है, अलग अलग समय पे ये जो है बेल फ्राई में बेल बजती रहती है, ठीक है। तो कह रही सुबह सुबह क्या हुआ, आज मेरा पहला दिन था स्कूल का, वैसे ही इतनी ठंड लग रही थी, ये जोर की बेल फ्राई में से बेल बजती है और मेरे नाजुक कान थे, मैं अपने फॉरेस्ट में, मैं अपने जंगल में, अपने ट्राइब में रहती हूँ, मेरे को तो आदत ही नहीं थी इतना शोर सुनने की, जो ये आवाज़ थी उन्हें वो बहुत कानों को उनके चुभती है। कह रही फिर जैसे ये बेल फ्राई में जो है, जैसे ये बेल बजती है तो हम लोगों को जो है कहा गया कि हम लोग लाइन बना के कहाँ जाएंगे, हम लोग लाइन बना के जाएंगे डाइनिंग एरिया के अंदर खाना खाने के लिए, ठीक है। और वो कह रही पूरा उस समय स्कूल का एटमॉस्फेयर कैसा था, मुझे बच्चों की बातें करने की आवाज़ें आ रही हैं, वो बातें मुझे समझ में नहीं आ रही है, लोगों की आवाज़ें आ रही है, वो बातें मुझे समझ में नहीं आ रही है, क्यों? क्योंकि वो english में बोल रहे थे, उन्हें अभी वो लैंग्वेज आती ही नहीं थी। कह रही मुझे ज़ोर ज़ोर जूतों की कट कट होने की आवाज़ आ रही थी, जैसे जब स्कूल में बच्चे चलते हैं तो वो जूते पहनते हैं, तो जूतों की आवाज़ आ रही थी और वो सब चीज़ें मुझे बहुत अजीब लग रही थी। मेरे कानों को ऐसा शोर सुनने की आदत थी ही नहीं और उस शोर में उनको ऐसा लग रहा था मैं कहाँ खो गई हूँ, मैं अपने पेरेंट्स से दूर हो गई, मैं अपनी ट्राइब से दूर हो गई, मेरा फ्रीडम जो है मुझसे खो गया, ठीक है। तो एक आंटी आती है, एक उनकी टीचर आती है जो एक बिल्कुल अंग्रेज़ थी, पेल फेस था उनका, और जो है वो जो है उनको लोगों को सब लड़-, बच्चों को क्या करती है, एक लाइन में लगाती है और कहती है कि तुम जाओ डाइनिंग हॉल की तरफ खाना खाने के लिए। तो वो जो है सब लड़कियां जा रही होती है, तो सितकाला सा नोटिस करती है बाकी इंडियन गर्ल्स को, यानी कि अपने जैसी बाकी लड़कियों को नोटिस करती है। नेटिव अमेरिकन लोगों को ही अमेरिकन इंडियन भी कहा जाता है, तो इंडियंस उनके कंफ्यूज होते हैं ना, अमेरिकन को इंडियन क्यों लिखा है, ठीक है। तो वो देखती हैं, कहती हैं कि कितने टाइट फिटेड कपड़े जो है इन लड़कियों को पहना रखे हैं, उन्हें खुद से अजीब लगता है, उनके कपड़े बहुत अलग हैं उनके ट्राइब में जो वो पहनते हैं। अब उनसे पहले जो बच्चियाँ आ चुकी हैं उनको तो वो ट्रांसफॉर्म कर चुके हैं। वो कहती है मुझे तो अजीब लग रहा है, मुझे तो शर्म आ रही है इन्हें देख के इनको कैसे कपड़े पहना रखे हैं, छोटी छोटी बच्चियों के बाल काट रखे हैं, उनको एप्रन टाइप के ड्रेसेस पहना रखे हैं। तो she felt very uncomfortable looking at them. अब सडनली क्या होता है, जैसे ही वो जा रही होती है तो उन्होंने ना एक कंबल सा ले रखा होता है अपने ऊपर, एक ऐसे अपने ऊपर ओढ़ रखा होता है, बिकॉज मे बी उन्होंने जो कपड़े पहने थे उन्हें उसमें अनकंफर्टेबल लग रहा होगा। तो एक टीचर उनसे बिना पूछे, टीचर था या पता नहीं कौन था, किसी ने ऐसे वो कंबल उनके जो है कंधों पे से हटा दिया। तो कह रही मुझे बहुत अजीब लगा कि एटलीस्ट हटा रहे हो तो मुझे बोल तो, तो नहीं, ऐसे जैसे कोई एनिमल्स के साथ ट्रीट करता है वैसे उन बच्चों के साथ वहाँ पे ट्रीट करा जा रहा था। तो वो जो है उसको भी हटा दिया जाता है शॉल को, एंड उन्हें उस समय कह रही मुझे बहुत अजीब लगता है। और सबसे अजीब उन्हें क्या लग रहा था, जो जूते जो थे उनके, अब उन्होंने क्या पहन रखे थे, शी वॉज वेयरिंग मोकैसन्स, ठीक है। मोकैसन्स क्या होता है, कपड़े के जूते होते हैं जो इनके ट्राइब के लोग पहनते थे। तो कह रही मैं जब चलती थी तो भाई मेरे चलने की तो कोई आवाज़ नहीं आई थी, ये जब बच्चे चल रहे थे तो मुझे तो इनकी जूतों की आवाज़ भी पसंद नहीं आ रही थी, ठीक है। अब वो जो है कहती हैं हम डाइनिंग रूम में पहुँचे, एक तरफ से हम लड़कियाँ पहुँची, सामने से लड़कों की लाइन आई। तो उन लड़कों की लाइन में मुझे तीन ऐसे लड़के दिखे जो मुझे अपने जैसे लग रहे थे। क्यों? मे बी उन्होंने भी नेटिव अमेरिकन कपड़े ही पहन रखे हो अभी, या फिर मे बी उनको समझ में आ गया हो कि हाँ ये तो अभी मेरे जैसे हैं, और वो लड़के भी काफ़ी परेशान दिख रहे थे। तो उनको लगा कि हाँ भाई ये मेरे जैसे है, ये तो मेरी पार्टी के हैं, जैसे बाकी बच्चे तो अभी मिक्सअप हो चुके थे या उन्होंने गिव अप कर दिया होगा। वो तीन लड़कों में उन्हें वो स्पार्क दिखा कि हाँ ये लड़के भी जो हैं यहाँ पे बिल्कुल भी खुश नहीं लग रहे हैं, ठीक है। उन्होंने हाँ अपने डिफरेंट कपड़े पहन रखे थे, मे बी उन्हें यूनिफॉर्म ना मिली हो, ठीक है। अब इतने में ही क्या होता है, कह रही यहाँ पे पता नहीं क्या सिस्टम था, जैसे ही हम वहाँ बच्चे सारे के सारे पहुँचे तो वहाँ पे एक बड़ी सी जो है बेल बजती है और मैंने देखा कि सारे बच्चे चेयर को खिसका के यूँ साइड करते, तो मुझे लगा चेयर खिसका के बैठ जानी है। तो जैसे ही एक बेल बजी मैंने चेयर खिसकाई और मैं चेयर के ऊपर बैठ गई। और इतने में मैंने देखा सिर्फ मैं बैठी हूँ और पूरी लाइन में कोई बच्चा नहीं बैठा है। जैसे वो हैरी पॉटर में हॉगवर्ट्स में नहीं दिखाते इतनी लंबी टेबल चेयर होती है, बिल्कुल वैसी टेबल चेयर है, सौ होंगी दो सौ होंगी, और सब बच्चों ने चेयर निकाल के सब बच्चे तो खड़े हैं, ये बैठ गई। कह रही मुझे बड़ी शर्म आई, मैं उठने की कोशिश करती हूँ, इतने में दूसरी घंटी बजती है और सारे बच्चे बैठ गए। अब जब सारे बच्चे बैठ गए तो मैं खड़ी हुई थी, तो कह रही मैं बैठ गई। अब ऐसा तुम्हें अभी सोच के अजीब नहीं लग रहा होगा, स्कूल में इमेजिन करो ऐसा हो रहा हो तो शर्म आती है बहुत ज़्यादा। तो कह रही मुझे बहुत शर्म आ रही थी। फिर क्या हुआ, तीसरी बेल बजी और एक आदमी कुछ प्रेयर टाइप कर रहा था। तो कह रही मैं देख रही थी भैया कि कौन प्रेयर कर रहा है। तो जब मैं ऐसे उचक उचक के देख रही थी प्रेयर कौन कर रहा है, सब बच्चे प्रे कर रहे थे, तो एक वही पेल फेस वुमेन मुझे बहुत गुस्से में देख रही थी, तो मैं डर गई। एंड then एक और बेल बजती है और सब बच्चे जो है वो चम्मच और जो है फोक उठा के खाना खाना शुरू कर देते हैं। एंड एट दैट टाइम कह रही मुझे तो रोना ही आ गया था, मतलब ऐसा मुझे लग रहा था कि ये कैसा ट्रीट कर रहे हैं हमारे को, इसलिए उन्होंने इस चीज़ को लिखा है ईटिंग बाय फॉर्मूला, यानी खाना खाने तो खाना खिलाओ ना। ये किस टाइप का तरीका जो है उन बच्चों के साथ करा जा रहा था कि एक घंटे पे बैठेंगे दूसरे घंटे पे ये करेंगे, तो वो उन्हें बहुत ही ज़्यादा अजीब लगता है हमारी जितकाला सा को, और वो रोना शुरू कर देती हैं। वो कहती हैं अब ये पहले दिन का अभी तो थोड़ा सा ही हुआ था, ये तो ट्रेलर था मेरा फर्स्ट डे का, पिक्चर अभी बाकी थी। पिक्चर मुझे क्या पता चलती है, मेरी एक फ्रेंड है जूडेविन, उसे थोड़ी बहुत english आती है, तो उसने मैम्स को, टीचर्स को कहते हुए सुन लिया है, वही पेल फेस वाली मैम को, कि वो जो है हमारे जो लॉन्ग हेयर्स है उनको कट कर देंगे। और वो कहती है कि हमारे यहाँ पे मेरी ट्राइब में लॉन्ग हेयर्स को कट करना तो बहुत ही शर्मिंदगी की बात है। हमारे यहाँ पे लॉन्ग हेयर्स जो है उनके कट करे जाते हैं, जो कोई ऐसे सोल्जर्स होते हैं, वॉरियर्स होते हैं, वॉरियर जो जंग हार जाते हैं ना, या कायर लोग जो होते हैं उनके साथ ऐसे करा जाता है, या कोई लोग जो दुख मना रहे हो, जो मोन कर रहे हो किसी की डेथ होने का, वो अपने बालों को गंजा कर लेते हैं। ये मेरे बाल काटेंगे, ये बात से तो वो बहुत परेशान हो जाती हैं। वो अपनी दोस्त को कहती है जूडेविन को कि नहीं जूडेविन, हम इन्हें अपने बाल काटने नहीं देंगे। तो जूडेविन कहती है बहन हम क्या ही कर सकते हैं, ये इतने सारे टीचर्स हैं, हम इनका सामना नहीं कर सकते, ये हमारे बाल काट ही देंगे। तो वो कहती है नहीं, पहले मैं प्रोटेस्ट तो करूँगी, मैं ऐसे सडनली ऐसे अपने बाल जो है वो नहीं कटवाने वाली हूँ, ठीक है। तो उनकी ट्राइब के अंदर अमंग देम शॉर्ट हेयर्स कौन रखते थे, छोटे कटे हुए बाल मोर्नर जो किसी के मरने पे दुख बना रहे हो, या फिर जो है शिंगल्ड हेयर्स, यानी कि बिल्कुल कटे हुए बाल कौन रखता था, कायर लोग, कॉवर्ड्स लोग। तो वो कह रही मैं कायर नहीं हूँ, मैं ऐसे ही अपने बाल कटने दूंगी, मैं तो लड़ूंगी, ठीक है। तो जुडिविन तो देखो गिव अप कर चुकी थी, बट ये गिव अप नहीं करती हैं ज़ितकालासा, और इन्होंने कभी नहीं करा। बड़ी जब ये हुई तो देखो उन्होंने जो है एक बहुत नोन राइटर बनी, वो इतनी सारी चीज़ें उन्होंने बचपन में झेली और आज उन्होंने इस चैप्टर के थ्रू पूरी दुनिया को बताया। उन्होंने बुक्स लिखी हैं, जो कुछ भी कार्लिसाइल इंडियन स्कूल में हो उस पर उन्होंने बहुत कुछ लिखा है, उससे उनकी असलियत जो है सामने आई, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं। तो कह रही मैंने क्या करा, मैंने देखा जब इधर उधर कोई नहीं था तो मेरे को एक सीढ़ियाँ दिखी हॉल में से, मैं वो सीढ़ियों से जो है चली गई और मैंने सोचा मैं एक कमरे में जाके छुप जाती हूँ। कह रही मैंने देखा एक कमरा था, वहाँ पे मैं जाके जो है छुप गई, ठीक है। तो वो कमरे में क्या था, बिल्कुल अंधेरा हो रखा था क्योंकि कर्टन्स डले हुए थे, कुछ बेड्स थे। तो कह रही मैं बेड के नीचे जाके चुपचाप छुप जाती हूँ जिससे कि कोई मेरे बाल कट ना कर पाए। और कह रही थोड़ी देर में मुझे आवाज़ें आने लग गई कि वहाँ हॉल में सब कोई मुझे ढूंढ रहा है और सब मुझे आवाज़ें लगा रहे हैं। मैंने जुडिविन की भी आवाज़ सुनी और मेरी दिल की धड़कनें बहुत तेज़ हो जाती थी और मुझे बहुत डर लग रहा था यार कहीं ये लोग मुझे पकड़ ना ले। और फिर वो कहती है एकदम से क्या हुआ, मुझे इधर उधर आवाज़ आ रही थी और कुछ लोग उस कमरे में ही आ गए, मतलब उन्हें ढूंढते ढूंढते हैं। वो कह रही कुछ मैम और कुछ लड़कियां जो है उसी कमरे में आ जाती हैं जिस कमरे में जो है वो थी। और अब वो कमरा कैसा था, तीन बेड थे, हरे रंग के कर्टन थे और वो बेड के नीचे छुपी हुई थी। कह रही अब जैसी ही वो लड़कियाँ आती हैं और वो मैम आती हैं ढूंढने के लिए हमारे को, तो वो इधर उधर घूमने लगती है, कुछ ट्रंक्स देखती हैं, कभी कहीं देखती है, और एक लड़की पता नहीं क्या करती है, एक लड़की जाके कर्टन हटा देती है। अब कर्टन हटाने से क्या हुआ, पहले तो कमरे में पूरा अंधेरा था, जैसे ही कर्टन हट जाते हैं पूरे कमरे में रोशनी आ जाती है। और कह रही वो जब इधर उधर ढूंढ रहे थे, पता नहीं किस लड़की के क्या मन में आया, उसने बेड के नीचे झुक के देखा और जैसे ही उसने बेड के नीचे झुक के देखा उसके बाद मुझे यही याद है कि मैं उन मैं उनको मार रही थी, मैं खुद को छुटाने की कोशिश कर रही थी, यानी कि उनको ऐसे खींच के बाहर निकाला गया जैसे किसी एनिमल के साथ ट्रीटमेंट कर रही हो ब्रूटली। कह रही मुझे मेरे को खींच के उन लोगों ने बाहर निकाला, मैंने बहुत प्रोटेस्ट करा, उसके बाद इन्होंने मुझे एक चेयर पे बिठा दिया एंड फिर मुझे मेरे जो है यहाँ गर्दन के ऊपर, नेक के ऊपर सिजर्स फील हुई और इन्होंने मेरे लंबे बाल, इतने सुंदर बाल जो है मेरे वो कट कर दिए। और उसके बाद मेरे अंदर प्रोटेस्ट करने की हिम्मत नहीं थी, मैंने बस रोना शुरू कर दिया और चिल्ला चिल्ला के अपनी मम्मी को याद करना शुरू कर दिया। तो वो इस समय पे अपनी मम्मी को बहुत याद करती है कि उन, वो उनको बचाने के लिए यहाँ पे नहीं थी, वो उनको जो है बचाना ही रही थी। और जब उनके बाल पूरे काट दिए जाते, कहते कोई सिंगल इंसान नहीं आया कि मेरे को आकर जो है कंसोल करे कि कोई बात नहीं, किसी ने मेरी तरफ नहीं देखा। और उस दिन मुझे समझ में आ गया कि अब मैं इन लोगों की एक एनिमल बन चुकी हूँ, ये मुझे अपने हिसाब से चलाने वाले हैं। So she felt very bad, बहुत मायूस उन्हें फील हुआ। एंड यहाँ पे आपको जो है ये चैप्टर कंप्लीट होता है पार्ट वन। यहाँ ये उनकी वो एक मेमोरी है जो अब कभी नहीं वो भूली होंगी। देखो उन्होंने चैप्टर भी लिख के बताया, now she is very known writer, उन्होंने बहुत सारा वर्क जो है लिखे हैं और जो है अपनी लाइफ में काफ़ी कुछ अकम्प्लिश करा है, ठीक है। तो विद दिस ये वाला जो है आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। तब इस चैप्टर का नाम क्या है, cutting off my long hairs, ठीक है। चलो अगला चैप्टर पढ़ते हैं। यहाँ पे भी हम एक बच्ची के बारे में ही पढ़ने वाले हैं जो ऐसे ही अपनी एक चाइल्डहुड एक्सपीरियंस बताएगी। यहाँ हम एक इंडियन बच्ची के बारे में ही पढ़ने वाला है, बामा। तो बामा अब तो बहुत एक रिनोन राइटर हैं, बामा ने बहुत सारी जो है अपनी किताबें लिखी हैं। तो बामा बताती हैं कि देखो मैंने जो है अनटचेबिलिटी अपनी लाइफ में जो है फील करी जब मैं थर्ड क्लास में थी। तो she belong to Dalit community. तो उन्होंने खुद अपनी लाइफ में when she was in class third कह रही मैंने पहली बार अनटचेबिलिटी को जो है अपने सामने जो है होते हुए देखा और उन्हें उस समय पे कैसा लगा और फिर उन्होंने क्या किया ये आप जानो, ठीक है। तो वो कहती है मैं जब थर्ड क्लास में थी, जो जब मैं स्कूल से घर आती थी तो मैं स्कूल से घर आने में मेरा रास्ता तो बहुत छोटा सा था, बट मैं लगभग आधे घंटे लगा दिया करती थी स्कूल से घर आने में। अब भैया क्यों लगाती थी आधे घंटे वो जो है स्कूल से घर आने में? कह रही दस मिनट का रास्ता था बट मैं बहुत घंटे लगाती थी। क्यों? क्योंकि उनके स्कूल से वापस आने का जो रास्ता था भाई उसमें लगता था बाजार, और बाजार में होती थी अलग अलग सी चीज़ें। तो कह रही मैं सब कुछ देखते देखते रोकते रोकते आती थी और मुझे आधा घंटा लग जाता था। तो चलो जान लेते हैं उनके स्कूल से वापसी आने का रास्ता क्या था, ठीक है। तो कहते हैं जैसे ही मैं घर से जो है स्कूल से घर आने का रास्ता शुरू होता था, पहले आ जाता था बाजार। बाजार में सबसे पहले एक मंकी होता था, मंकी की परफॉर्मेंस चल रही होती थी, उसके बराबर में स्नेक चार्मर होता था, यानी कि वो जो बीन बजाते हैं ना सांप वाला, वो होता था, मैं उसको देखती थी। फिर एक साइकिलिस्ट होता था हमारे यहाँ पे, यानी कि साइकिल चलाने वाला, वो तीन दिन तक लगातार साइकिल चलाता रहता था और लोग उसको पैसे लगाते थे उसके टी शर्ट के ऊपर, तो वो और ज़ोर ज़ोर की साइकिलिंग करता रहता था। तो सर्कस टाइप उनके जो है सड़क पे लगा रहता था, ठीक है। फिर वो कहती थी फिर मरियाता टेम्पल आता था, वहाँ पे पोंगल की ऑफरिंग हो रखी होती थी, यानी कि प्रसाद बन रहा होता था। एंड then जो है ड्राइड फिश का स्टॉल आया करता था, गांधी जी का स्टैचू आता था, फिर अलग अलग हलवाइयों की दुकानें आती थी, फिर कुछ कुछ पकौड़ों की दुकानें आती थी। फिर जो है एक अंकल आते थे, वो क्या बेच रहे होते थे, वो हंटर जिप्सीज थे, बंजारे थे वो वो उनके पास एक केज में लेमून नाम का एक जो है जानवर होता था, मैं उसको खड़े होकर देखती थी, ठीक है। फिर वो अलग अलग क्ले की बीड्स वाली जो चीज़ें था ना, वो जो लेमूर वाला जो आदमी था जिसके पास में था, वो कुछ ऐसी मालाएँ वगैरह बेचता था, मैं उसको देखा करती थी। और कह रही बहुत सारी चीज़ें थी जिसको मैं देखा करती थी। रास्ते में फिर जब मैं और आगे जाती थी तो पॉलिटिकल पार्टीज़ वाले अपना जो है शो वो कर रहे होते थे, स्पीचेस वगैरह दे रखे होते थे, उन्हें भी कभी कभी देख लिया करती थी। और जो है कहीं पपेट शो चल रहा था। और कह रही अगर किसी दिन कुछ भी ना हो ना सड़क पे, तो हमारे पास में ना वहाँ पे कॉफ़ी शॉप थी, तो मैं कॉफ़ी शॉप के बाहर खड़े होकर वेटर जो कॉफ़ी को ऐसे ठंडा करता था ना इतनी ऊँचे से जो है कप में से और केटल में डाल के, मैं उसे जो है देखती रहती थी कि वो कैसे उस कॉफ़ी को ठंडा कर रहा है। फिर जो है ट्रीज़ आते थे, उन ट्रीज़ को देखती थी, फ्रूट्स को देखती थी, अलग अलग चीज़ों को मैं देखती रहती थी, देखती रहती थी और तब जाके मैं घर पहुंचती थी। तो कह रही एक दिन क्या हुआ, मैं ये सब देखते हुए घर आ रही थी और क्या हुआ, मैंने देखा कि हमारा मोहल्ला आ चुका था और हमारे मोहल्ले में जो है जो एक लैंडलॉर्ड है वो बैठे हुए थे और हमारे जो है मेरे सारे पड़ोसी हो गए, मेरे सारे कम्युनिटी के लोग वो काम कर रहे थे थ्रेशिंग ग्राउंड पे, यानी कि वहाँ पे अनाज को सफाई की जाती थी अनाज की, और वो जो है वहाँ पे जो है पूरा काम चल रहा था, वहाँ कुछ जानवर भी थे, अनाज को साफ़ किया जा रहा था।
वो पूरा का पूरा जो वो आटा नहीं बनता उसका पूरा का पूरा प्रोसेस वो लोग कर रहे थे, ठीक है। तो वो कह रही मैंने देखा कि वो जो एक लैंडलॉर्ड है वो कैसे बैठा हुआ था, एक ऐसा पत्थर का ऊपर सड़क का किनारा बन रखा था, उस पर एक बोरा रख के वो आराम से जो है वो बैठा हुआ था और मेरी कम्युनिटी के लोग वहाँ पे काम कर रहे थे, थ्रेशिंग वगैरह कर रहे थे, जो है अनाज को वो लोग साफ़ कर रहे थे, ठीक है। तो कह रही मैंने देखा इतने में ही क्या हुआ, मेरे ही जो जो है मेरी कम्युनिटी के एक बहुत बड़े एल्डर अंकल हैं, बहुत मानती हूँ, सब लोग उनको मानते हैं, एक अंकल थे, मैंने उन्हें देखा वो पता नहीं क्या कर रहे थे, वो ऐसे चल के आ रहे थे, उनके हाथ में एक लिफाफा था और उस लिफाफे में शायद वड़ाई होगी, एक टाइप का स्नैक होता है पकौड़े जैसा, कह रही उसमें वड़ाई होगी और वो जो है एक पन्नी के अंदर था समझ लो, और उन्होंने उन अंकल ने उस पन्नी को उसकी स्ट्रिंग से पकड़ रखा था, स्ट्रिंग मतलब उसके ऊपर की जो वो पकड़ने वाली चीज़ होती है। ये एक फ़ोटो भी है, मैं रुको आपको फ़ोटो दिखाती हूँ तो आपको दिख जाएगा।
ये देख सकते हो, ठीक।
तो ये अंकल ने आप देख रहे हो कैसे स्ट्रिंग से जो है इसको पैकेट को पकड़ रखा है। तो कह रहे मैंने देखा इन्होंने ऐसे क्यों पकड़ रखा है, और वो उसे बहुत ध्यान से ऐसे पकड़ के ला रहे थे कि वो टच ना कर दे उसको, इस तरीके से वो पकड़ के रहते। तो कह रहे मुझे उस समय बहुत फनी लगा कि हमारे अंकल ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसे तरीके से क्यों जो है इस पन्नी को पकड़ के ले जा रहे हैं, सिंपली पकड़ के ले जाए। तो मुझे बहुत फनी लगा, देखो कैसे हंसती हुए देख रही है, एक जो है झोला टांग रखा है अपना बैग अपने साइड में कंधे पे। तो कह रही मेरा मन कर रहा है इनको कॉपी करती हुई चलूँ इनके पीछे पीछे ऐसे। मैंने देखा ये पन्नी लेके जो है उस पैकेट को लेके चले गए उस लैंडलॉर्ड के पास में, वो जो सेठ था उसके पास में गए और उसको ऐसे पकड़ा दिया। उसने पकड़ा, उसमें से वड़ाई निकाली और खा गया पूरी की पूरी। अब जब मैं घर आई तो मैंने अपने भैया को ये पूरी बात बताई हंसते हंसते कि भैया ऐसे हुआ, वो अंकल ना ऐसे जा रहे थे, पर मेरे भैया एक बार भी नहीं हंसे और उन्होंने मुझे बताया कि रियलिटी क्या है। उन्होंने मुझे बताया कि जो है जो अपर कास्ट लोग हैं वो जो है हमारे हाथ से ली हुई चीज़ नहीं खाएंगे, बिकॉज उन्हें लगता है कि अगर हम उन्हें टच कर देंगे तो इट विल बी पॉल्यूटेड। तो वो जो लैंडलॉर्ड है वो जो है अपर कास्ट का है, तो इसलिए उसने जो है हम लोगों के साथ ऐसा करा, हमारी कम्युनिटी के लोगों के साथ। तो जब बाबा रियलिटी जानती है कि इसलिए उन लोगों ने ऐसे पकड़ रखा था उस जो है पैकेट को, तो उस समय कहती है मेरा अब हंसने का बिल्कुल मन नहीं करा और मुझे बहुत सैड फील हुआ और अब मेरे को मतलब गुस्सा भी आया और मुझे फ्रस्ट्रेशन भी हुआ और अब मेरा मन कर रहा था कि मैं ऐसा उन अंकल ने करा क्यों। पहले तो वो वड़ाई बनाना लीफ के अंदर पैक थी, फिर वो एक और पैकेट के अंदर थी, फिर एक और पैक के अंदर थी, उसके बाद भी वो सोच रहे कि अगर हम उसे टच कर देंगे तो वो पॉल्यूटेड हो जाएगी। तो कह रही मुझे बहुत बुरा लगा, मेरा मन करा था कि मैं जाऊँ उस वड़ाई को छू कर आऊँ और फिर उस अंकल को खिलाऊँ। तो वो एक छोटी बच्ची थी तो उन्हें बहुत बुरा लगा। तो फिर वो कहती है मेरे भैया मुझे और जो है बताते हैं कि एक और इंसिडेंट मेरे भैया के साथ हुआ था। मेरे भैया वैसे कॉलेज में पढ़ते हैं, कभी-कभी जो है घर आते हैं रहने के लिए। तो जब वो घर आए हुए थे रहने के लिए तो वो पास वाले गाँव में लाइब्रेरी थी, तो वो उस लाइब्रेरी में जाते हैं कोई बुक लेने के लिए। जब वो वापस आ रहे होते हैं तो एक अंकल उन्हें रोक लेते हैं और पूछते हैं कि अरे तुम यहाँ के तो रहने वाले लग नहीं रहे हो अन्ना, तुम कहाँ के रहने वाले हो, ठीक है। तो वो जो है उनसे ये पूछने का रीज़न ये होता है, वो पूछते हैं जो है वो जो आदमी उनको रोकता है वो उनसे पूछता है कि बेटा तुम कौन से गली में रहते हो, और कह रही गली में पूछने का मतलब ये होता है वो ये जानना चाहते हैं कि हम कौन से कास्ट के हैं, कि कौन से गली में रहते हैं उससे पता चल जाएगा कि हम कौन से कास्ट के हैं। अगर वो जो है पता चल जाएगा उनको कि वो कौन से कास्ट के हैं तो वो उनको अलग तरीके से ट्रीट करते हैं। तो कह रही ऐसी ऐसी कई चीज़ें मैंने अपनी लाइफ में फिर होते हुए देखी। तो मेरे भैया ने ही मुझे ये पूरी बात बताई थी कि उनके साथ भी एक बार ऐसे हुआ था कि लोग उनसे पूछ रहे थे तुम कौन सी गली में रहने वाले हो। तो उस दिन मुझे मेरे भैया ने समझाया कि अगर तुम्हें जो है चाहती हो तुम कि तुम अपनी लाइफ में कुछ अकम्प्लिश करो एंड तुम तुम्हारे साथ कभी आगे से ऐसा ट्रीटमेंट ना हो, तो तुम हमेशा मन लगा के मेहनत करके पढ़ाई करना और जो है इतनी एजुकेटेड हो जाना कि तुम्हें जो है कभी भी ऐसा कोई फील ना करा पाए। कह रही उसके बाद से जो है मैंने जो है अपनी पढ़ाई पे पूरा ध्यान दिया और मैं स्कूल में फर्स्ट भी आई और फिर जो है मेरे से सारे मेरे फ्रेंड्स बन गए और सबने मुझसे बहुत सारी बातें करी। ठीक है, तो उनके भैया ने उन्हें क्या समझाया, उनके भैया ने उन्हें समझाया because we are born into this community we are never given any honour और डिग्निटी, कि हम लोगों को कोई ऑनर और डिग्निटी नहीं देता because we are born in this community, इसलिए जो है बट अगर हम पढ़ाई करेंगे और प्रोग्रेस करेंगे और बहुत ही पढ़े लिखे और एक अच्छे जो है पोस्ट पे पहुँचेंगे, कुछ अकम्प्लिश करेंगे अपनी लाइफ में, तो हम जो है इन सब चीज़ों से ऊपर उठ सकते हैं। तो वो अपनी बहन को समझाते हैं उनके भैया, तो बहुत अच्छे से बेटा पढ़ाई करो, अपनी पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो, जिससे कि तुम्हें किसी की कभी लाइफ में ज़रूरत ना पड़े। और कह रही उस दिन जो मेरे भाई ने मुझे समझाया उसका मेरी लाइफ पे बहुत डीप इंप्रेशन पड़ा। उसके बाद से मैं अपनी जो है क्लास में हमेशा फर्स्ट आई और मैंने बहुत मेहनत से पढ़ाई करी। एंड अगर आज के समय पे अगर आप देखो तो she is a very known writer of our country. ठीक है, तो विद दिस ये भी आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। तो ये थी बामा की कहानी, जो बामा की एक मेमोरी है चाइल्डहुड की, कि कैसे उन्होंने फर्स्ट टाइम अनटचेबिलिटी को अपनी लाइफ में फील करा था कि ऐसा सच्ची में हो रहा था। ठीक है, उससे पहले उनको नहीं पता था। तो अब ये आपका दोनों चैप्टर कंप्लीट होते हैं और विद दिस आपका गाइस पूरी vistas book कंप्लीट हो चुकी है। vistas book भी हो गई है फुल ऑन कंप्लीट। अब जो है इसके भी नोट्स मिल जाएंगे आपको इंस्टाग्राम पे एंड कम्युनिटी पे, तो इंस्टा पे फॉलो कर लो, कम्युनिटी के लिए सब्सक्राइब कर दो चैनल को, मिल जाएंगे तुम्हें फ्री में नोट्स, वो भी बहुत बेहतरीन, जिससे हो जाएगा पूरा चैप्टर रिवाइज। और रही बात क्वेश्चन आंसर्स की, तो बेस क्वेश्चन सीरीज भी हो गई है तैयार। तो बेस क्वेश्चन सीरीज से सब क्वेश्चन निपट जाएंगे, फिर टेंशन क्या है, फिर बस तुम्हें सौ में से सौ लेकर आने अपने एग्जाम में, जिसके लिए तुम अब पूरे तैयार हो चुके हो। डन। तो चलो मिलते हैं हम कल वीडियो में। So stay tuned.